तो हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का coordination chemistry के सेकंड lecture में। सो, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है स्वस्थ होंगे, शानदार होंगे एंड मस्त तो आप लोग होते ही हो, अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे। तो बच्चे lecture नंबर वन में हमने इंट्रोडक्शन से शुरू किया था coordination chemistry का क्या एक बेसिक पार्ट है, कैसे चैप्टर शुरू किया जाता है वो हमने देखा। देन हम कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म पर गए थे और उसमें हमने ढेरों बातें करी थी। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म हमने पढ़ा, स्टीरियो आइसोमेरिज्म हमने पढ़ा, particularly tetrahedral square planar complex में जाकर हमने ज्योमेट्रिकल, ऑप्टिकल एंड ऐसे ही हमने ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के भी ज्योमेट्रिकल प्लस ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म हमने देखे। बच्चे आज का lecture बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें हम coordination chemistry का कोर दैट इज क्वेश्चन आने की जहां से बहुत बहुत ज्यादा चांसेस है, आज का lecture वो वाला है। इसमें हम valence bond theory समझेंगे, इसमें हम crystal field theory समझेंगे और उनसे रिलेटेड उसके आसपास के जो टॉपिक्स हैं वहां पर भी हम जाएंगे। तो बस आपको क्या करना है, एक अच्छे मूड में पेन उठाना है, नोटबुक उठानी है, कान में जो ईयरफोन या ईयरपोड्स जो भी लगाते हो उसको लगाना है, वैसे सुनते वैसे सुनते बस सुन के खुशी के मूड में बैठ जाना है, एक हैप्पी मूड में कि हाँ सर आ गए हैं, सर खड़े हैं, हम बैठकर आराम से पढ़ेंगे, सर सब समझा देंगे, बस हमें एक हैप्पी फेस में रहकर सब कुछ पढ़ना है, आपको सब कुछ समझ में आएगा। शुरू करते हैं, क्या क्या चीजें हैं आज के lecture में, आइए देखते हैं। बच्चे ये टॉपिक्स हम पढ़ने वाले हैं। valence bond theory हम जानेंगे, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट डायरेक्ट पूछे जाते हैं, है ना, एग्जाम में बहुत सारे बच्चा बहुत कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स चीजें पढ़ता है। ये अच्छी है, सिंपल है और जाहिर सी बात है यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं, अगर आप गलती नहीं करोगे तो आपके नंबर पक्के हैं। हाँ, ऐसे हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे। देन valence bond theory आप किसमें पढ़ोगे, vbt पढ़ोगे कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में, ऐसे ही पढ़ोगे कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में। यहां पर हम थोड़ी सी बातें इसकी भी करेंगे कि सर लिगेंड का ताकतवर होना, जैसे आपने सुना तो होगा, पढ़ा ना हो या ना पढ़ा हो पता नहीं, strong field ligand, weak field ligand, high spin, low spin, ऐसी बातें तो कभी ना कभी सुनी होंगी, वो सारी बातें यहाँ पर आएगी। देन बच्चा उसके बाद आएगा crystal field theory, अच्छी थ्योरी है, मजेदार थ्योरी है, इंटरेस्टिंग बातें हम यहाँ पर करेंगे। एक कोर पार्ट खत्म होता है यहाँ पर ये चीजें समझने पे। crystal field theory पढ़ने के बाद बच्चे क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी के न्यूमेरिकल्स आपके पास आते हैं, है ना, ये न्यूमेरिकल्स पे हम जाएंगे। देन जॉन टेलर डिस्टोर्शन, इसके भी, भी हम बातें कर लेंगे। हालांकि अभी तक इसमें क्वेश्चन इतना आता है कि आ, किसमें जेटीडी है किसमें जेटीडी नहीं है, बट स्टिल हम इसमें अंदर जाके और बातें आपको समझाएंगे। तो आप लोग तैयार हो जाओ एक अच्छे से lecture को अच्छे मूड में और अच्छे से कवर करने के लिए, है ना। कोशिश करना एक सिटिंग में ही कवर कर दो तो मजा आ जाएगा, खुश हो जाऊंगा मैं भी, नहीं तो अगर बड़ा lecture है तो दो सिटिंग में कोई बात नहीं, एक ब्रेक लेके शुरू कर देना। चलिए पहला टॉपिक देखते हैं। तो ये है भाई आपका फर्स्ट टॉपिक, पहला इंट्रोडक्शन आज के lecture का।
तो चलिए भाई शुरू करते हैं पहला टॉपिक आज के lecture का, that is valence bond theory. तो बच्चे ये valence bond theory आपको किसी भी Transition Metal Complex की हाइब्रिडाइजेशन बताने में बेसिकली हेल्प करती है ना। यहाँ पर हम आ, देखेंगे कैसे ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की Transition Metal Complex हो, जैसे कि केमिकल बॉन्डिंग जब हम पढ़ रहे थे, याद करो एक जगह मैंने आपको कहा था कि भाई जब भी ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स आएंगे या डी ब्लॉक एलिमेंट्स आएंगे तो हम वीएसईपीआर थ्योरी के थ्रू हाइब्रिडाइजेशन नहीं बताएंगे, हम valence bond theory के थ्रू हाइब्रिडाइजेशन बताएंगे। पहली बात इसके बारे में एक चीज ये लिख लेना कि ये कंप्लीटली, ये जो थ्योरी है it is completely magnetism based, it is completely magnetism based theory. यहां पर इसके बारे में ये बातें भी आपको पता होनी चाहिए। हालांकि यहां से क्वेश्चन आता है, मतलब कि काफी ज्यादा चांसेस है यहां से क्वेश्चन आने की। मैग्नेटिज्म बेस्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि बच्चे इसमें क्या होता है, पहले किसी भी ट्रांजिशन मेटल कंपाउंड की ना मैग्नेटिज्म देख लेते हैं कि वो डायमैग्नेटिक है या पैरामैग्नेटिक है, फिर उसके हिसाब से ये बताते हैं कि लिगेंड ने यहाँ पर कैसा बिहेव किया होगा, क्या इसकी हाइब्रिडाइजेशन होगी। तो अभी लेट सपोज आपको कुछ भी नहीं आता, आप शुरू से इसको सीखना चाह रहे हो, तो आइए पहली लाइन से ही इसके बारे में हम चीजें सीखेंगे। इसको अच्छे से डिटेल से पढ़ने के लिए हम पहले इसके बारे में कुछ पॉइंट्स जरूर पढ़ेंगे, कुछ बातें इसके बारे में हम जरूर पढ़ेंगे, है ना, ताकि आगे जाके जब हम कोऑर्डिनेशन नंबर शुरू करें, जब ऑक्टाहेड्रल पढ़ने जाए, टेट्राहेड्रल पढ़ने जाए, स्क्वायर प्लेनर पढ़ने जाए, तो हमें दिक्कत ना आए। इसलिए पहले कुछ बेसिक पॉइंट्स मैं आपके क्लियर कर देना चाहता हूं। बच्चे यहां पर अगर हम बात करें, ये valence bond theory कहती है कि मेटल्स के पास क्या होते हैं, वैकेंट ऑर्बिटल होते हैं। Metals have vacant orbital and ligand donates electron, और लिगेंड उसमें इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, ठीक है, and ligands donate their electron, electron there, ठीक है, लिगेंड्स उसमें इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। यानी कि सर यहां पर इसका कहने का मतलब पता है क्या है कि लेट सपोज मेटल के पास ये एक एस था, ये मेटल के पास क्या था, ये एक पी था, ध्यान से समझना, ये एक एस था, ये पी था। पहले ये लोग कंबाइन होकर क्या बनाती हैं, ये लोग कंबाइन होकर एक डब्बे बनाते हैं, दैट इज sp3। और सबसे बड़ी बात, vbt में ये जो बॉक्सेस होंगे बच्चे ये खाली होंगे, ये जो बॉक्सिंग होंगे, बॉक्सेस होंगे ये बच्चे पूरी तरीके से खाली होंगे। लिगेंड दोनों इलेक्ट्रॉन अपने यहाँ पर डोनेट करेगा, ये बात ध्यान रखना, लिगेंड दोनों इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, दो इलेक्ट्रॉन जो आएंगे यहाँ पर वो लिगेंड के आएंगे, है ना। और जब हम वो पढ़ रहे थे हाइब्रिडाइजेशन तो उसमें हम क्या कह रहे थे, कार्बन जैसे हमने लिया था तो कार्बन के पास है ना चार, इस sp3 में चार इलेक्ट्रॉन रख रहे थे और हाइड्रोजन एक एक दे रहा था, वो कोवलेंट बॉन्ड था, दिस इज कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो यहाँ पर हमें ये बॉक्सेस खाली रखने पड़े होंगे। ये कई लोगों को डाउट रहता है सर कभी तो बॉक्सेस खाली रखते हैं और कभी एक एक रखते हैं, वो हाइब्रिडाइजेशन जब पढ़ते हैं तब रखते हैं। ये भी हाइब्रिडाइजेशन है मगर ये ट्रांजिशन मेटल की हाइब्रिडाइजेशन है बच्चे। वो जब हम वहां पर पी ब्लॉक एलिमेंट्स पढ़ रहे होते हैं वो कोवलेंट बॉन्ड बनाते हैं, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं जनरली, ठीक है। ये एक पॉइंट हो गया। और दूसरा पॉइंट ये होता है कि भाई मेटल की खाली ऑर्बिटल, ये इस तरीके से भी समझ सकते हो आप, इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो कि मेटल के खाली ऑर्बिटल, मेटल खाली ऑर्बिटल और लिगेंड के भरे हुए ऑर्बिटल ओवरलैप करते हैं। जैसे कि ये मेटल का एक ऑर्बिटल है इस तरीके से और लिगेंड का ये भरा हुआ ऑर्बिटल है, तो ये दोनों ओवरलैप करेंगे और इस तरीके से क्या बनाएंगे, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं। ये क्या बनते हैं, ये इसके थ्रू एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना चाहता है, ठीक है, ये बात आपको पता है। तो इसको डेफिनेशन में भी लिखोगे, क्या क्या लिखोगे भाई, आप ये लिखोगे कि सर मेटल के वैकेंट ऑर्बिटल लिगेंड के फील्ड ऑर्बिटल से ओवरलैप करते हैं, ये vbt हमें बताती है। दूसरा पॉइंट इसमें एक और आता है, तीसरा पॉइंट कि बच्चे यहां पर ना लिगेंड्स को भी बंटवारे किए जाते हैं। एक ताकतवर लिगेंड होता है और एक कमजोर लिगेंड होता है। ताकतवर ligand that is strong field ligand है ना, यहां पर क्या लिखेंगे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। अभी बस जस्ट पॉइंट समझो आप, आपको सारी चीजें बता दी जाएंगी। अभी आप धीरे धीरे रिलेट करते चलो पूरे lecture में, हमेशा की तरह एक एक सिंगल चीज काम की होगी, है ना, एक एक जो बातें बोल रहा हूं वो सब काम का होगा। कोई भी इंसान इसको पूरा देखता है तो डेफिनेटली उसको हेल्प मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता उसको हेल्प मिले ना। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड जो बच्चे होते हैं उनके पास ताकत होती है इलेक्ट्रॉन को पेयर कराने की, तो strong field ligand can do pairing. ये क्या कर सकते हैं बच्चे, कैन डू पेयरिंग। अब सर इसका मतलब क्या है कि हमें कैसे समझेंगे, थोड़ा सा और अच्छे से बताए, और अच्छे से समझते हैं। देखो जैसे कि मान लो आपके पास D6 था, आपके पास D6 है ना, अभी हम समझेंगे D6 इलेक्ट्रॉन भी कैसे देखने हैं, वो सारी बातें करेंगे। जैसे कि मान लो आपके पास D6 है, तो यहां पर आपने ये इस तरीके से लिख दिया एक दो तीन चार पांच छह, D6 मतलब D सबशेल में, D ऑर्बिटल्स में कितने, छह इलेक्ट्रॉन। अब अगर D6 किसके साथ है, विद स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो यहां पर इस स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में ताकत है कि इनको पेयर करवा दे, इनको पेयर करवा दे, इस तरीके से पेयर करवा दे, ये करवा देगा पेयर, ताकि ना ये दो डब्बे खाली बन जाए। इन दो डब्बे को खाली करने की जरूरत होती है कई बार valence bond theory में, ताकि अंदर जाके आप D2 sp3 hybridisation पढ़ पाओ। तो ध्यान रखना, जो ताकतवर लिगेंड होते हैं वो क्या कर देते हैं, पेयरिंग करवा देते हैं, है ना। जैसे कि आ, ऐसे समझ सकते हो कि भाई हमारे पेरेंट्स के पास ताकत होती है तो वो जब चाहें हमारी शादी करवा सकते हैं, मतलब कि एक सही टाइम पे करवाएंगे, जब चाहे तो नहीं, एक सही टाइम पे, मगर हाँ उनके पास इतनी ताकत है, ये डिसीजन ले सकते हैं। तो उन इससे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के पास भी इतनी ताकत है कि इसकी पेयरिंग करवा दे जब जरूरत पड़े तब, ठीक है। तो अब हम ये भी देखना होगा कि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड कौन कौन होते हैं, मगर बेचारे वीक फील्ड लिगेंड के पास ये नहीं कर सकता, वीक फील्ड लिगेंड ऐसा नहीं कर सकता, ये बात लिख लेना, वीक फील्ड लिगेंड। आपको कैसे पता लगेगा सर कौन स्ट्रॉन्ग है कौन वीक है, वो हम बताएंगे, चिंता मत करना। वीक फील्ड लिगेंड Can not do pairing, ये पेयरिंग नहीं करवा सकते। आई बात समझ में बच्चे? यानी कि अगर D6 इलेक्ट्रॉन है तो वो D6 वीक फील्ड लिगेंड के साथ कैसे रखे जाएंगे? वो D6 बच्चे जैसे रहते हैं वैसे ही रहेंगे, एक दो तीन चार पांच और छह। अब देखो ये बहुत हेल्प करता है। मान लो D6 एक बार स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो और एक बार वीक फील्ड लिगेंड हो, तो यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं? यहां पर अगर आपसे पूछा जाए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं भाई, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएगा जीरो, है ना। इसकी स्पिन पूछ ली जाए, एक होता है कैपिटल एस, कैपिटल एस क्या होता है? Summation of small S, summation of small S मतलब कि भाई कितनी स्पिन है, plus half minus half plus half minus half plus half minus half, तो स्पिन आ गई इसकी जीरो। तो बच्चे इधर इन कॉम्प्लेक्स को ये भी बोल दिया जाता है लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। ध्यान से समझते चलो, आराम से, एक एक चीज काम की है। इसे लो स्पिन कॉम्प्लेक्स भी बोला जाता है। जबकि यहां पर, यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, अगर हम बात करें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की, तो सर इधर, इधर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच्चे कितने हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए चार। तो अगर मैं यहां पर स्पिन की बात करूं, टोटल एस की बात करूं, that is summation of small S, कितने हैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, चार हैं, तो यहां पर प्लस, देखो जो पेयर्ड हो उसको तो गिना ही मत करो क्योंकि वो plus half minus half zero हो चुके हैं। तो आप क्या करो, प्लस हाफ प्लस हाफ चार है तो प्लस हाफ प्लस हाफ चार बार कर दो, यानी कि ये कितना आएगा, दो आएगा। तो इसकी स्पिन क्या आई, ज्यादा आई। ये एस किसको रिप्रेजेंट करता है, स्पिन को रिप्रेजेंट करता है। तो इसकी स्पिन क्या आई बच्चे, ज्यादा आई, तो इसे क्या बोला जाएगा, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बोला जाएगा। इसे बच्चा बोल दिया जाता है क्या, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। तो ये आपका क्या बनाएगा, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएगा। आई बात समझी। और वो वाला क्या बनाएगा, ये आपका बनाएगा लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। यानी कि जब जब ताकतवर लिगेंड होंगे तो वो पेयर करवा देंगे, तो स्पिन क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी, और वो बनाएगा लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, और अगले वाला आपका बनाएगा क्या, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। पर्टिकुलरली कौन सा लिगेंड स्ट्रॉन्ग है कौन सा वीक है, इसकी क्लासिफिकेशन, इसके कंपैरिजन के लिए बच्चे हमारे पास एक स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज होती है। अब आप जो हेडिंग डालेंगे वो ये डालेंगे स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। क्या हेडिंग डालेगी भाई, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। ये बेसिकली आपको बताएगी भैया हाँ ये लिगेंड कमजोर है, ये लिगेंड ताकतवर है, ये पेयरिंग करवा सकता है, ये पेयरिंग नहीं करवा सकता। तो एक बार हेडिंग डालें स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, है ना। इसे कैसे ध्यान रखना है, कैसे देखना है, वो भी हम बात करेंगे। आइए लिखते हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में। बच्चा समझते हैं क्या है ये स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। जस्ट ये लिगेंड्स की एक आपको याद करने की सीरीज है, आपको लिगेंड्स ध्यान रखने के लिए याद करना पड़ेगा। जैसे कि सबसे पहले आता है आयोडीन, ब्रोमीन, है ना। ये मैं लिख रहा हूं, आप भी मेरे साथ साथ लिखते चलो।
फिर एजाइड भी आता है, देन फ्लोराइड आपका आने लगता है, ठीक है, देन आपका हाइड्रोक्साइड आने लगता है, फिर आपका ऑक्सलेट आते हैं, ठीक है, देन इधर आपके ये पानी का मॉलिक्यूल आ जाता है, then N C S negative and, uh, C S three C N भी आता है आपका, पिरिडीन आता है, एन एच थ्री आता है, इथाइलिन डायमीन आता है, बाईपिरिडीन आता है, ठीक है जी। एंड देन आपके बच्चे ये पाई एक्सेप्टर लिगेंड शुरू होने लग जाते हैं, दैट इज, uh, पी आर थ्री हो गया, साइनाइड हो गया, एंड देन यहाँ पर सी ओ। तो ये एक जर्नल लिख रहा हूं, है ना। अब ये देखो, इसको ट्रिक याद करने के लिए कोई भी मतलब कुछ भी बना सकता है, मतलब आई बर्बादी ऐसे कुछ भी बना सकता है आगे जाके, है ना, कोई भी चीज बनाई जा सकती है। मगर हम थोड़ा सा देख लेते हैं ना, बड़े हो गए हैं, थोड़ा देख लेते हैं बताना क्या चाह रहा है पूरी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में। जस्ट ये बता रहा है कि यहां पर आने पे ये जो लिगेंड है बच्चे, ये है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। अब जब भी मैं एस एफ एल लिखूंगा तो आप समझ जाओगे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, और ये है क्या बच्चे, वीक फील्ड लिगेंड। तो कंपैरिजन कैसे भी कर सकते हैं। देखो यहां पर एक चीज मैं लिखता हूं, अगर कोई हैलाइड डोनर है, क्या है, हैलाइड डोनर है, आप ध्यान रखना, हैलाइड डोनर हो गया, ठीक है। उसके बाद आपके पास आते हैं ऑक्सीजन डोनर होते हैं, ऑक्सीजन से जो डोनेट करे, एंड देन उसके बाद आते हैं नाइट्रोजन से जो डोनेट करे, एंड देन बच्चे उसके बाद आते हैं आपके पास क्या, पाई एक्सेप्टर। अगर आप गौर करो ये लोग क्या हैं आपके पाई एक्सेप्टर है, नीचे वाले, नीचे वाले जो यहां पर ये इधर से लेके शुरू हो रहे हैं, ये वाले, ये पाई एक्सेप्टर में चले जाते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें, बेसिकली हम अगर बात करें, ये लोग जो होते हैं हैलाइड डोनर और ऑक्सीजन डोनर, ये बेसिकली आ जाते हैं वीक फील्ड लिगेंड में, है ना। और ये अगर हम बात करें ये मॉडरेट होते हैं, कभी वीक भी रहेंगे कभी स्ट्रॉन्ग भी रहेंगे, मॉडरेट कहेंगे इन्हें। और बच्चा ये हमेशा स्ट्रॉन्ग रहते हैं, ये देखना। तो अभी भी सर इससे प्रॉपर तो आइडिया नहीं लगा कि कौन कब स्ट्रॉन्ग है कौन कब वीक है, है ना। ये स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है जो आपको थ्रू आउट ध्यान रखनी है ना, इसको लिगेंड्स है, इसको ध्यान रखना है, इसको इस तरीके से पढ़ना है, याद करना है। ये आयोडीन है, ब्रोमाइड हो गया, इस तरीके से कोई और समझ में ना आ रहा हो आपको कहीं राइटिंग में देख लेता हूँ, है ना। ये आपका C S three C N है, पिरिडीन है, E N that is ethylene diamine, bipyridine हो गया, ये C two O four two negative oxalate ion है बच्चे, इस तरीके से। मगर एक छोटी सी बात मैं आपको और बताना चाहूंगा, कभी भी कोई भी लिगेंड, मान लो मैं एक लिगेंड हूं और मैं किसी मेटल के साथ जुड़ रहा हूं, मेटल के साथ जुड़ने के बाद हमारे एक कॉम्प्लेक्स बन रहा है और हमारा कॉम्प्लेक्स के ऊपर कुछ चार्ज भी है, तो मैं ताकतवर हूं या कमजोर हूं, मैं स्ट्रोंग हूं या वीक हूं, ये डिपेंड करेगा मेरे मेटल के ऊपर भी कि वो मेटल किस टाइप का है, थ्री डी सीरीज है, फोर डी सीरीज है, फाइव डी सीरीज है, और मेरे कॉम्प्लेक्स के या फिर मेरे मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, इनके ऊपर भी बच्चे डिपेंड कर जाता है कि लिगेंड पर्टिकुलरली स्ट्रोंग है या वीक है।
है ना। ये चीज ध्यान रखनी होगी। कई बार आपको ऐसे लिगेंड मिलेंगे जो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में वीक है मगर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में स्ट्रॉन्ग है। तो आइए उनको भी समझा जाए कैसे हम लिगेंड को, अब ये तो पर्टिकुलर स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज हो गई जो एक कंपैरेटिव स्टडी बता रही है कि हाँ ये स्ट्रॉन्ग है और ये वीक है, ठीक है, ये कंप्लीटली एक्सपेरिमेंटल है, मगर आपके क्वेश्चन इतने से नहीं हो पाएंगे, आपको ये भी जानना पड़ेगा कि कौन कब स्ट्रांग होगा कौन कब वीक होगा। तो इसके लिए हम थोड़ा सा जनरलाइज करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा एज ए ट्रिक चीजों को यूज करने लगेंगे। तो आइए एक बार उन्हें भी देख लेते हैं, उस चीज को भी देख लेते हैं भाई, है ना, एक बार वो भी देख लेते हैं। देखो भाई यहां पर हेडिंग डालेंगे classification, classification of ligands as strong and weak, classification of ligands as strong and weak, strong और वीक के बेस पर कि भैया कैसे क्लासिफाई किया जाए, है ना। एक तो मुझे ये जरूर बताओ कि पहला lecture आपको अच्छे से समझ में आया ना, है ना। पहला lecture भैया अच्छे से समझ में आना चाहिए। इनफैक्ट सारे ही lecture, सारे ही lecture अच्छे से आपको समझ में आने चाहिए। मैं आपके सबके कमेंट्स पढ़ता हूँ भाई, सारी चीजें मैं देखता हूँ, ऑब्जर्व करता हूँ। तो आप लोगों का हमेशा इस चीज़ का शुक्रिया है कि आप फॉलो कर रहे हैं, चीज़ें देख रहे हैं एंड रेगुलर है। आप रेगुलर रहेंगे तो आपके लिए ही फ़ायदा है, कंसिस्टेंट आप रहोगे तो आपके लिए ही फ़ायदा है। मैं आ, मतलब अपने एक्सपीरियंस से ये बता सकता हूँ, जो लोग मैराथन चल रही है ये, और मतलब मैराथन चाहे आप कहीं भी पढ़ रहे हो, कहीं पर भी पढ़ रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ये एक मैराथन ही है, एक जर्नी ही है। और जो इस जर्नी में लास्ट तक दौड़ता रहेगा, लास्ट तक पढ़ता रहेगा, तो भैया वो जीत जाएगा। सीधी सी बात है, सिंपल सी, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना। आइए थोड़ा सा एक बार देखते हैं। लेट सपोज हमारे पास पहले हमने लिया कि भाई मेरे पास कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स यानी कि ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री है, और कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में हमने हेडिंग डाली है कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स। पर्टिकुलरली ध्यान से समझना, मेरा थ्री डी मेटल है, थ्री डी मेटल है और वो किसमें है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो यहां पर एक हम पूरी नहीं लिखेंगे, बस थोड़ी सी लिख लेते हैं कि भाई यहां पर ये क्या हो गया, आपके हेलोजन्स हो गए और इधर आपका ऑक्सीजन डोनर आ गया, देन आपका इस तरीके से नाइट्रोजन डोनर आ गए, एंड देन आपके ये आ गए पाई एक्सेप्टर, ठीक है, पाई एक्सेप्टर लिगेंड आपके आ गए। इस तरीके से आपके पी आर थ्री हो गया, सी एन नेगेटिव हो गया, एंड देन क्या हो गया बच्चे, सी ओ हो गया। तो यहां पर अगर ऐसा होता है, थ्री डी मेटल होती है बच्चे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, अब इसके बीच वाले लिगेंड आप खुद समझ जाओगे ना कि हाँ भाई, जब यहां पर मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इधर लाइन डलेगी, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा बच्चे, और ये वीक फील्ड लिगेंड होगा। मतलब कि इससे पहले वाले लोग जो होंगे वो वीक फील्ड लिगेंड होंगे और इसके बाद वाले जो लोग होंगे वो क्या होंगे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे बच्चे। ये किसके लिए है, जब थ्री डी मेटल किसमें है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए। यहीं पर इतना ध्यान रखो, इतना ध्यान रखो, अभी जब क्वेश्चन करेंगे तो बहुत मजेदार तरीके से चीजें समझ में आएगी। लेट सपोज हमारे पास क्या होगा, लेट सपोज अगर हमारे पास बात करें यहां पर, यहां पर अगर हम बात करते हैं मेरा थ्री डी मेटल है और वो किसमें है, थ्री डी मेटल है जो वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है। अगर थ्री डी मेटल हो गया वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो वो कैसे बिहेव करेगा। तो यहां पर लिखते हैं हम, ये आयोडीन है, आयोडाइड, ब्रोमाइड, एंड देन यहां पर इस तरीके से ले चलो, क्लोराइड भी लिख सकते हो यार, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये पानी का मॉलिक्यूल हो गया। बस जस्ट हम दिखा रहे हैं कि भाई ऑक्सीजन डोनर, नाइट्रोजन डोनर हमने सब कवर करते हुए हम हमारे आगे काम तक बढ़े हैं, ठीक है जी। अब यहां पर जो बच्चे लाइन डलती है वो बीच में डलती है, थोड़ा सा ध्यान से समझना, यहां पर इस तरीके से लाइन डलती है, मतलब क्या कि सर ये तो यहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। अब देखो कमाल की बात, और ये मैं आपको बताऊंगा three D metal series, school teacher है ना, ये आपके स्कैंडियम, ये सारे स्कूल टीचर, वेरी क्रूअल, ये अगर सीरीज आपको याद हो, मैग्नीज, आयरन, निकल, कोबाल्ट, ये सब अगर आपको याद हो, ये अभी करेंगे। थ्री डी कौन सी है, फोर डी कौन सी है, फाइव डी कौन सी है, सब हम देखेंगे। ये लोग स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये लोग वीक फील्ड लिगेंड है, ये लोग क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है। मगर ये पानी का मॉलिक्यूल ना, ये पानी का मॉलिक्यूल लेट सपोज जब मेरे पास आ, ये आयरन और उसके साथ है, मान लो ये एफ ई प्लस थ्री के साथ है या फिर एम एन प्लस थ्री के साथ है, एम एन प्लस थ्री के साथ है, यहाँ पर एच टू ओ का मॉलिक्यूल, तो ये कैसा बिहेव करेगा, ये बच्चे वीक फील्ड लिगेंड बिहेव करेगा। मगर सिर्फ एक के साथ, ये ध्यान रखना, सिर्फ कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ, कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ एच टू ओ का लिगेंड क्या होगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा। और सिर्फ एच टू ओ का नहीं, एच टू ओ नहीं, ऑक्साइड भी, ऑक्सीजन डोनर कोई भी, ऑक्सीजन डोनर कोई भी कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे। ये बच्चे आज सुन लो और ये अपने पास हमेशा ध्यान से रखना। पानी का मॉलिक्यूल बाकी कोई भी मेटल हो, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ कोबाल्ट प्लस थ्री अगर हम देखें, कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ, ये एग्जाम्पल हमने अदर एग्जाम्पल लिए और भी हो सकते हैं, मगर ये एक ही देखेगा आपको, कोबाल्ट प्लस थ्री जब होगा तो वहां पर आपका पानी का मॉलिक्यूल जो होगा वो क्या होगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा। बच्चे क्या होगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, ये बात आप ध्यान रखोगे। आई बात समझ में, ये क्लियर है, ठीक है। एक चीज और आएगी आगे जाके, है ना, एक चीज और आएगी, निकल का फ्लोरीन के साथ एक कॉम्प्लेक्स है ना, वो मैं जब cft आपको पढ़ा चुका होगा, तब मैं आपको एक चीज और बताऊंगा। निकल का फ्लोरीन के साथ कॉम्प्लेक्स होता है, इस फ्लोरीन के साथ वो प्लस थ्री में निकल स्ट्रॉन्ग, वहां पर प्लस थ्री जब निकल होता है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बिहेव करने लग जाता है, ठीक है। ये complex N I F six three negative, बच्चे ये यहां पर आश्चर्य की बात है कि ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। ये हाउस क्राफ्ट बुक में डी ब्लॉक केमिस्ट्री के किसी एक कोने में एक छोटी सी स्टेटमेंट लिखी हुई है, वो स्टेटमेंट में ये बात लिखी हुई है कि यहाँ पर fluoride strong field ligand behave कर रहा होता है। हालांकि जब हम ये जर्नलाइज कर रहे हैं तो आपको अभी इतना ही ध्यान रखना है, इसको बताने के लिए, मैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए आपको crystal field theory में मैं आपको ये बता दूंगा, आप इसकी समस्या ना लें। अभी आप इतना देखें कि यहाँ पर पानी के मॉलिक्यूल के बीच में एक दरार पड़ी है और इधर कोबाल्ट प्लस थ्री, यहाँ पर जब ये होगा कोबाल्ट प्लस थ्री होगा बच्चे, तो ये क्या करेगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बिहेव करेगा। सर बोलो हाँ या ना। अब बच्चा एक और बात, नेक्स्ट बात करते हैं। यहां पर अगर आपके पास, यहां पर अभी थोड़ा सा स्कोर समझ लेते हैं फिर उस पे चलेंगे। अगर आपके पास क्या हो, थ्री डी सीरीज हो, आ, अगर further plus four oxidation state, plus five oxidation state, या फिर आपके पास four D series, five D series हो, metal five D series metal हो और वो कोई सी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में हो, in plus two, plus three, plus four, किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में बच्चे इन दोनों केस में क्या होने वाला है, ध्यान रखना, सारी की सारी दुनिया, सारे के सारे लिगेंड्स जो होंगे बच्चे वो स्ट्रॉन्ग होंगे। यानी कि सर क्या, ऑल लिगेंड्स आर स्ट्रॉन्ग। बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, ऑल लिगेंड्स आर स्ट्रॉन्ग, मतलब कि भाई हर इधर, मतलब ये एक ऐसी उम्र आ चुकी है जब हर लिगेंड स्ट्रॉन्ग हो गया ना। जब जैसे ज्यादा उम्र हो जाती है तो हर माँ बाप ही चाहता है कि शादी हो जाए, है ना। अभी आप कहोगे सर हमारी क्या ही उम्र है, आप कैसी बातें कर रहे हो, अभी तो हम छोटे छोटे हैं, मासूम से नन्हे नन्हे बच्चे हैं, अभी हमारी कहाँ से, अभी नहीं भाई, है ना, अभी नहीं, पर समय आएगा। तो अभी कॉन्सेप्ट समझने के लिए जस्ट हमने बात करी। तो यहाँ पर आपने लिगेंड्स के बारे में हमने बात कर ली है, कौन सा लिगेंड, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर अभी और देख लेते हैं एक बारी। कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में हमने बात कर ली, अगर प्लस टू होगा oxidation state, three D metal plus two oxidation state में, तो भैया पाई एक्सेप्टर ही स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड रहेंगे। मगर थ्री डी मेटल में अगर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है तो एच टू के बाद मतलब नाइट्रोजन डोनर एन एच थ्री वगैरह क्या रहेंगे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड रहेंगे। मगर पानी का मॉलिक्यूल या फिर ऑक्सीजन का कोई भी डोनर एटम हो, वो जब आप ये आगे पढ़ोगे आगे आ जाएगा, आगे आ जाएगा। अगर ये नहीं भी बताऊंगा ना कोई भी चीजें तो भी आगे आएंगी, बस आप आगे कहोगे सर हमें पता कैसे लगेगा, तो पता कैसे लगेगा वो इधर मैं आपको बता देता हूं, ताकि आगे जाके मैं आपको यूं नहीं कहूं कि आप मुझे ये ना कह सको कि सर हमें तो पता ही नहीं है, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया मैंने पहले ही दे दिया है, ठीक है बच्चे। अब हम बात करते हैं प्लस थ्री ये हो गया है कौन सा कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स हम पढ़ रहे थे, ये कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स की बातें हमने करी है, ये ध्यान रखना। अब हम बात कर लेते हैं बच्चे कोऑर्डिनेशन नंबर फोर की बात कर लेते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर की बच्चा बात कर लेते हैं। आइए समझो, वही वैसे ही करना है। अगर थ्री डी सीरीज है, थ्री डी सीरीज किसमें है, प्लस टू में। अगर आपके पास थ्री डी सीरीज हो और वो किसमें है, in plus two oxidation state है सर, तो वापिस से वो लाइन लिखने में क्या आपको आलस आएगी? नहीं आएगी, थोड़ा सीखने को ही मिलेगा। आयोडाइड है, ब्रोमाइड है, और देन यहां पर मतलब कि बेसिकली हम ये क्या हो गए, हेलोजन्स डोनर हो गए, यहां पर आपके ऑक्सीजन डोनर हो गया, ये आपका नाइट्रोजन डोनर हो गया, ये आपके पाई एक्सेप्टर लिगेंड हो गए, पाई एसिडिक लिगेंड भी इन्हें कहा जाता है। एसिड मतलब जो एक्सेप्ट करता है, बेस मतलब जो डोनेट करता है, लुईस एसिड मतलब those who accept the electron pair, Lewis base मतलब those who donate the electron pair. यहां पर जो बच्चे लाइन गिरेगी वो कहां गिरेगी, इधर गिरेगी। ये सब क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होते हैं बच्चा, और ये सब होते हैं क्या, वीक फील्ड लिगेंड। वाह जी वाह, बहुत सही। ये हो गया स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, ये हो गया वीक फील्ड लिगेंड। अब सर आगे अगर इसकी बात करें, इसकी बात फर्दर अगर हम बात कर रहे हैं, चाहे थ्री डी प्लस थ्री में हो, यहां पर लिख लेना थ्री डी सीरीज मेटल। अगर थ्री डी सीरीज मेटल किसमें हो जी, प्लस थ्री में हो, प्लस फोर में हो, किसी में भी हो, या फिर अगर हम बात करें फोर डी सीरीज, या फिर हम बात करें फोर डी सीरीज, या फिर फोर डी हो गया, फोर डी और फाइव डी सीरीज, ठीक है, प्लस टू हो गया, प्लस थ्री हो गया, इस तरीके से। तो ये लोग क्या होंगे, ये लोग इधर हर कोई ताकतवर है, इसमें हर कोई ताकतवर है। ये ये चीजें ना आपको हेल्प करेगी, एक टूल है, एक टूल है जो आपको थोड़ा सा आपका सब्जेक्ट इजी करेगी। ठीक है बच्चे, इसे याद रखना। ये बस हमारे लिए, हमारे को थोड़ा सा ना इजी हेल्प करने के लिए थोड़ी सी एक टूल है। जैसे कि एग्जाम से पहले आप टेन ईयर पढ़ लेते हो, है ना, प्रीवियस ईयर टेन ईयर देख लेते हो, या फिर आ, कुछ भी देख रहे हो जो पहले एग्जाम में आ चुके हैं, सेमेस्टर एग्जाम की बात कर रहा हूँ, सीनियर से कुछ नोट्स ले लेते हो जो एक टूल की तरह हेल्प करते हैं, तो ये भी एक टूल है। बाकी सेमेस्टर तो आपका पता नहीं कैसे भगवान भरोसे चल रहा है या कैसा चल रहा है भाई आपका सेमेस्टर, बढ़िया चल रहा है, है ना, आ, मतलब पढ़ तो रहे हो ना, इन शॉर्ट आप सेमेस्टर में पढ़ तो रहे हो, ये थोड़ा सा ध्यान रखना भाई, पढ़ लो, है ना, काम कहीं ना कहीं आएगा ही। यहाँ का वहां तो जरूर काम आएगा, यहाँ जो आप पढ़ रहे हो वहां जरूर काम आएगा, आपको पक्का इतना विश्वास दे रहे हैं। तो ये क्लियर हो गया, लिगेंड्स की थोड़ी सी हलचल हमें पता लग गई है, थोड़ी सी हलचल हमें पता लग गई है। सर एक मदद और कर दोगे हमारी, हमें है ना three D series, four D series और फाइव डी सीरीज थोड़ी सी अच्छे से एक बार समझा दो कि कौन कौन क्या है। तो एक बार आप क्या करो, यहां पर मैं लिख रहा हूं थ्री डी सीरीज, ठीक है, ये हो गया फोर डी सीरीज, ये हो गया फाइव डी सीरीज। इसके मेटल्स आप लिख लो ताकि आपको आइडिया हो। यहां पर आता है थ्री डी सीरीज में स्कूल टीचर, very cruel, make free coaching near cousin, ठीक है। ऐसा नहीं है भाई स्कूल टीचर क्रूअल नहीं है, बहुत अच्छे अच्छे स्कूल टीचर हैं, कई तो ऐसे हैं जो आ, वैसे हर टीचर ही भगवान समान है, मतलब अगर आप मानो तो, मगर स्कूल में बहुत सारे ऐसे टीचर हैं, मेरे खुद के खुद के बहुत सारे टीचर मैं मानता हूँ स्कूल से कि जिन्होंने बहुत कुछ सिखाया। आ, ये हो गया three D series and then आपका हो गया फोर डी सीरीज। ये जरा न्यू मॉडर्न टेक्नोलॉजी रुक रही पर आगे सदमा, ठीक है जी। School teacher very cruel, make free coaching near cousin, ये ये जरा न्यू मॉडर्न टेक्नोलॉजी रुक रही पर आगे सदमा। देन आपके पास आता है फाइव डी, ला हफ्ता वरना रे उस इरिटेटिंग पोपट के साथ और हो जा पागल। ना तो पागल का कोई वर्ड नहीं है, बस जस्ट लिखने के लिए। ला हफ्ता वरना रह उस इरिटेटिंग पोपट के साथ और हो जा पागल। This is the three D four D five D. ताकि कभी मैं आपको ये लिख रहा हूं कि sir are you, are you के बाद आप पता लग जाओ कि वो फोर डी सीरीज का आइटम है। दूसरी बात, ये तो चलो कईयों को पता भी होगी, है ना, मगर एक और सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है डी ब्लॉक केमिस्ट्री में कि अगर मैं आपको कह रहा हूं कि आर यू प्लस टू में है, या फिर मैं आपको कह रहा हूं ओस्मियम प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, मुझे इसके डी इलेक्ट्रॉन बताओ कि ये कितने डी इलेक्ट्रॉन है, मतलब फाइव डी फोर है, फाइव डी सिक्स है, फाइव डी सेवन है, क्या है। तो आइए बच्चा बात कर लेते हैं। ध्यान रखना ये वाली जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है ये होते हैं डी वन एस टू, है ना, डी वन एस टू होते हैं ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। यहां पर और अच्छे से इधर समझ के लिख लो, डी वन एस टू आप इन्हें बोलोगे, क्या बोलोगे भाई, डी वन एस टू। इन्हें बोलोगे आप क्या, डी टू एस टू, ये आपका हो गया डी थ्री एस टू, ये हो गया डी फोर एस टू कह दो, या फिर डी फाइव एस वन भी कहते हैं इन्हें, है ना, डी फाइव एस वन भी आपको देखने को। अभी आप इसको इसी तरीके से लिखो, मगर वैसे ध्यान रखना ये डी फाइव एस वन ही होते हैं, डी फाइव एस वन ही होते हैं, डी टेन एस टू, इसे ठीक कर लो, डी फाइव एस वन कर लो चाहे, या फिर ब्रैकेट में इधर लिख दो, ठीक है। देखो अब यहां पर क्या समझाना क्या चाह रहा हूं, समझाना ये चाह रहा हूं कि अगर मान लो ये जो कोई मेटल है, मेटल प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में आपको दिख रहा है, तो अगर आपको कोई कह रहा है स्कैंडियम प्लस टू, अगर आपको कोई कह रहा है स्कैंडियम प्लस टू में कितने डी इलेक्ट्रॉन है, सर स्कैंडियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थी क्या, डी वन एस टू। अगर स्कैंडियम प्लस टू की पूछोगे तो पहले एस से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, देन इससे निकलेंगे डी से, तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी सर डी वन हो जाएगी। यानी कि इधर से जब प्लस टू की ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी तो ये डी वन हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, डी टू एस टू था, टाइटेनियम डी टू एस टू था, जिरकेनियम डी टू एस टू था। अगर इससे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी देख रहे हो तो बच्चा कितना आ जाएगा, डी टू आ जाएगा, ये डी थ्री आ जाएगा। अब क्रोमियम चाहे आप डी फोर एस टू देख लो, चाहे डी फाइव एस वन देख लो, अगर प्लस टू में ले रहे हो पहले एक एस से जाएगा एक डी से जाएगा, तो ये कितना बन जाएगा D four, D five, D six. अब मान लो आपको कोई कह रहा है ओस्मियम प्लस टू, तो आप सीधा रिलेट कर पाओगे, हाँ ओस्मियम प्लस टू मतलब डी सिक्स इलेक्ट्रॉन। बच्चे ये नहीं समझा ना अगर, तो आप ना ऑर्गेनोमेट्रिक्स पढ़ पाओगे, ना ट्रांजिशन मेटल्स पढ़ पाओगे, ना ही coordination chemistry जैसा बड़ा टॉपिक। मैं आपको यह भी बता दूं, अगर पूरी केमिस्ट्री में जैम के लिए कोई एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से नंबर उठ, उठा सकते हो आप और जहां से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, तो उस टॉपिक का नाम आपको भी पता है क्या है, coordination chemistry. आते हैं क्वेश्चन और आप कर लोगे अगर आप ढंग से पढ़ते हो तो, विश्वास रखो पक्का कर लोगे। और फिर आपका जो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा इस टॉपिक को करने के बाद, आप देखोगे कि हाँ आप भी सक्षम हो जैम के क्वेश्चन करने में, जैम के पीवाईक्यू करने में आप बहुत सक्षम हो गए हो। थोड़ा सा संयम रख के समझ लो, ये टॉपिक में आपको टाइम देना पड़ेगा। ऐसे मत करना कि सर अरे इतना क्या बड़ा पढ़ा रहे हो सर, हमारा समय बहुत कीमती है, ये टॉपिक बहुत कीमती है भैया आपके समय से, तो इसको <laughs> प्लीज पढ़ लो। D six, D seven, D eight, D nine, D ten. मान लो कोई आपको कह रहा है कि भैया मुझे जानना है cobalt plus three, cobalt plus three की ऑक्सीडेशन, कोबाल्ट प्लस थ्री है इसमें कितने डी इलेक्ट्रॉन है, तो भाई हमारे पास था सर कोबाल्ट, मेरे को तो चलो याद है डी सेवन एस टू था, कोबाल्ट प्लस टू गया होगा डी सिक्स, तो वो तो सर देख ही लो एक बार क्या cobalt plus two D seven है, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे डी सेवन, ये रहा cobalt, cobalt plus two D seven है ना, कोबाल्ट प्लस टू डी सेवन, तो कोबाल्ट प्लस थ्री कितना होगा, डी सेवन में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो, वो कितना हो जाएगा बच्चे डी सिक्स। तो ये आपको हेल्प करेगा, एक बार इसको लिख लेना, वो कुछ भी गड़बड़ नहीं है, वो बिल्कुल क्लियर है। ये हमने किसके लिए लिखा है, ये हमने लिखा था क्रोमियम के लिए बच्चे, है ना, ये क्रोमियम और इनके लिए लिख दिया था डी फाइव एस वन, थोड़ा सा ध्यान रख लेना बस, ठीक है, एक बार इसे देख लो। चलिए देखो इसके बाद आप क्या देखेंगे, अब vbt बच्चे आपने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट ले लिया है, लिगेंड्स के बारे में जान लिया है ना, vbt क्या है वो जान लिया, लिगेंड्स जान लिया, और ये मेटल की कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये टूल है जो आगे तक आपको हेल्प करेंगे, जोड़े रखेंगे, चीजों को समझने में आपकी थोड़ी सी हेल्प कर देंगे। सबसे पहले हम पढ़ने लगेंगे that is VBT in coordination number six. VBT हमें पढ़नी है कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में आपको ये पढ़नी है। तो बच्चे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में जो जो ज्योमेट्री आपको मालूम है उनके बारे में, है ना। एक ज्योमेट्री आपको पता है, यही आपने सबसे ज्यादा सुनी हुई है, दैट इज ऑक्टाहेड्रल, है ना, ऑक्टाहेड्रल ओ एच, क्या लिखा है मैंने, ये ओ एच लिखा है, ऑक्टाहेड्रल इसे आप कहोगे। और एक बच्चा होती है जो आपने नहीं सुनी होगी मगर आप सुननी चाहिए आपको इस, अ, एग्जाम के लिए, ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक, है ना। हालांकि ये यहां पर भी इतनी ज्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंस नहीं रखती। अगर हम बात करें this is the most common, है ना, यहां से अगर क्वेश्चन आने के चांसेस 99% है तो यहां से 1% है, तो इसको तो हमें बहुत डिटेल में पढ़ना है। ये क्या है, मोस्ट कॉमन ज्योमेट्री है, ये मोस्ट कॉमन बनती है, इसके बनने के जो चांसेस है वो ज्यादा है। ये जो बच्चे ज्योमेट्री है ये रेयर ज्योमेट्री में से एक है, ये इसे आप क्या कहोगे, रेयर कहोगे, ठीक है। ये कब बनती है मैं आपको ये भी बता देता हूं। बेसिकली जब डी जीरो और D one system with C S three हो जाए या फिर बल्कियर आर ग्रुप हो जाए, कोई और आर ग्रुप हो जाए तब बनेगी। जैसे कि बच्चे एग्जांपल अगर मैं लूं टंगस्टन के साथ सी एच थ्री का सिक्स मैंने एग्जांपल ले लिया, या फिर मैंने ले लिया मोलिब्डेनियम के साथ सी एच थ्री का, है ना, ये वाली जो स्पीशीज रहेंगी सी एच थ्री सिक्स, इनका एग्जाम्पल ले लिया, या फिर मैंने ले लिया बच्चे R E C H three का सिक्स एग्जाम्पल। ये जो एग्जाम्पल है ये बेसिकली ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक में आते हैं। किसमें आते हैं, ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक में आते हैं। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक, जैसे कि ये मेटल है, है ना, पहले ऑक्टाहेड्रल देखो, ऑक्टाहेड्रल कैसे दिखती है, ये मेटल है, यहाँ इस तरीके से आपका ऑक्टाहेड्रल दिखेगा, ठीक है। ये क्या हो गया बच्चे, इसको लेट सपोज आप अल्फा कह रहे हो, ये अल्फा एंगल है, अगर ये एंगल आपका क्या है, अल्फा है, एक एंगल लेट सपोज आप कह रहे हो अल्फा हो गया और ये एंगल क्या हो गया, बीटा। तो यहां पर अगर मैं बात करूं, ये केमिकल बॉन्डिंग में आप सक्षम हो इतना बताने में कि ये अल्फा और बीटा कितने डिग्री के एंगल है बच्चा, ये अल्फा और बीटा सर 90 डिग्री के एंगल है। बहुत अच्छे प्यारे बच्चे, यहां पर अगर हम देखो, यहां पर अगर हम देखते हैं तो ये कैसा बनेगा, यहां पर ध्यान देना, ये जो ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक की बात करें, ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक की बात करते हैं तो ये इस तरीके से जो ये एक्सियल, यहां पर जो मतलब प्लेन में बॉन्ड है, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल में एक्सियल वर्ड यूज करना सही नहीं है ना, मतलब कि होता नहीं है एक्सियल और इक्वेटोरियल, अगर एक्सियल करेंगे तो इक्वेटोरियल भी करेंगे, मतलब कि जो ये प्लेन वाले बॉन्ड है ये भी ऊपर की तरफ शिफ्टेड रहते हैं इस तरीके से। यानी कि अगर अब यहां पर आप अल्फा बीटा कहो, इसको आप अब बीटा कह रहे हो और ये अल्फा हो गया। अब यहां पर बच्चे क्या होगा, अल्फा बड़ा होगा बीटा से, मगर इधर इस केस में आपने देखा अल्फा और बीटा क्या हो गया, इक्वल हो गया। तो ये ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक और ऑक्टाहेड्रल में एक डिफरेंस होता है। बात आती है हाइब्रिडाइजेशन की। बच्चे इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या बताएंगे, डी फाइव एस हाइब्रिडाइजेशन होती है। ये भी मान लो कभी क्वेश्चन आ जाए कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है, डी फाइव एस। और ऑक्टाहेड्रल में आपको दो चीजें पढ़ाई जाएगी, डी टू एस पी थ्री बताई जाएगी और एक बच्चा बताया जाएगा एस पी थ्री डी टू बताया जाएगा। ये आप अभी केमिकल बॉन्डिंग जब आप पढ़ रहे होगे तो केमिकल बॉन्डिंग में बच्चे आपने देखा होगा कि एस पी थ्री डी टू वहां पर हम बात करते हैं क्योंकि वहां पर इनर डी होते ही नहीं, मगर यहां पर आपके पास दो टाइप की चीजें होती है, दैट इज इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, IOC का मतलब इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, और sp3d2 को बोला जाता है OOC मतलब आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। बच्चे आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स इसको बोला जाएगा, ठीक है। तो यहां पर इस तरीके की चीजें होगी, ये ध्यान रखना। अगर 95% यही मतलब कि क्वेश्चन आ रहा है तो इसके क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस है, तो इसे प्लीज स्टार मार्क कर लेना, क्योंकि बच्चे इसमें बहुत ज्यादा चीजें हैं इस D5s इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की। ये कुछ एग्जाम्पल ध्यान कर लेना। तो हम अब ये शुरू करने वाले हैं, इसके वन बाय वन करके केसेस पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं, हम पहला एग्जाम्पल से इसको शुरू करते हैं। जैसे कि मान लो आपके पास एक ये एक एग्जाम्पल है, है ना, कोई एक एग्जाम्पल है, लेट सपोज, uh, D0 सिस्टम आप देख रहे हो, है ना, D0 सिस्टम आप देख रहे हो, तो ये कैसे होगा, शुरू कैसे होगी कहानी। स्कैंडियम आपने लिया, H2O ले लिया यहां पर, और यहां पर आपने क्या ले लिया, 6 ले लिया, 3 पॉजिटिव। अब आप किसमें आ गए हो, ऑक्टाहेड्रल आप पढ़ने जा रहे हो, और अब आप इसमें D2sp3 या फिर sp3d2 इनके जवाब ढूंढने जाओगे कि sp3d2 होएगा या d2sp3। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं कि इस कॉम्प्लेक्स की ज्योमेट्री क्या है, इस कॉम्प्लेक्स की ज्योमेट्री ऑक्टाहेड्रल है, इस कॉम्प्लेक्स का हाइब्रिडाइजेशन क्या है, d2sp3 या sp3d2। आइए बात करते हैं। देखो स्कैंडियम के साथ 3 पॉजिटिव, तो यहां पर अगर आपके पास स्कैंडियम है, ठीक है, इधर आप 3 पॉजिटिव ले रहे हो, तो सबसे पहले कितना इलेक्ट्रॉन सिस्टम हो गया, ये D0 हो गया। कैसे हो गया सर, ये कैसे किया आपने, यहां पर आइए, यहां पर देखिए स्कैंडियम, स्कैंडियम अगर प्लस टू में था तो D1 होगा, अगर ये प्लस थ्री में चला गया तो एक और इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ जाएगा बच्चे, एक और इलेक्ट्रॉन अगर निकालना पड़ गया तो ये क्या बन जाएगा, ये D0 सिस्टम बन जाएगा। तो यहां पर आपने क्या ले लिया, D0, यानी कि सर इसके पास अब इस तरीके से बनाने की आदत डालो। यहां पर ये क्या हो गया, ये हो गया आपके पास 3D, ये हो गया सर 3D, ये हो गया 4s, और vbt में आपको क्या चाहिए थे, खाली डब्बे चाहिए थे, और ये क्या हो गया 4p, 3d 4s 4p। तो क्योंकि ये D0 खाली है, अब आप इनर ऑर्बिटल इस D को यूज कर सकते हो, तो यहां पर जो हाइब्रिडाइजेशन बनेगी वो क्या बनेगी, ये हाइब्रिडाइजेशन बनेगी। बच्चे जब ये 3D पूरा भर जाएगा, जब इसको आप यूज नहीं कर पाओगे, तब यहां पर आपको 4D यूज करना पड़ेगा, तब वो बोला जाता है आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, क्योंकि आप बाहर वाले के बाद एस पी डी यूज कर रहे हो तो आप उसे आउटर ऑर्बिटल बोल दोगे, क्योंकि यहां पर आप एस और पी से अंदर वाला वो डी ऑर्बिटल यूज कर रहे हो तो इसे बोला जाता है इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। क्या बोला जाता है जी, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बोला जाएगा। हाइब्रिडाइजेशन क्या बनेगी, हाइब्रिडाइजेशन बन जाएगी sir S P three, oh sorry D two S P three hybridisation बन जाएगी और इसे इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बोल दिया जाएगा। ये कब है? डी जीरो के लिए है। डी वन के लिए भी ऐसा ही होगा। अभी आप डी जीरो के लिए मान लो आपने देख लिया है, एक एग्जांपल जस्ट मैंने आपको लिख के दिया है कि इस तरीके का बना, ठीक है। ये लोग D two S P three का एक बड़ा बॉक्स बना लेंगे, यहां पर इस तरीके से एक छह इलेक्ट्रॉन, छह डब्बे का बॉक्स बना लिया जाएगा और यहां पर लिगेंड आएंगे, एक एक, दोनों इलेक्ट्रॉन, सॉरी एक एक नहीं, दोनों इलेक्ट्रॉन अपने देंगे, एक एक लिगेंड, हर लिगेंड आपके दो इलेक्ट्रॉन देगा यहां से इस तरीके से, ठीक है। यहां पर लिगेंड लिख लो और ये आपका बन गया क्या, S P three, D two S P three, यहां पर आप कह दोगे डी टू एस पी थ्री, आप इसको बोल दोगे। आई बात समझ में? इतना क्लियर है? इसे आपने क्या बोला, डी टू एस पी थ्री आपने बोल दिया। थोड़ा सा साफ सा लिख दो बच्चे, नोट्स प्लीज प्लीज नोट्स थोड़ा क्लियर बना लेना बस, ताकि ये मैं आपको बता रहा हूं, ये नेट तक आप पढ़ोगे तब भी, ये पढ़ोगे तब भी बार बार आप कहोगे कि हाँ एक बार ये देख लेते हैं, क्या पता इससे हेल्प मिलेगा, और तब भी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के ना, धुंधलापन जो हटेगा वो हमेशा इन लेक्चर से आपका, अभी तक आपने जितने भी मेरे लेक्चर्स देखे होंगे उसमें आपको कोई भी ब्लरी चीज नहीं होगी, मतलब कि कोई धुंधलापन आपकी आंखों के आगे नहीं होगा और वो टॉपिक हमेशा वैसे ही क्लियर आपको मिलेंगे। बस आपको कंसिस्टेंट रहना है, आपको पता होना चाहिए कि इतने बजे सर का लेक्चर आएगा, इतने बजे बैठकर पढ़ना है और पढ़कर बस समझते जाना है, है ना। कहीं से कुछ मिल रहा है तो आपको उसको पढ़ना है और उससे बेस्ट आउटपुट निकालना है। अगर आप इसको टाइम दे रहे हो तो इसका बेस्ट आपको निकालना है। अब लेट सपोज आप डी जीरो हो गया, अब आपने क्या किया, डी वन से लेकर डी थ्री कर लिया, डी वन से लेकर क्या कर लिया, डी थ्री कर लिया, D one D two D three, कोई भी अगर मान लो सिस्टम आ जाए तो सर कैसे हैंडल किया जाएगा एक बार बता दीजिए। तो मान लो हमारे पास कोई डी थ्री सिस्टम है, है ना, हमारे पास क्या है, कोई डी थ्री सिस्टम है। तो अब यहां पर इस तरीके से आपने लिखा, ये थ्री डी हो गया, एक दो तीन, थ्री डी हो गया, ये हो गया क्या, फोर एस हो गया, और ये हो गया क्या बच्चे, फोर पी हो गया, three D four S four P. अब यहां पर अब मुझे एक बात बताओ, आपको या तो डी टू एस पी थ्री चाहिए या एस पी थ्री डी टू चाहिए, मतलब आपको दो डी इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, दो डी खाली चाहिए, दो डी खाली चाहिए आपको। तो बच्चे यहां पर दो डी ऑलरेडी खाली है, जब ये खाली है तो आप जबरदस्ती इनकी कपलिंग नहीं करवाओगे, है ना, जबरदस्ती इनकी कपलिंग नहीं करवाओगे। ये कहेगा सर क्या मतलब, किस लिए कपल करवा रहे हो हमें, हम तो अवेलेबल हैं हाइब्रिडाइजेशन के लिए। तो डी टू एस पी थ्री तो यहां से आराम से बन पा रहा है, तो ये डी टू एस पी थ्री ही बनाएगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स ही बनाएगा। वट एवर द लिगेंड, कोई भी लिगेंड हो, वट एवर द लिगेंड, कोई भी लिगेंड हो, मतलब कि स्ट्रॉन्ग वीक कोई भी मतलब नहीं है, वीक फील्ड लिगेंड हो चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, भैया जरूरत ही नहीं है पेयरिंग करवाने की। तो जबरदस्ती क्यों किसी को कपल बनवाना जब वो नहीं बनना चाह रहे, और ये क्यों नहीं बनना चाहते भाई, है ना, ये मुझे बताओगे?
कौन से रूल, जैसे तीन रूल है, एक अफबो प्रिंसिपल है, एक पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है, एक Aufbau rule, Pauli exclusion principle and Hund's rule of maximum multiplicity. तो Hund's rule of maximum multiplicity ही ये बात बता रहा था आपको कि आप ऑर्बिटल्स में पेयरिंग नहीं करवाओगे जब तक इलेक्ट्रॉन सिंगली ऑक्यूपाइड ना हो, है ना, उस ऑर्बिटल्स में। तो ये सिंगली ऑक्यूपाइड ही रहना चाहते हैं। अब यहां पर आपको पेयरिंग की जरूरत ही नहीं थी क्योंकि दो ऑर्बिटल खाली चाहिए थे, दो ऑर्बिटल आपको खाली मिल गए हैं। जस्ट एक बार देख लो, फिर एग्जांपल्स भी और समझेंगे। अब मान लो, अब आएगा मजेदार चीज, यहां पर लेट सपोज डी फोर से लेकर डी सिक्स है। ध्यान से, बहुत बारीकी से समझना, बहुत बारीकी से समझना बच्चे, डी फोर से डी सिक्स सिस्टम है, D four, D five, D six तीनों आ गए। हमने एग्जाम्पल लिया, हमने जस्ट एग्जाम्पल लिया बच्चा, किसका, डी सिक्स का एग्जाम्पल हमने ले लिया। किसका एग्जाम्पल ले लिया हमने, डी सिक्स का एग्जाम्पल बच्चे हमने ले लिया। अब अगर मैं डी सिक्स का एग्जाम्पल ले रहा हूं तो ये रहा मेरे पास डी सिक्स। अब पहली बात तो इसको ऐसे नहीं, इसको दो केस में बांटना पड़ेगा, यानी कि एक बार सर आपने कहा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड और एक बार हम कह देते हैं वीक फील्ड लिगेंड। अभी जस्ट लिगेंड का हम नामकरण नहीं कर रहे हैं, अभी कॉम्प्लेक्स नहीं देख रहे हैं, अभी समझने से पहले, घुसने से पहले थोड़ा सा तैयार हो रहे हैं, और ये तैयारी आपके क्वेश्चन ऐसे ऐसे करवाएगी, थोड़ा सा समझ लो एक बार। तो यहां पर अगर D six strong field ligand के साथ है, मान लो ये इस तरीके से, पहले वीक फील्ड लिगेंड समझो, एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है। यहां पर क्या हो गया, ये इस तरीके से आपका हो गया। This is three D, let suppose हम थ्री डी एटम लेकर चल रहे हैं, फोर एस फोर पी। तो अब ये क्या हुआ, यहां पर ये दो वीक फील्ड लिगेंड पेयरिंग नहीं करवाता, आपने देखा था वीक फील्ड लिगेंड पेयरिंग नहीं करवाता तो ये इनको कपल नहीं बना पाएगा। अब सर आपको ना बाहर वालों से मदद मांगनी पड़ेगी, यानी कि फोर एस के बाद आपको फोर पी फोर डी लेना पड़ेगा, और जो ये हाइब्रिडाइजेशन बनेगी ना सर, इसका नाम S P three D two होगा। इसका नाम क्या होगा, S P three D two होगा, यानी कि सर आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होंगे। ओ ओ सी मतलब आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। बच्चे यहां पर क्या होगा, यहां पर सर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, आपने थोड़ी देर पहले बताया था, स्ट्रॉन्ग मतलब ताकतवर लोगों के पास ताकत होती है, पेयर करवा देते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये पेयर करवा देंगे इस तरीके से, और ये दो डब्बे क्या हो जाएंगे, खाली हो जाएंगे। ये दो डब्बे क्या हो जाएंगे, खाली हो जाएंगे। This is three D, this is four S and this is four P. बाहर वालों से मदद मांगने की जरूरत ही नहीं है, अंदर इनर ऑर्बिटल खाली हो गए हैं। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर थोड़ा सा समझो, सब कुछ कनेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा हूं, हर lecture में आपको ये बात कहता हूं, जो चीज स्क्रीन पे चल रही है प्रेजेंट में चलो, इसको कैसे पीछे जोड़ूँगा कैसे आगे जोड़ूँगा, पीछे से तो जुड़ती आ रही है, आगे कैसे होगा, क्वेश्चन कैसे लगेंगे, वो मेरे पे भरोसा करो, मेरे पे छोड़ दो। थोड़ी देर आप समझो, lecture देखने बैठे हो तो पूरा, जब तक पूरी वीडियो में थैंक यू बोलेंगे तब तक आपको देखते ही रहना, या फिर एटलीस्ट एक टॉपिक तो पूरा होने दो। vbt इन कोऑर्डिनेशन नंबर 6 पूरा हो गया तो आपको vbt इन कोऑर्डिनेशन नंबर 6 पूरा ही समझ में आ जाएगा। तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी, अब इसकी हाइब्रिडाइजेशन बच्चे हो जाएगी क्या, D2sp3 हो जाएगी, और इसे क्या बोला जाएगा, IOC, इनर ऑर्बिटल यूज हुए हैं। अच्छा मुझे एक और चीज बताओगे, क्या मैं यहां पर हाई स्पिन या लो स्पिन बोल सकता हूं? पहले तो मुझे यह बताओ, क्या मैं यहां पर हाई स्पिन लो स्पिन बोल सकता था? नहीं, कोई हाई या लो है ना, कोई कम या कोई ज्यादा होशियार तब है जब वो दो लोग हैं। अगर एक ही इंसान है तो वो कम ज्यादा नहीं है, खुद का खुद क्या वो इक्वल है, है ना, मतलब कि एक ही पैरामीटर है, इधर कोई अमीर गरीब कोई है ही नहीं, एक ही पैरामीटर है। जब दो लोग होंगे तभी तो आप अमीर गरीब करोगे। यहां पर हमेशा ये रहेगा, तो इधर no concept of high spin low spin, मगर बच्चे यहां पर अलग अलग चीज बन रही है। तो इधर क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, n is equal to 4 है, ये क्या है यहां पर, ये पैरामैग्नेटिक है, वो डायामैग्नेटिक है, तो ये ज्यादा स्पिन देगा, तो इसे आप क्या कहोगे, हाई स्पिन कहोगे, हाई स्पिन कहोगे। देख लिया करो जिसमें ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वो उतना ही हाई स्पिन होगा, और ये बच्चे क्या होगा, लो स्पिन। अब यूं नहीं है कि हमेशा लो स्पिन में कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, लो स्पिन मतलब कि दो ऑप्शन में से इसकी स्पिन कम है इसकी ज्यादा है, बस इतना इतना ही समझना है, कंपैरेटिव। इनको हाई स्पिन और लो स्पिन लिख ही इस पा रहे हैं क्योंकि दो केस बन पाए, जब भी दो केस बनेंगे तो आप हाई स्पिन लो स्पिन लिख पाओगे। तो एक बार इसे नोट डाउन करो, एक एग्जांपल देखते हैं इसका। चलिए इसका एग्जांपल देख लेते हैं। लेट सपोज हमारे पास एक एग्जांपल हमने लिया है ये वाला, that is M N C L six three negative एक एग्जांपल हमने लिया है ना, M N C L six three negative हमने एक एग्जांपल लिया, इसको दूसरे पेन से लिख लेते हैं तो और ज्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पर हमने कहा क्या, M N C L six three negative एक है, और एक आपके पास है बच्चे क्या, एक है आपके पास chromium C N six four negative, है ना, यहां पर ये है। तो अब इनको हर चीज को केयरफुली हैंडल करना है ना, हर चीज को आपको ध्यान से, समझ से, आराम से इसको हैंडल करना है कि भाई यहां पर क्या चीजें हो रही है। जैसे कि इधर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे पहले है ना, Mn की ऑक्सीडेशन स्टेट, यहां पर Mn की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस थ्री है सर, है ना। ये आप इस तरीके से कहोगे कि भाई x minus six is equal to minus three, X is equal to plus three, तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई भाई, प्लस थ्री आ गई है। अब Mn प्लस थ्री में जब होता है सर, Mn जब प्लस थ्री में होता है तो ये कितने डी इलेक्ट्रॉन रखता है? देखो Mn प्लस टू क्या होता है, Mn प्लस टू आपके पास होता है बच्चे क्या, D5, तो Mn प्लस थ्री क्या होगा, Mn प्लस थ्री हो जाएगा क्या, D4। यानी कि ये इस तरीके से आपके पास है, एक दो तीन चार, यहां पर S हो गया, यहां पर क्या हो गया, इस तरीके से आप लोगे, ये P हो गया, यहाँ पर लेट सपोज ये P हो गया, तो इधर चार इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार, ठीक है, ये थ्री डी हो गया। अच्छा अब आप मुझे बताओ क्या क्लोरीन स्ट्रॉन्ग है या वीक है? Chlorine sir weak field ligand है, तो ये D6 आपको D4 देगा मगर वीक फील्ड लिगेंड के साथ देगा, तो यहां पर बच्चा पेयरिंग नहीं होगी, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा, यहां पर पेयरिंग नहीं होगी, तो यहां पर लिख सकते हो कोई भी पेयरिंग इधर नहीं होगी। अब यानी कि आपको आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनाना पड़ेगा, यहां पर इस तरीके से ये डी लेने पड़ेंगे, फोर एस, फोर पी और फोर डी, ठीक है। तो इधर आपको क्या बनाना पड़ेगा, अब ऐसे नहीं एक डी उसका उठा लिया एक डी, ऐसे मत करना, ठीक है। ये बनेगा क्या, S P three D two outer orbital complex. अब ये हाई स्पिन कहा जाएगा या लो स्पिन, क्योंकि सर यहां पर पेयरिंग नहीं हुई है और ऑप्शन था, हो भी सकती थी अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता तो इसे आप क्या कहोगे, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स कहोगे। जब ऑप्शन हो, हाँ, कि अगर इधर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता तो ये पेयरिंग हो जाती तो आप इसे हाई स्पिन कह देते, मगर अब इसे आप लो स्पिन कह रहे हो। फिर एक ये एग्जाम्पल अपन देखते हैं, ये वाला, आइए आराम से समझते हैं इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है भाई। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट की अगर मैं बात करूं, यहां पर साइनाइड कितना देता है, साइनाइड माइनस वन होता है, तो यहां पर आप क्या कहोगे, X मेटल की X हो गई minus six is equal to minus four, यानी कि X हो गया प्लस टू। मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई है, प्लस टू, यानी कि क्रोमियम प्लस टू आपको दिख रहा है। क्रोमियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है डी फाइव एस वन, अभी पीछे जाके बनाया है। क्रोमियम प्लस टू की कितनी बनाओगे, इसकी बनाएंगे बच्चा डी फोर। अब सवाल उठता है लिगेंड कैसा है, लिगेंड तो सर ताकतवर है, अगर ताकतवर लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो बच्चे ये क्या करवाएगा, ये पेयरिंग करवा देगा, यानी कि इधर आपके पास पेयरिंग होगी। मगर यहां पर भी बच्चे एक गलती होने के चांसेस है, आइए समझते हैं वो क्या है। देखो ये आपके पास क्या हो गया, ये आपके पास हो गया इस तरीके से क्या, थ्री डी, एक दो तीन चार, ठीक है, ये इस तरीके से आपको बनाना है। समझते हैं दोबारा, ये आपने थ्री डी बनाया, एक दो तीन चार और पांच, थ्री डी हो गया, ये फोर एस हो गया, ये फोर पी हो गया।
अब चार इलेक्ट्रॉन, कुछ लोग क्या करेंगे, चारों इलेक्ट्रॉन यहां पर पेयर करा देंगे, ऐसे करा देंगे और फिर कहेंगे कि ये बन गया हमारे पास क्या, D2sp3। भैया आपको D2sp3 बनाना था, आपको दो डब्बे खाली चाहिए थे, आपको दो डब्बे खाली चाहिए थे, तो आप ये, ये इलेक्ट्रॉन कैसे, ये इलेक्ट्रॉन यहां पर पेयरिंग नहीं होगी, चार इलेक्ट्रॉन कैसे बैठे मिलेंगे आपको पता है, ये चार इलेक्ट्रॉन बच्चे इस तरीके से एक दो एक दो तीन, एक ही इलेक्ट्रॉन पेयर होगा। कहने का मतलब है कि जब आपको दो इलेक्ट्रॉन यहां पर दो ऑर्बिटल खाली मिल गए तो इसे जबरदस्ती पेयर मत करवाओ, इसे जबरदस्ती पेयर आप नहीं करवा सकते। आप इसमें अब गलती इसलिए हो सकती है, कोई लोग इसको डायामैग्नेटिक समझ सकता है, ये डायामैग्नेटिक नहीं है, दिस इज पैरामैग्नेटिक। ये क्या है बच्चे, पैरामैग्नेटिक ही है। और ये कंपैरेटिव अगर हम बात करें, इसे हाई स्पिन कहोगे या लो स्पिन, इसे सर लो स्पिन ही कहा जाएगा क्योंकि यहां पर एक पेयरिंग तो हुई है। अब इसका मतलब ये मत समझ जाना कि यहां पर तो सर ने पेयरिंग पे टिक लगाया है, फिर यहां पर इस दोनों को पेयर क्यों नहीं करवाया। हमने पेयर करवाया है इस एक इलेक्ट्रॉन को, इन दोनों को जरूरत ही नहीं है पेयर करवाने की। अगर क्यों इन दोनों को इलेक्ट्रॉन को पेयर करवा देंगे तो एक बॉक्स तो हमारा खाली रह जाएगा, है ना, हाइब्रिडाइजेशन में भी पार्टिसिपेट नहीं होगा और इलेक्ट्रॉन भी नहीं है। ऐसा हम नहीं कर सकते। अगर हमें दो ऑर्बिटल खाली मिल गए हैं बिना इन दोनों को पेयरिंग कराए तो वो सबसे बेस्ट है, आप इसको पेयरिंग नहीं करवाओगे, इस एक इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग हो जाएगी। ताकि, क्योंकि अगर ये पेयरिंग नहीं होता तो फोर्थ इलेक्ट्रॉन यहां पर होता, फिर आपके दो डब्बे खाली ना होते, वो अलग गड़बड़ हो जाती। तो इस तरीके से इसको करना है। हाँ, इसे बोलेंगे तो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स ही, क्यों? क्योंकि कंपैरेटिवली अगर ये एक इलेक्ट्रॉन यहां पर रहता तो हाई स्पिन होता, मगर ये ऐसा नहीं है तो इसे लो स्पिन बोला जाएगा। ये भी बच्चे पैरामैग्नेटिक ही है, है ना, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहां पर भी है, तो इसका ध्यान रखना। ऐसे क्वेश्चन बहुत बार आपसे पूछे जा सकते हैं, बहुत बार, है ना, बहुत बार आपको तंग कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चन से लेकर। और फिर मैग्नेटिक मोमेंट भी आपसे पूछा जा सकता है कि मैग्नेटिक मोमेंट किसका क्या होता है। एक बार मैं मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला दिखा देता हूं आपको, है ना, हालांकि मैग्नेटिक मोमेंट भी देखेंगे। ये म्यू स्पिन ओनली अगर हम पढ़ रहे हैं, म्यू स्पिन ओनली अगर मैग्नेटिक मोमेंट हम पढ़ रहे हैं तो ये कितना होगा, n into N plus two, है ना, ये क्या होगा, n into N plus two यहां पर आपका हो गए प्लस टू, यानी कि ये n क्या है सर, दिस इज, ये n क्या है यहां पर आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो इधर आप निकाल सकते हो आराम से, BM यूनिट होती है, BM क्या होती है, यूनिट होती है, दैट इज बोहर मैग्नेटॉन। तो इन दोनों का ही आप निकाल लोगे, यहां पर इन दोनों का ही मैग्नेटिक मोमेंट निकाला जा सकता है आराम से।
तो ये आपका हो गया है डी फोर से लेकर डी सिक्स तक। अब बच्चे हम पढ़ते हैं क्या, डी सेवन। मान लो डी सेवन सिस्टम हो तो कैसे strong field weak field ligand में देखेंगे, आइए समझते हैं। तो एक हेडिंग डी सेवन की अलग से डालनी पड़ेगी। मान लो डी सेवन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो, यहां पर मैंने डाल दिया, लेट सपोज इधर मैं लिख देता हूं क्या, यहां पर हम पढ़ते हैं वीक फील्ड लिगेंड, ऊपर लिख लो इस बार, और यहां पर आपने स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लिख लिया, ठीक है। आइए समझते हैं। देखो बच्चे, अगर वीक फील्ड लिगेंड हो तो यहां पर आपका पेयरिंग नहीं हो पाएगी, ये पेयरिंग नहीं कर सकता, ठीक है, ये पेयरिंग नहीं कर सकता। तो इधर क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहां से समझने को मिलेगा, एक दो तीन चार पांच छह और सात, ठीक है। यानी कि यहां पर सर हमें थोड़ा सा अंदाजा हो गया है कि इधर क्या बनने वाला है। यहां पर ये हो गया आपके पास थ्री डी, ये हो गया फोर एस, ये हो गया सर फोर पी, ये हो गया फोर डी। तो यहां पर क्योंकि डी ऑर्बिटल आपके अंदर भरे हुए हैं तो यहां पर आपके पास क्या मिलेगा, ये कॉम्प्लेक्स मिलेगा S P three D two. इसको आपको क्या मिलेगा, S P three D two मिलेगा, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स मिलेगा। क्या मिलेगा भाई, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। मगर मजे की जो बात है पढ़ने की वो ये वाला कहानी है, थोड़ा सा ध्यान यहाँ पर दो, पांच मिनट के लिए एक बहुत शानदार चीज आप समझने जा रहे हो, तो पांच मिनट अपने यहाँ पर पूरे अटेंशन के साथ दो। कोई मन में बात है तो उसे निकाल दो। ये आपके पास क्या है, डी सेवन इस तरीके से। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग होगी, इधर एक बार ऐसे लिख लो फोर एस फोर पी, ठीक है, यहां पर आपके पास फोर डी होता है। अब कुछ लोग कहेंगे सर यहां पर छह इलेक्ट्रॉन मान लो पेयर्ड भी हो गए, मगर एक इलेक्ट्रॉन तो यहां पर होगा। अब ये एक इलेक्ट्रॉन, ये थ्री डी है, ये फोर एस है, ये फोर पी है और ये क्या है, फोर डी है। ये एक इलेक्ट्रॉन के कारण हमें तो ये दो डब्बे, हम तो D two S P three बोलते हैं ना, हमें तो ये दो डब्बे खाली चाहिए, मगर ये दो डब्बे तो खाली नहीं है। तो बच्चा याद रखना यहां पर, यहां पर आपके पास ये नहीं होता है ना, यहां पर ये नहीं होता। इस तरीके से थोड़ा सा दोबारा बना लेते हैं। छह इलेक्ट्रॉन यहां पर होते हैं। जो ये एक इलेक्ट्रॉन आपने ये बनाया था ना यहां पर, ये एक इलेक्ट्रॉन यहां से उठकर इधर चला जाएगा। इधर कहां पर सर, फोर पी और फोर डी के मतलब कहां जाएगा, सही से बताइए तो सही से सुनिए, यहां जाएगा फाइव एस नाम का एक ऑर्बिटल होगा, वो एक इलेक्ट्रॉन बच्चे यहां पर आएगा। इस पूरी, इस पूरे कॉन्सेप्ट को बोला जाता है डी एस ट्रांसफेरेंस। क्या बोला जाता है जी, डी एस ट्रांसफेरेंस बोला जाता है। ये डी सेवन के स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के कॉन्सेप्ट में लगता है। इसका एग्जांपल अगर आपको ध्यान रखना है, cobalt N O two six four negative, N O two भी ये ध्यान रखना, एन ओ टू, ये एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये उसी में लिख लेना भाई, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड रहेगा ये, अगर उसमें हमने नहीं लिया है तो इसको ध्यान रखना, स्पेक्ट्रोकेमिकल में नहीं लिया है तो NO2 अब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, अब लिख लेना वहां पर। तो ये डीएस ट्रांसफेरेंस हो जाएगा। हाँ, this is still paramagnetic. Paramagnetic समझ रहे हो ना, जब भी अनपेड इलेक्ट्रॉन, एक अकेला इलेक्ट्रॉन रहेगा तो वो पैरामैग्नेटिक होगा, तो ये अभी भी पैरामैग्नेटिक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पड़ जाता है अगर आपके पास। और ये क्या है, कोबाल्ट प्लस टू हो जाएगा, कोबाल्ट प्लस टू क्या हो जाएगा, डी सेवन है, है ना। कोबाल्ट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है D seven S two, cobalt plus की प्लस टू की डी सेवन, और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड तो बच्चा है ही ना, इसका सबूत भी है, है ना। एक मैं आपको दिखाता हूं प्रूफ ऑफ डीएस ट्रांसफेरेंस, यहां पर लिख लेना proof of DS transference, DS transference का प्रूफ कि सर इसमें कैसे हुआ। देखो ये जो कंपाउंड था ना, ये जो कॉम्प्लेक्स था, ये वाला कॉम्प्लेक्स इजीली ऑक्सीडाइजेबल कॉन्सेप्ट था, है ना, ये इजीली ऑक्सीडाइज हो सकता था। मतलब ये कॉम्प्लेक्स कोबाल्ट NO2 6 4 नेगेटिव जल्दी से इलेक्ट्रॉन का लॉस करके किसमें चला जा रहा था, कोबाल्ट NO2 6 माइनस थ्री, है ना। अब यहां पर देखो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ना, प्लस टू से किसमें चला गया, प्लस थ्री में चल गया, तो क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। तो यहां पर आप लिखोगे this compound is easily oxidise, यहां पर आप क्या लिखोगे, दिस कंपाउंड, समझ लो भाई ध्यान से, इज इजीली ऑक्सीडाइजेबल, ये easily oxidise, is easily oxidise, ये इजीली ऑक्सीडाइज हो सकता है बच्चे। अब इजीली ऑक्सीडाइज होना सर ये प्रूफ कैसे बन रहा है, ऑक्सीडाइज का मतलब समझते हो, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का लॉस होना। अब ये इलेक्ट्रॉन इजीली इसलिए लॉस हो रहा है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन कहां पर बैठा है, कौन सा इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, ये वाला, ये वाला इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है क्योंकि ये फाइव एस में बैठा है, न्यूक्लियस से बहुत दूर है, इसका न्यूक्लियस पे कोई, न्यूक्लियस का इस पे कोई कंट्रोल नहीं है, तो ये आसानी से लॉस हो जाता है। तो ये आसानी से लॉस होना, आसानी से निकल जाना इस बात का सबूत बन जाता है कि हाँ लास्ट इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बहुत दूर था और वो लास्ट इलेक्ट्रॉन कहां पर था, फाइव एस में था, और फाइव एस में था तो वो इसीलिए इजीली ऑक्सीडाइजेबल हो रहा है, because the last electron present in 5D, 5D में वो बैठा है, इसीलिए बच्चे वो निकल पा रहा है।
इसीलिए वो निकल पा रहा है। और डी में बैठना इस बात का सबूत हो, हो ही गया है कि ये फाइव डी नहीं, नॉट फाइव एस, फाइव डी कहां से आ गया, five S, five S, five S, ठीक है। तो ये बात क्लियर है। डीएस ट्रांसफरेंस हालांकि हमारा काम का नहीं है ये प्रूफ ऑफ डीएस ट्रांसफरेंस, मगर मेरे काम का बच्चे ये बहुत बड़ा है, ये बहुत ज्यादा है मेरे काम का, मुझे ये बात जानना बहुत जरूरी है। अब इसके साथ साथ मैं एक बार डी एट से लेकर डी टेन भी देख लेता हूं, तो यहां पर समझना, अगर चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, व्हाटएवर द लिगेंड, चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो चाहे वीक फील्ड लिगेंड हो, यहां पर बच्चा ये हमेशा ही, ये डब्बे तो इनर ऑर्बिटल तो बन ही नहीं सकता, क्योंकि ये क्या होंगे, भरे हुए होंगे, भरे हुए होंगे तो आपको ये थ्री डी हो गया, ये फोर एस हो गया सर, ये फोर पी हो गया, और यहां पर क्या आया, यहां पर आ गया क्या, फोर डी। तो ये क्योंकि भरे हुए हैं तो अब हमेशा यही बनेगा क्या, outer orbital complex S P three D two ही बनेगा, और इसका नाम क्या होगा, O O C, outer orbital complex. क्या आप हाई स्पिन लो स्पिन बोलोगे? नहीं बोल सकते, क्योंकि है ही नहीं। अगर दो केस बन रहे हो, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में अलग काम कर रहा हो, वीक फील्ड लिगेंड में अलग काम कर रहा हो बच्चे, तब हाई स्पिन लो स्पिन बोलेंगे, otherwise high spin low spin नहीं बोलेंगे। तो ये हमने पढ़ा। एक बार मैं समराइज कर देता हूं क्या क्या चीजें हमने देखी है। देखो भाई, आपने देखा डी वन है ना, डी वन से लेकर आपने डी थ्री देखा, आपने देखा डी फोर से लेकर डी सेवन तक देख लिया, और एक आपने देखा डी एट से लेकर डी टेन तक, है ना, ये आपने देखा। डी जीरो भी देखा, वो भी वही रहेगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। ये चाहे वीक फील्ड लिगेंड हो चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, ये क्या बनाएंगे, ये sir D two S P three बनाएंगे, और D two S P three को क्या बोला जाएगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बोला जाएगा। डी फोर से डी सेवन अगर आपके पास क्या हो, अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो और वीक फील्ड लिगेंड हो, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में ये क्या बनाएगा, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में, या फिर आप ऐसे करो, एक बार इसको ऐसे लिखो, मेरी बात मानो, इसको आप ऐसे लिखो, एक बार आपके पास हो वीक फील्ड लिगेंड और एक बार हो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, ठीक है। वीक फील्ड लिगेंड में ये क्या बनता है, S P three D two बनता है, क्योंकि पेयरिंग नहीं हो पाती, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनता है। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में पेयरिंग हो जाती है, D two S P three बनता है, यानी कि इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनता है। और यहां पर sir whatever the ligand, weak field ligand हो चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, हमेशा क्या बनेगा, हमेशा S P three D two ही बनेगा बच्चे, यानी कि आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। डी जीरो का आपको हमने केस अलग से करवाई लिया है, उसको देख लेना कि डी जीरो में जब भाई अल्काइल सिस्टम होंगे या वो जो एग्जाम्पल होंगे तो वो ट्रिगोनल, ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक के पास जाएगा, अदरवाइज वो D two S P three ही बनाएगा, ठीक है, D two S P three ही बनाएगा। तो वो भी लिख लेना कि वो D two S P three ही बनाएगा, यहाँ पर आप लिख सकते हो D two S P three बनाएगा, डी जीरो सिस्टम भी, ठीक है। अगर अल्काइल ग्रुप होंगे तो वो ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक बना देगा।
तो बच्चे ये समरी है और इसको ऐसे भी याद रख सकते हो अगर थोड़ा सा याद रखने की बात है, हालांकि याद रखने का कुछ भी नहीं है। यहां पर क्या लिखोगे, यहां पर आप कहोगे कि भाई D two S P three, S P three D two, D two S P three, S P three D two, मगर आपको ये भी सीक्वेंस भी ध्यान होनी चाहिए। तो ये समरी है जो अभी तक हमने पढ़ी है। अब बच्चे मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दूंगा और उस एग्जाम्पल से आप क्लियर हो जाओगे, है ना। यहां से आराम से क्वेश्चन आपका बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक की बस वो एग्जाम्पल ध्यान रख लेना और ऑक्टाहेड्रल का सारा मटेरियल आपको बता दिया गया है। आप कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, चलिए एग्जाम्पल देखते हैं बच्चे, है ना। कुछ एग्जाम्पल हम समझेंगे कि क्या क्या चीजें थी हमारे पास जो हमने अभी तक पढ़ा है, उन्हीं के कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। पहला एग्जाम्पल लेट सपोज हमने लिया T I H two O six two positive, ये एग्जाम्पल लिया। हमें करना क्या है, हमें हर कॉम्प्लेक्स में मेटल के अराउंड क्या हाइब्रिडाइजेशन है, मेटल के अराउंड ज्योमेट्री क्या है, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है या आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स हो गया, अभी तक हमने वही पढ़ा है, तो वो बात हम करेंगे। देन आपने लिया क्या, F E H two O six two positive, ये आपने ले लिया, ठीक है, F E H two six two positive आपने ले लिया। देन यहां पर आप लेते हो, इधर हम लेते हैं chromium H two O six three positive, two positive कर लेते हैं। एंड देन एक हम ले रहे हैं क्या, क्रोमियम साइनाइड सिक्स थ्री नेगेटिव यहां पर ले लेते हैं। एक एग्जांपल बच्चा हम लेते हैं क्या, एक एग्जांपल हम लेते हैं कि कोबाल्ट हो गया, एफ सिक्स हो गया और लेट सपोज फोर नेगेटिव यहां पर हमने ले लिया। और एक एग्जांपल बच्चे हमने ले लिया ओस्मियम एफ सिक्स थ्री नेगेटिव, ये एग्जाम्पल हमने लिया। ये कुछ एग्जाम्पल हमने लिए हैं, इनको एक बार हम समझने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर अगर आप देख रहे हो कि क्या हाइब्रिडाइजेशन होगी, पर्टिकुलरली एक एक चीज को आपको देखना है, तो इधर देखो भाई टीआई है, टीआई प्लस टू, सर अब ये प्लस टू में कितने इलेक्ट्रॉन लेकर बैठेगा, ये ऑलरेडी बच्चे आप देख चुके हो, है ना, पीछे जब हम अभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख रहे थे, स्कूल टीचर डी टू होता है, प्लस टू है, है ना, स्कूल टीचर डी वन होता है, डी टू है, तो ये प्लस टू में रहेगा, डी टू एस टू होता है, दो इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे तो क्या रहेगा, डी टू इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगा, डी टू एस टू से डी टू बन जाएगा। तो अब यहां पर कभी भी आप नहीं कहोगे कोई हाई स्पिन या लो स्पिन, मतलब चाहे स्ट्रॉन्ग लिगेंड हो चाहे वीक हो, हमेशा D two S P three ही बनेगा। मतलब क्या बनेगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनेगा। क्या बनेगा बच्चे, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। यहां पर आ जाओ सर, एफ ई है, एफ ई के साथ क्या है, प्लस टू है, प्लस टू यहां हो गया आपके पास डी सिक्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब इधर आपको लो स्पिन और हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स देखना पड़ेगा, मतलब कि लिगेंड स्ट्रॉन्ग है या वीक ये देखना पड़ेगा। पानी का लिगेंड क्या है, एच टू ओ क्या है बच्चा, कमजोर है, एच टू क्या है, कमजोर है, तो ये वीक फील्ड लिगेंड हो गया। अब D six weak field ligand में क्या रहता है, भाई D6 अगर वीक फील्ड लिगेंड की बात करें, यहां पर आप देख सकते हो D6 weak field ligand sp3d2, तो ये क्या हो जाएगा बच्चे आपका sp3d2, मतलब कि आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। आइए इधर देख लेते हैं, क्रोमियम प्लस टू हो गया, D4 वीक फील्ड लिगेंड, तो ये भी क्या रहेगा बच्चे, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, यानी कि sp3d2, ठीक है। क्रोमियम CN6, ये क्या है, क्रोमियम के ऊपर कितना चार्ज आएगा, देखो भाई x minus six is equal to minus three, तो यहां पर x की ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट क्रोमियम की कितनी आई, प्लस थ्री आ गई। अब ये D3 बनेगा। अब सर D3 चाहे स्ट्रॉन्ग हो लिगेंड चाहे वीक फील्ड लिगेंड हो, हमेशा इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स ही बनाएगा बच्चे, ये IOC ही यहां पर बनाने लगेगा, यानी कि ये क्या हाइब्रिडाइजेशन देगा, D2sp3 hybridisation देगा, क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन है, दो D तो खाली होंगे ही होंगे। देन उसके बाद आता है कोबाल्ट, यहां पर कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, x minus six is equal to minus four, तो ये हो गया x is equal to plus two, यानी कि कोबाल्ट हो गया बच्चे प्लस टू में, यानी कि सर D7 हो गया, D7 वीक फील्ड लिगेंड, यानी कि कोई पेयरिंग नहीं होगी, वीक फील्ड लिगेंड कह दो कोई पेयरिंग नहीं होगी, इसे आप sp3d2 कहोगे, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स कहोगे। बोलो हाँ या ना। अब बच्चे यहां पर आप देखोगे ओस्मियम OsF6, अब यहां पर देखो ओस्मियम प्लस थ्री में है, आयरन के नीचे रहता है, आयरन के नीचे रहता है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो यहां पर D5 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी, क्या होगा, D5 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी। मगर क्या फ्लोरीन वीक होगा या फिर ये फ्लोरीन स्ट्रॉन्ग होगा, कैसा होगा ये फ्लोरीन, इसके ऊपर हम बात करते हैं। तो बच्चे क्योंकि यहां पर ये हायर सीरीज एटम है, ये क्या है, हायर सीरीज एटम है, एक 5D सीरीज एटम है, तो यहां पर फ्लोरीन स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बिहेव करेगा। अब आप कहोगे सर इधर फ्लोरीन स्ट्रॉन्ग है और इधर वीक है, कैसी बात कर रहे हो? क्योंकि लिगेंड का स्ट्रॉन्ग और वीक होना उसके साथ वो किस मेटल के साथ जुड़ा हुआ है इसके ऊपर भी भली बाती डिपेंड करता है, ये बात याद रखना। यहां पर ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा और इधर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा तो पेयरिंग हो जाएगी, पेयरिंग हो जाएगी तो D2sp3 बनाएगा और इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनाएगा। तो ये हाइब्रिडाइजेशन में यूज करने में आपको बहुत ज्यादा बच्चे हेल्प करेगा, ये कॉन्सेप्ट समझने में कि कैसे लिगेंड्स, लिगेंड्स की क्लासिफिकेशन जो पढ़ी है वो ध्यान रखना, किस मेटल के साथ कैसे काम करता है, मेटल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जरूर ध्यान रखना, फिर आपको इसमें कोई भी नहीं रोक सकता, सच मानो। एक और एग्जांपल देखते हैं, इस एग्जांपल की बात करते हैं। मान लो मेरे पास हो कोबाल्ट हो, H2O हो, 6 हो और प्लस का 3 हो, क्या करोगे आप?
सबसे पहले तो sir cobalt plus three oxidation state, यानी कि ये क्या हो गया, कोबाल्ट प्लस थ्री, पानी का लिगेंड। अरे सर कुछ याद आ रहा है, आपने बताया था कि पर्टिकुलरली याद रखना वाटर का लिगेंड अगर प्लस थ्री में कोबाल्ट के साथ है तो इधर पर्टिकुलर इधर बच्चे ये स्ट्रॉन्ग फिर लिगेंड हो जाएगा। तो इसीलिए हमेशा आज ये बात ध्यान रख लो, कोई भी लिगेंड स्ट्रॉन्ग और कोई भी लिगेंड वीक, ये बात बच्चे तब बताई जा सकती है जब आप मेटल कौन सा है, मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन रखो। अकेले लिगेंड को स्ट्रॉन्ग और वीक बताना वो सिर्फ एक दूसरे से कंपेयर करना है, मगर वो उस कॉम्प्लेक्स में स्ट्रॉन्ग बिहेव करेगा या वीक बिहेव करेगा वो उस कॉम्प्लेक्स के मेटल कौन से सीरीज के हैं उसके ऊपर और मेटल कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में है इसके ऊपर डिपेंड करता है। तो प्लस थ्री में एच टू ओ यहाँ पर क्या बनेगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा। कोबाल्ट प्लस टू होता है आपके पास क्या, डी सेवन, और कोबाल्ट प्लस थ्री हो जाएगा क्या, डी सिक्स। तो यहाँ पर हमारा खेल समाप्त होता है। ये क्या हो गया भाई, डी सिक्स। इस तरीके से स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड क्या करेंगे, पेयरिंग कराएंगे, और ये बच्चे क्या बना लेगा, ये आपके पास बना लेगा क्या, D two S P three खड़ा कर देगा। क्या खड़ा कर देगा, D two S P three inner orbital complex आपके पास यहां से आ जाएगा। तो ये थी हमारे पास valence bond theory in coordination number six, जो कि ऑक्टाहेड्रल में D two S P three, S P three D two, inner orbital, outer orbital complex, इसके क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। डीपीपी में इसके क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, किस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भी बता दिया जाएगा। अब बात करते हैं vbt इन कोऑर्डिनेशन नंबर फोर। तो इस कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में सबसे पहले तो बच्चे कौन कौन सी चीजें पढ़नी है ना, देखो ये चीज ध्यान रखना, इसके अंदर आपको square planar as well as tetrahedral की भी यहाँ पे बातें होगी। तो ध्यान रखना कोऑर्डिनेशन नंबर अगर फोर की बात करें हम तो हमारे पास दो चीजें निकल कर आती हैं। क्या निकल कर आती है बच्चा, दो चीज निकल कर आती है। एक होता है सर टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, जब मान लो मेरे पास क्या हो, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री हो जी, और एक बच्चे हमारे पास क्या हो, स्क्वायर प्लेनर। यहां से हम क्या कहेंगे, स्क्वायर प्लेनर हमारे पास हो, इसको हमने हेडिंग डाली क्या, स्क्वायर प्लेनर। तो आपके पास ये दोनों ज्योमेट्री इधर आपको हेल्प करेंगी, दोनों से क्वेश्चन बन सकते हैं। और जैसे कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में आप देख रहे थे कि D two S P three और S P three D two का ही गेम था, क्वेश्चन में मेजरली यही ढूंढ रहे थे कि D two S P three होगा या S P three D two होगा। इसमें मेजरली जो खेल होगा वो ये होगा कि टेट्राहेड्रल होगा या फिर स्क्वायर प्लेनर होगा, ये इसका मेजर खेल हो जाएगा। तो इधर ध्यान रखना टेट्राहेड्रल में एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है और एक केस, एक दो केस आपको डी थ्री एस के भी मिलेंगे। और इसमें जो हाइब्रिडाइजेशन होती है वो डी एस पी टू की होती है। एक केस आपको एस पी टू डी का भी मैं पढ़ाऊंगा, वो भी आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, वो केस भी आपको बच्चे समझना पड़ेगा। आइए समझते हैं कुछ एग्जाम्पल के साथ कैसे है ना, इसका डायरेक्ट एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत आसान है, बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। आइए देखते हैं ना। और एक चीज सबसे बड़ी बात पता है यहाँ पर क्या क्लियर होगी, जैसे आइसोमेरिज्म में आप ये देख रहे थे कि भाई आ, सर आप पीटी का कोई कॉम्प्लेक्स लिख रहे हो, है ना, प्लेटिनम का कोई कॉम्प्लेक्स लिख रहे हो, तो उसे स्क्वायर प्लेनर क्यों बता रहे थे आप, है ना, ये कैसे डिसाइड किया, ये एक्चुअली vbt से डिसाइड होता है। अब वो चीजें डिसाइड होने का भी टाइम आ गया। लेट सपोज मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, हमारे पास N I C L four two negative, ये एक एग्जांपल है। क्या है, N I C L four two negative ये एग्जांपल है। ये स्क्वायर प्लेनर होगा या टेट्राहेड्रल होगा, तो इसकी oxidation state N I two positive हो गया, है ना। ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर निकालोगे x minus four is equal to, वहां पर कितना है माइनस टू, तो ये वहां जाकर प्लस का फोर बनेगा, तो प्लस का टू आपको देगा, ठीक है। तो ये आपके पास कितना हो गया, डी एट हो गया। लीगेंड कैसा है बच्चे, लीगेंड है आपका क्या, वीक फील्ड लीगेंड है। वीक फील्ड लीगेंड है तो यहां पर आपके पास ये पेयरिंग नहीं करवा सकता, ये इस तरीके से रहेगा डी एट इलेक्ट्रॉन एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। अब बच्चा जैसे वहां पर दो डब्बे खाली चाहिए थे ना, S P three D two या D two S P three, यहां पर एक डब्बा खाली चाहिए होगा एस पी टू डी या D two D S P two, है ना, डी एस पी टू, यहां पर देखो डी एस पी टू, ये देखो डी एस पी टू। और सबसे बड़ी बात ध्यान रखना, यहां पर ये जेड एक्सक्लूजन ज्योमेट्री होती है, इसके बारे में एक और बात ध्यान रख लेना, जेड एक्सक्लूजन ज्योमेट्री होती है। ये कौन सी ज्योमेट्री होती है, जेड एक्सक्लूजन ज्योमेट्री, मतलब यहां पर कोई भी ऑर्बिटल जेड एक्सिस का होता ही नहीं है। डी जो होता है ये केमिकल बॉन्डिंग में भी मैंने आपको बताया होगा, D X square minus Y square होता है, एस होता है, पी एक्स होता है और पी वाई होता है, कोई भी जेड का ऑर्बिटल ही नहीं होता, ठीक है। तो इधर आपको एक बॉक्स खाली चाहिए होता है, ये क्वेश्चन हम देख लेंगे, इसकी भी चिंता नहीं है। ये आपके पास क्या हो गया, ये थ्री डी हो गया, इधर क्या हो गया फोर एस हो गया बच्चे, और यहां पर आपके पास क्या हो गया फोर पी। अब क्योंकि सर ये खाली नहीं था तो यहां पर क्या होगा, ये हाइब्रिडाइजेशन बनेगी। थोड़ा सा सब्र करो, आपको चीजें समझ में आ जाएगी। sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगा और टेट्राहेड्रल ये ज्योमेट्री ऑक्यूपाई करेगा, मतलब निकल के अराउंड जो चार क्लोरीन होंगे वो क्या रहेंगे, वो यहां पर टेट्राहेड्रल एनवायरनमेंट में रहेंगे। लेट सपोज यहां पर क्लोरीन की जगह मेरे पास क्या होता, साइनाइड होता। क्या होता जी, साइनाइड होता, N I C N four two negative. Let suppose बच्चे ये है, NiCN4 2 नेगेटिव, तो इसको कैसे करेंगे? वही बात हो गई सर, यहां पर निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ जल्दी से। निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हम बात करें ये हो जाएगी प्लस टू, यानी कि D eight oxidation state, D eight oxidation state. अब ये डी एट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, मगर लिगेंड क्या है? स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, cyanide strong field ligand, pairing करा सकता है। तो बच्चा ये पेयरिंग करवा के रखेगा, इस तरीके से ये पेयरिंग करवा के रखेगा। अब यहां पर आप कहोगे सर ऑक्टाहेड्रल में क्यों नहीं किया? क्योंकि ऑक्टाहेड्रल में दो डब्बे खाली चाहिए थे, यहां पर एक डब्बा खाली होगा तो इधर काम बन जाएगा आपका। यहां पर हाइब्रिडाइजेशन अब क्या हो जाएगी, three D four S four P. इधर हाइब्रिडाइजेशन आप क्या बताओगे, ये हो गई क्या, D S P two, D S P two. और ज्योमेट्री का नाम क्या होगा, स्क्वायर प्लेनर। ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री क्रिएट करके रहेंगे। कैसी ज्योमेट्री क्रिएट करके रहेंगे बच्चे? स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री क्रिएट करके ये रहेंगे। बोलो हाँ या ना। तो यहां पर अब आइसोमेरिज्म में भी आपको हेल्प मिलेगी। अब जैसे कि एक और एग्जांपल देते हैं, मान लो वो निकल की जगह यहां पर पीटी होता, प्लेटिनम होता। ये एग्जांपल देखो, PtCl4 2 नेगेटिव, ये एग्जांपल होता। तो अब यहां पर भी सर प्लेटिनम भी प्लस टू में डी एट ही होता है, क्या यहां पर क्या ही चेंज आएगा? सेम ही तो बनेगा, सेम नहीं बनेगा बच्चे। क्लोरीन अब क्या बिहेव करने लगेगा, क्योंकि ये हायर डी सीरीज एटम है, नीचे वाले एटम है, तो ये क्या बिहेव करने लगेगा, फाइव डी सीरीज का एटम है, तो इधर chlorine strong field ligand behave करेगा। बच्चा ये सिस्टम क्या बन गया, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। अब कई लोग ये भी सोचेंगे सर अभी पीछे क्लोरीन को वीक फील्ड लिगेंड लिखा है, इधर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, क्योंकि लिगेंड का स्ट्रॉन्ग और वीक होना मेटल के ऊपर भी डिपेंड करता है, ये सच बात है। अब ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड क्या करेंगे, पेयरिंग करेंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, थ्री डी ये हो गया, ये बच्चे आपका फोर एस हो गया, यहाँ पर फोर पी हो गया, इधर क्या हाइब्रिडाइजेशन क्रिएट करोगे, डी एस पी टू। तो याद करो आप स्क्वायर प्लेनर जब आप प्लेटिनम के कोई भी कॉम्प्लेक्स ले रहे थे, है ना, सिस प्लेटिन ट्रांसप्लेटिन हम लेते हैं ना, यहां पर लेते हैं, ये जब कॉम्प्लेक्स होता है P T N H three two C L two, अब ये आइसोमरिज्म क्यों शो करता है? अगर ये टेट्राहेड्रल होता तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर तो शो नहीं करता, मगर ये करता है, ये स्क्वायर प्लेनर होता है। और कैसे होता है, इस वजह से ये स्क्वायर प्लेनर होता है, ये चीज ध्यान रखना। ये सिस और ट्रांस में रह पाता है, ये सिस और ट्रांस में रहने की वजह यही है क्योंकि ये स्क्वायर प्लेनर में रह पाता है। अगर टेट्राहेड्रल होता तो कर ही ना पाता सिस ट्रांस शो। ऊपर से ये चीज भी ध्यान रखना डायामैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिक का, है ना, ये आपका क्या हो गया डायामैग्नेटिक, और पीछे वाले भी आपको ध्यान रखने हैं, अगर कोई सारे पेयर हैं तो वो डायामैग्नेटिक, अदरवाइज वो क्या है पैरामैग्नेटिक है।
और एग्जांपल देखते हैं। लेट सपोज एक एग्जांपल बच्चे है ना, पोटेशियम परमैंगनेट का देखते हैं, के एम एन ओ फोर है ना, के एम एन ओ फोर हम देखते हैं। यहाँ पर आपके पास लेट सपोज ये एक एग्जांपल है, ये सुना होगा आपने के एम एन ओ फोर, बहुत ही तगड़ा इसका कलर होता है। चलो इसको जो कलर होता है उसी कलर से इसको लिख देते हैं, पर्पल कलर होता है एक्चुअली इसका, तो इसको वैसे ही लिखते हैं के एम एन ओ फोर है ना, ऐसा ही होता है ये, है ना। अगर आपके कभी शूज वगैरह पे गिरा हो तो आपके शूज वगैरह खराब हुए होंगे, मेरा जरूर हुआ है भाई इससे एक शूज। इसको M N O four negative लेकर आए हो, है ना, इसकी हाइब्रिडाइजेशन समझते हैं बच्चे। यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, एक ऑक्सीजन माइनस टू का चार्ज शो करता है, तो यहाँ पर आप क्या कहोगे, x minus eight is equal to minus one, x is equal to plus seven. मतलब कि मैंगनीज, जब आप डी ब्लॉक देखते हो तो manganese higher oxidation state show कर सकते हैं, that is plus seven. Plus seven में ये क्या रहेगा बच्चे, डी जीरो रहेगा, क्योंकि मैंगनीज की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, डी फाइव एस टू। आप उससे साथ के साथ इलेक्ट्रॉन ले जा रहे हो, तो अब वो क्या बनेगा, वो डी जीरो बनेगा, और डी जीरो में वो क्या बनाएगा, इस तरीके से वो एक दो तीन चार खाली, थ्री डी पूरा खाली, यहां पर एस और यहां पर क्या three S, three, three D, four S और फोर पी। अब क्योंकि ये खाली है तो बच्चे यहां से जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लेकर आएगी, जो हाइब्रिडाइजेशन निकल कर आएगी, वो क्या आएगी, वो ये निकल कर आएगी, that is D three S, D three S electronic configuration निकल कर आएगी। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं, हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन क्या निकल के आएगी, डी थ्री एस निकल के आएगी। और ज्योमेट्री का नाम क्या हो जाएगा बच्चे, टेट्राहेड्रल। तो इसको ध्यान रखना, इसे टेट्राहेड्रल हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे, टेट्राहेड्रल बोलते हैं। ये चीज आप ध्यान रखना। एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे कि ये दो एग्जाम्पल एक साथ ही देख लो, को, कॉपर के साथ अगर C L four two negative है और बच्चे एक बार मैंने ले लिया कॉपर के साथ C N four two negative, ये एग्जाम्पल मान लो मैंने ले लिया, ठीक है। ये दो एग्जाम्पल हम समझते हैं कि इनमें क्या खास बातें हैं, आइए देखते हैं। यहां पर तो कॉपर टू पॉजिटिव है, वहां पर भी कॉपर टू पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या बनेगी, डी नाइन बनेगी। कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, डी टेन एस वन होती है। दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, एक एस से जाएगा, दो, एक इलेक्ट्रॉन कहां से जाएगा, जैसे क्रोमियम की डी फाइव एस वन होती है, ऐसे ही कॉपर की भी डी टेन एस वन होती है। तो इसे क्या बोल सकते हैं, प्लस टू में डी नाइन बोल सकते हैं। अब ये क्या है, क्लोरीन है, इसे क्या लिखोगे, क्लोरीन लिखोगे भाई, लिगेंड सही कर लो, दिस इज क्लोरीन, है ना।
C U C L four, ये इस तरीके से है। अब ये क्योंकि डी नाइन है तो यहां पर वीक फील्ड लिगेंड का कॉन्सेप्ट है, वीक फील्ड लिगेंड है तो कुछ नहीं हो सकता, यहां पर ये पेयरिंग नहीं होगी। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, और यहां पर हाइब्रिडाइजेशन जो शो होगी वो क्या होगी, वो ये हाइब्रिडाइजेशन शो होगी एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, और ज्योमेट्री क्या होगी सर, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी। मगर बच्चे एक मजे की बात ये है, ये चीजें समझना, यहां पर ये क्या होगा, डी नाइन ही होगा, अगेन डी नाइन होगा, है ना, डी नाइन होगा, मगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। मगर सर पेयरिंग करवा के आप कर क्या लोगे, कर तो कुछ नहीं सकते। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, पेयरिंग होगी ही कैसे, ये नौ तो ऐसे ऑलरेडी ऐसे ही भरे जाएंगे, फिर इसको आप क्या बताने वाले हो सर, आइए समझते हैं। देखो यहां पर ये पाया गया, जब ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड था तो ये पाया गया कि स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है। एक्सपेरिमेंटल स्टडी से ये पाया गया कि ये स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स हो गया है ना। ये डी नाइन था, ये थ्री डी हो गया, फील्ड था, फोर एस था, फोर पी था, फोर डी था, ये स्क्वायर प्लेनर हो चुका है। मगर अगर हम बात करें कि ये स्क्वायर प्लेनर अगर हुआ है तो यहां पर पर्टिकुलरली कैसे हुआ होगा ये स्क्वायर प्लेनर, क्योंकि पेयरिंग तो हुई नहीं और ना ही यहां पर ट्रांसफेरेंस जैसा कॉन्सेप्ट लगता है क्योंकि ये इजीली ऑक्सीडाइज नहीं होते। तो यहां पर क्या लगता है, तो एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था हगिन। क्या साइंटिस्ट का नाम था, H U G I I N, है ना, ये नाम था, हगिन नाम था इनका। इन्होंने सजेस्ट किया कि स्क्वायर प्लेनर ये बनती है, और कैसे बनती है, ये बनती है एस पी टू डी से। किससे बनती है भाई, इन्होंने सजेस्ट किया S P two D hybridisation, S P two. इसीलिए मैंने जब आपको स्क्वायर प्लेनर बताया था वहां पर ये लिखा था, तो ये आपका क्या हो जाएगा, स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा बच्चे, क्या हो जाएगा, स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा। ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। एक छोटा सा गेट का क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा जो गेट में आया था, ये ध्यान रखना। और एक और कॉम्प्लेक्स भी था, कॉपर एन एच थ्री फोर, ये लिख लो, टू पॉजिटिव। अब यहां पर एन एच थ्री कैसा बिहेव करता है, टेट्राहेड्रल में N H three plus two में भी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बिहेव करता है, तो इसका भी बच्चा क्या ही होगा, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स ही होगा, ये ध्यान रखना। एक गेट का क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, मान लो मेरे पास ये दो कॉम्प्लेक्स है, ये गेट में आया हुआ है, एक है कॉपर एन एच थ्री का फोर और यहां पर सी एल ओ फोर दे दिया, क्या दे दिया, क्लोरेट आपको सी एल ओ फोर दे दिया, और यहां पर आपको दे दिया कॉपर एन एच थ्री का फोर और सी एल ओ फोर कितने दे दिए, टू सी एल ओ फोर दे दिए।
क्या इन दोनों की ज्योमेट्री होगी? इस टाइप का अगर क्वेश्चन बनता है तो बच्चे आप क्या बताने वाले हो, जरा मुझे बता सकते हो कि इन दोनों का, ये गेट का क्वेश्चन है भाई, डाल लेना यहाँ पर हेडिंग, इन दोनों का क्या ज्योमेट्री होगी। तो सर इसको थोड़ा सा समझते हैं। ये क्या होगा, ये ClO4 नेगेटिव, इसको कैसे समझते हैं, ClO4 नेगेटिव, एक नेगेटिव है तो कॉम्प्लेक्स को क्या देकर जाएगा, एक पॉजिटिव। कॉपर NH3 का 4 है और प्लस दे गया, तो यानी कि कॉपर प्लस तो भाई D10 होगा, और D10 अगर आपके पास है तो यहां पर सारी खेल खत्म हो जाते हैं। अगर बच्चे D10 है, ये D10 यहां पर है आपके पास, तो इधर आपको ध्यान रखना है कि ये स्क्वायर प्लेनर बना ही नहीं सकता, ये टेट्राहेड्रल ही बनाएगा, ठीक है, sp3 हो जाएगा और ये क्या बनाएगा, टेट्राहेड्रल ही बनाएगा। मगर यहां पर क्या बनेगा, अब क्लोर, ये दो निकलेंगे, दो निकलेंगे तो इसके ऊपर क्या चार्ज देके जाएंगे, कोपर, कोपर के साथ आपके पास क्या हो जाएगा, CuNH3 का 4 और 2 पॉजिटिव, यहां पर 2ClO4 नेगेटिव निकल गया, ठीक है, 2ClO4 नेगेटिव वहां पर बच्चे निकल गया। अब कॉपर प्लस टू, वही वही सेम, अगर हम वो नहीं पढ़ते तो ये नहीं हो पाता बच्चे, ये ध्यान रखना, यहां पर कॉपर प्लस टू जब होता है ना तो ये स्ट्रॉन्ग D9 हो गया और यहां पर लिगेंड क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो गया। तो वही प्रीवियस कॉन्सेप्ट लगेगा कि D9 में अगर कोऑर्डिनेशन नंबर 4 की बातें हो रही है तो वहां पर डीएस ट्रांसफेरेंस नहीं होता, मगर हाँ टेट्राहेड्रल नहीं आ पाता, sp2d हाइब्रिडाइजेशन इसकी आएगी, पीछे जाके देखो और स्क्वायर प्लेनर आप बच्चे बताओगे। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में आ सकते हैं। बोलो हाँ या ना, ये चीज आपको समझ में आई या नहीं आई, कोई भी डाउट, कोई दिक्कत, कोई समस्या कर लोगे इतना। यहां पर vbt खत्म होती है। इससे पहले एक और चीज मैं आपको पढ़ा देता हूं, दैट इज, uh, एक और चीज मैं आपको पढ़ाता हूं कि कन्वर्टेड D10 सिस्टम क्या होता है। हेडिंग डालो बच्चे, कन्वर्टेड D10 सिस्टम, मतलब कि वो D10 था नहीं मगर वो बच्चा क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया। D10 सिस्टम कन्वर्ट कैसे होता है, आइए समझते हैं। ठीक है, देखो जैसे कि यहां पर भी ये D10 सिस्टम कैसे हुआ होगा, अगर आप कॉपर, कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो वो क्या होती है, वो होती है आपके पास D10S1 होती है, और कॉपर प्लस वन कितनी होगी, वो हो जाएगी D10। ठीक है, तो इसी वजह से यहाँ पर D10 हमने लिख दिया था। अब यहाँ पर D10 कैसे होगा, आइए समझते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, हमारे पास क्या है, NiCO4, बहुत बढ़िया चीज आप यहां से समझोगे। NiCO4 निकल है, निकल के साथ साथ साइनाइड भी था, साइनाइड स्ट्रोंग था, निकल था, यहां पर निकल है और कोबाल्ट, ये कार्बन मोनोक्साइड भी, कार्बन मोनोक्साइड भी क्या है, स्ट्रोंग है, तो कहीं सेम ही चीज तो नहीं है, वो तो स्क्वायर प्लेनर था, ये क्या है सर, इसके बारे में बात करते हैं, आइए समझते हैं। देखो बच्चे, प्यारे बच्चे, आइए समझते हैं। यहां पर Ni क्या है, जीरो है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है, क्योंकि CO carbon मोनोक्साइड कोई चार्ज नहीं रखता, तो Ni की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, जीरो है। कितना, क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगी, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगी D8s2। तो बच्चा ये D8s2 ना कन्वर्टेड D10 बन जाता है, क्या बन जाता है, D10 बन जाता है। और यहां पर इस तरीके से जब आपका स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड रहेगा तो ये आपका क्या बन जाएगा, D10 बन जाएगा। और D10 एक बार ये बन गया तो इसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है प्यारे बच्चे, ये क्या रहेगा, 3D रहेगा, 4s रहेगा और 4p रहेगा। तो ये क्या हाइब्रिडाइजेशन शो करेगा, ये sp3 hybridisation शो करेगा और टेट्राहेड्रल ही रहेगा। बोलो हाँ या ना। इसे बोला जाता है कन्वर्टेड D10। ये पता नहीं कितने एग्जाम में इसके बारे में क्वेश्चन है, बहुत सारे, अनेक, गेट, सेट है ना, IIT JAM, NET, इन सब एग्जाम में ये क्वेश्चन आए हुए हैं कि इसका ये पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक है। तो दिख रहा होगा D8S2 converted D10 system के नाम से बुक में पढ़ा जाता है और ये डायामैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पर आप लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो और आई होप आप नोट्स बनाते वक्त सारी बातें लिख रहे होंगे, है ना। जैसे एक और इसको बना सकते हैं हम एक और तरीके से कि भाई Fe कोबाल्ट हो गया, CO हो गया, 4 हो गया, नेगेटिव हो गया, ठीक है। यहां पर Fe हो गया, CO हो गया, 4 हो गया, नेगेटिव हो गया, 2 नेगेटिव हो गया। तो अब यहां पर आप देखो Fe2 नेगेटिव भी क्या होंगे, Fe, Fe की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है D6S2, तो Fe2 नेगेटिव की मतलब इसने दो इलेक्ट्रॉन ले लिए तो ये क्या हो जाएगा D8S2, तो पर्टिकुलरली ये भी D10 बना लेगा बच्चे। ये क्या हो जाएगा sir, D cobalt, cobalt negative कितना हुआ, कोबाल्ट नेगेटिव, कोबाल्ट की electronic configuration D7S2, cobalt negative, cobalt की पर्टिकुलर सिर्फ कोबाल्ट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है D7S2, कोबाल्ट नेगेटिव की हो जाएगी D8S2, ये कन्वर्टेड D10 बन जाते हैं, D10S0 कह दो या सिर्फ D10 कह दो, और दोनों ही क्या शो करेंगे, टेट्राहेड्रल शो करेंगे, ये चीज ध्यान रखना। तो जस्ट vbt में इतने ही है, मगर यहां से क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं, बहुत सारी चीजें यहां से बन सकती है। क्वेश्चन देखते हैं, है ना, पीवाईक्यू में जो आए हुए हैं। हालांकि अभी एग्जाम्पल करते करते ही हमने 3-4 पीवाईक्यू तो डन कर लिए हैं। गेट का देखा, यहां से पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक के कॉम्बिनेशन बहुत बार पूछे गए हैं। अब हम पर्टिकुलरली क्वेश्चन ही देख लेते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन है जैम 2020 में आया हुआ है, जैम 2020 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़ो, The d orbitals involved in the hybridization. Question क्या कह रहा है बच्चे? The d orbitals involved in the hybridization to form square planar, square planar and trigonal bipyramidal geometry. अच्छा, कौन से डी ऑर्बिटल होते हैं? तो सर स्क्वायर प्लेनर की हाइब्रिडाइजेशन अगर हम बात करें, स्क्वायर प्लेनर की हाइब्रिडाइजेशन क्या है? इसकी हाइब्रिडाइजेशन पर्टिकुलरली हमने अभी अभी देखी dsp2, और वहां पे कहा कि ये जेड एक्सक्लूजन ज्योमेट्री होती है, मतलब डी जेड स्क्वायर का तो नाम ही मत ले देना। ये डी पर्टिकुलरली कौन सा होता है? D x square minus Y square होता है। टीबीपी की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है ये तो कहीं ना कहीं सर आप बता ही चुके हो जब आप केमिकल बॉन्डिंग पढ़ा रहे थे कि भाई स्टेरिक नंबर फाइव में sp3d आता है, डी अगर डी जेड स्क्वायर हुआ तो आपका टीबीपी बनेगा, डी अगर d x square minus y square हुआ तो स्क्वायर पिरामिडल बनेगा। तो बच्चे यहाँ पर क्या होता है, डी जेड स्क्वायर होता है। तो क्या आंसर आ जाएगा, d x square minus y square and d z square, यानी कि C option will be the right answer. C option क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहां से हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, अच्छा ठीक है, PtCN4 2 नेगेटिव आपको दे दिया, NiCl4 2 नेगेटिव आपको दे दिया, रिस्पेक्टिवली बताना है क्या ये डायामैग्नेटिक है या पैरामैग्नेटिक। तो ले लो इधर क्या क्या भाई आपके पास, PtCN4 and NiCl4 2 नेगेटिव, तो इन दोनों को यहां पर ले लिया हमने। एक बार हमने लिया PtCN4 2 नेगेटिव और एक बार हमने ले लिया क्या, NiCl4 2 नेगेटिव। आंसर करोगे भाई, है ना, आप कर दोगे, आपसे बहुत उम्मीदें हैं, है ना, बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं भाई, आप कर सकते हो, है ना। कई लोगों के तो नाम मुझे याद ही हो गए हैं जो रेगुलरली पढ़ रहे हैं, रेगुलरली कमेंट्स कर रहे हैं, उनको लेक्चर कैसे लग रहे हैं, या फिर कोई भी डाउट वगैरह कि सर ये पढ़ाओ वो पढ़ाओ, ये वाला भी पढ़ाओ वो भी पढ़ा दो, भाई सब पढ़ा देंगे, है ना। ऐसा नहीं है, ऐसा मत समझना कि मैं आपके कमेंट्स नहीं देखता, ऐसे मत सोचना कि देख नहीं रहा है कि हम क्या लिख रहे हैं, कि हमें क्या क्या पढ़ना है, सब है ना। कोऑर्डिनेशन भी आपने लिखा था, कोऑर्डिनेशन पढ़ाओ, कोऑर्डिनेशन भी हम पढ़ा रहे हैं, तो आपकी चीज़ें देखी जा रही हैं, है ना। बहुत से स्टूडेंट्स के मुझे नाम भी याद हो गए हैं, तो उन सब स्टूडेंट्स से मुझे को उम्मीद है कि ये क्वेश्चन वो कर दें, प्लीज प्लीज प्लीज। यहाँ पर सर क्या है, PT प्लस टू है, साइनाइड है, साइनाइड आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है भाई। मगर सर PT प्लस टू तो खुद अगर कोई भी लिगेंड होता स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड ही होता, D8 है ये, तो यहाँ पर ये क्या रहेंगे, पेयर्ड रहेंगे सर, क्या रहेंगे, पेयर्ड, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और यहाँ पर इन, इनकी हाइब्रिडाइजेशन थोड़ा सा इधर ले लो, उसके एरिया में घुस गए हो आप, पेयर्ड कर दो इनको, ठीक है।
क्या बनेगा, डी एस पी टू। तो यानी कि कुल मिला के डायामैग्नेटिक हो गया है ना, इतना ही पूछा तो क्यों हम सिरदर्दी लें, ये डायामैग्नेटिक हमसे हो गया है, ठीक है, पेयर्ड हो गया है। मगर यहां पर अगर बात करें एन आई प्लस टू है, ये भी डी एट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। अब देखो ये आप निकालने में सक्षम होंगे, इसीलिए मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूं कि ये डी एट डी नाइन कैसे निकाल रहे थे हम, ठीक है। तो ये आपका डी एट है, जाकर एक बार वो रिवाइज कर लेना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, यहाँ पर एस और यहाँ पर पी, तो ये पेयरिंग नहीं होगी, एस पी थ्री यहाँ पर बनेगा और इसको क्या बोल दिया जाएगा सर, पैरा बोल दिया जाएगा, मतलब पैरामैग्नेटिक। तो पर्टिकुलरली प्लेटिनम वाले क्या है, डायामैग्नेटिक है और दूसरा पैरामैग्नेटिक। आंसर क्या आ जाएगा, डाया एंड पैरा। ये आपका क्या हो गया, डाया हो गया, ये आपका क्या हो गया, पैरा हो गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, D option will be the right answer, dia paramagnetic. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कहा है बच्चे, given that the expected spin only magnetic moment, मतलब कि सिर्फ स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट, अभी आप पढ़ोगे जब हम मैग्नेटिज्म के बारे में थोड़ी बातें करेंगे वहां पर हम देखेंगे कि स्पिन ओनली होता है और एक ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन वाला होता है। तो ये just spin only magnetic moment है। ये कहा जा रहा है कि ये एक कॉम्प्लेक्स आपको गिवन है, उसके लिए इतना है 2.83 the total number of unpaired electrons. तो बच्चे देखो यहां पर एक तो तरीका ये होता है कि जब आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन गिवन हो, है ना, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन गिवन हो उसका मैग्नेटिक मोमेंट पूछा हो, या फिर मैग्नेटिक मोमेंट गिवन हो उसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पूछा हो। पहली बात तो ये है आपका फॉर्मूला ये वाला n into n plus two. देखो भाई यहां पर जब भी आप कभी n is equal to one रखोगे, है ना, तो ये कितना बनेगा, म्यू स्पिन ओनली बच्चे आपका बनेगा लगभग one into one plus two that is root three, और ये लगभग होता है वन पॉइंट सेवन थ्री के आसपास। कैसे समझा करो इसे भाई, रूट फोर कितना होता है, टू होता है, तो रूट थ्री कितना होगा, टू से थोड़ा सा कम होगा। अगर मान लो मेरा n is equal to two होता तो यहां पर मैं क्या लेता, म्यू स्पिन ओनली। ये तब है जब मेरे को कॉम्प्लेक्स की परवाह ही नहीं है, है ना, हालांकि कॉम्प्लेक्स गिवन है उससे भी हम कर लेंगे इसको, या फिर हम इसको ऐसे करें, अगर n is equal to two है तो हम यहां पर क्या करेंगे, टू इंटू टू प्लस टू कर देंगे, यानी कि ये कितना आया, रूट एट आया। बच्चे रूट नाइन कितना होता है, रूट नाइन होता है थ्री, तो रूट एट उससे थोड़ा सा कम होगा, ये लगभग टू पॉइंट एट थ्री के आसपास ही आता है। तो इसका आंसर सीधा सा आना था, सीधा सा आंसर आना था कि दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहां पर होंगे। अदरवाइज ये कॉम्प्लेक्स कैसे समझना है, आइए देखते हैं। ये कॉम्प्लेक्स देखो, यहां पर आपके पास अगर एन एच थ्री होता है एक, और एक होता है एन एच फोर, जब हम लगा देते हैं तो पॉजिटिव चार्ज लगा देते हैं, हालांकि है ना, जब आपके पास नाइट्रोजन के ऊपर चार बॉन्ड बना रहे हो तो पॉजिटिव चार्ज लगाते हैं। ऐसे ही यहां पर अगर ये ई टी थ्री होता तो इस तरीके से रहता, है ना, ये इस तरीके से रहता, कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं रहता। मगर यहां पर चार ई टी है, यानी कि एक पॉजिटिव चार्ज होगा। तो ये दो पॉजिटिव चार्ज रख के निकलेगा, तो इसको कितना दे के निकलेगा, दो नेगेटिव चार्ज दे के निकलेगा, यानी कि आपके पास NiCl4 2 नेगेटिव आपका क्या बना, कंपाउंड बना। ये NiCl4 2 नेगेटिव के बारे में आपको पढ़ना था। अब इसके लिए तो बच्चे आप बहुत आसानी से कर सकते हो सर, ये तो आपके बाएं हाथ का खेल है। NiCl4 यहां पर अगर हम करते हैं 2 नेगेटिव, अब बच्चे ये क्या है, निकल है सर, निकल के पास 2 पॉजिटिव है, क्लोरीन यहां पर वीक फील्ड लिगेंड या फिर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, कैसा बिहेव कर रहा है बच्चे ये, ये आपका वीक फील्ड लिगेंड है, this is weak field ligand. तो यहां पर कोई भी पेयरिंग नहीं होगी, नो पेयरिंग आपको यहां पर लिखनी पड़ेगी भाई कि सर यहां पर ना कोई पेयरिंग नहीं है, तो आप क्या करो, डी एट सिस्टम को किस तरीके से लिखेंगे, ये रहे इस तरीके से आप लिखोगे 1 2 3 4 5 6 7 और 8, और ये इस तरीके से sp3 आपको दे देगा, ठीक है। ये three D four S and four P, S P three आपको ये कंबाइन होके देता ही है। तो यहां पर बच्चे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आ गए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ गए, तो हमारा काम बहुत सिंपल सा हो गया। अगर सीधा कॉम्प्लेक्स से जाना था तो n is equal to two, otherwise जब भी आपको अगर मैग्नेटिक मोमेंट बच्चे मेंशन है ना तो इतनी बड़ी समस्या है ही नहीं। अगर मैग्नेटिक मोमेंट बच्चे मेंशन होता है तो इतनी बड़ी समस्या होती ही नहीं है, आप इजीली इजीली देख सकते हो। यहाँ पर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, आठ डी एट सिस्टम आपने भरे तो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ऐसे आ गए। अगर मैग्नेटिक मोमेंट पे देखना था तो इस तरीके से आपको लॉजिक लगाना था कि वन आएगा तो लगभग 1.73 होता है, टू अनपेयर्ड होते हैं तो लगभग 2.83 होता है, ऐसी थ्री का भी देख सकते हो, ठीक है। तो एक सिंपल सा जस्ट क्वेश्चन था, जैम 2015 में आया हुआ था। आइए नेक्स्ट टॉपिक पे हम अब चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक का नाम है हमारे पास क्या, crystal field theory. बच्चे ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब कि हर बार इसके रिगार्डिंग आसपास कहीं ना कहीं आपको एक क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। coordination chemistry से क्वेश्चन आते ही आते हैं और मैक्सिमम चांस होते हैं vbt, vbt और cft, इन दोनों से, इन दोनों से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आने की चांसेस होते हैं। और इस पूरी पूरी उम्मीद है कि इस lecture से आपको एक आधे क्वेश्चन तो बनेंगे ही बनेंगे, दो भी आएंगे, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकते हैं, और आप इजीली कर लोगे अगर आप आराम से सारी बातें समझते हैं, सारी बातें सुनते हैं तो। अब देखो crystal field theory हो सकता है आप लोगों को इससे डर लगता हो या फिर इसको समझ में नहीं आती हो, बाकी बहुत मजेदार चीज है। तो हम एकदम सारे पॉइंट्स शुरू से एक बार देख लेते हैं, पहले कुछ बातें कर लेते हैं कि थ्योरी ने क्या कहा, क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं और आ, समझा कैसे जाएगा, वो सारी बातें करेंगे। तो कुछ देर आपको आराम से बैठकर एक नई टॉपिक, ऐसा समझो कि आप नई टॉपिक सीखने जा रहे हो, तो आराम से शांति से बैठकर सुने। देखो ये theory completely ion ion interaction के बेस ऊपर है। किसके ऊपर बेस्ड है? Ion ion interaction.
ठीक है, आयन आयन इंटरेक्शन के ऊपर ये बेस्ड है। सबसे पहले कुछ पॉइंट्स यहां पर लिख देते हैं, है ना, कुछ पॉइंट्स यहां पर लिख देते हैं, पॉइंट्स टू बी नोटेड। ठीक है भाई, कुछ खास पॉइंट जो आपको ध्यान रखने चाहिए, आइए समझते हैं वो क्या खास पॉइंट है। पहला पॉइंट तो सर ये कि इस थ्योरी ने ना मेटल और लिगेंड को एक पॉइंट चार्जेस कंसीडर किया, कहा कि भाई मेटल और लिगेंड एक चार्ज है, मेटल को पॉजिटिव चार्ज कंसीडर किया था इन्होंने और लिगेंड को नेगेटिव चार्ज कंसीडर किया था। और यह भी कहा कि इन केस अगर लिगेंड नेगेटिव चार्ज नहीं है, न्यूट्रल है, तो लिगेंड के अंदर एक डाइपोल जनरेट होगा जो मेटल के पॉजिटिव चार्ज से इंटरेक्ट कर रहा होगा। तो यहां पर पहला जो पॉइंट आता है बच्चे वो ये आता है, metal and ligands are considered as point charges। ठीक है, पॉइंट चार्जेस कंसीडर किए, यानी कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये theory completely ion ion interaction के बेस पे चलती है। दूसरा पॉइंट इन्होंने कहा कि भाई मेटल स्टेशनरी होगा, लिगेंड्स आएंगे उसकी तरफ, मेटल क्या होगा, स्टेशनरी होगा और ligands will approach towards the metal. तो यहां पर आप दूसरा पॉइंट लिखेंगे, मेटल्स आर स्टेशनरी, मेटल्स तो सर अपनी जगह पे ही है, लिगेंड्स आ रहे हैं उसके पास, metals are stationary, ligands approach towards them. ठीक है, और तीसरा पॉइंट यही है कि वो एक आयन आयन इंटरेक्शन के बेस्ड ही होती है, कि यहां पर एक आयन आयन इंटरेक्शन बेस्ड होती है। अब यहां पर इतनी से भी सारी बातें समझ में नहीं आएगी, अंदर हमें चलना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लेट सपोज एक ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स को पढ़ने चलते हैं। किसको पढ़ने चलेंगे भाई हम? ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स को पढ़ने चलेंगे। तो बच्चे हेडिंग जो डालेंगे, यहां से हमारी कहानी शुरू होती है, फॉर्मेशन ऑफ ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स। कैसे ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स बना होगा वो आइए समझते हैं, देखते हैं। फॉर्मेशन ऑफ ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस मतलब मेटल है, मेटल के अराउंड लिगेंड आ रहे हैं और एक ऑक्टाहेड्रल एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं। ठीक है, तो यहां पर बताया गया कि भाई मेटल स्टेशनरी होता है, एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड में कंसीडर किया जाता है, बैठा होता है और लिगेंड्स उसकी तरफ आ रहे होते हैं। कितने लिगेंड्स आएंगे? छह लिगेंड्स आएंगे। और कहां से आएंगे? एक्सियली आते हैं। आइए समझते हैं, फेस की तरफ से आते हैं। पहले यहां पर एक क्यूब कंसीडर करो, है ना, यहां पर एक प्यारा सा क्यूब बनाओ। ये आपने क्या बना लिया भाई? क्यूब हमने बनाया है। ठीक है जी, हमने कहा कि भाई मेटल है, यहां पर मेटल विराजमान है, ठीक है, मेटल यहां पर विराजमान है। अपने आप को एक कमरे में, ये कमरा क्या है, एक क्यूब है, मैं हूं मेटल, तो मुझे छह लोग अप्रोच करेंगे, छह लिगेंड्स अप्रोच करेंगे, कहां से, सिक्स फेसेस से, एक सामने से आएगा, एक इधर से, एक इधर से, एक नीचे से, एक ऊपर से और एक पीछे से आएगा। ऐसे सिक्स फेस है, है ना, हम एक क्यूब में हैं, हम एक क्यूब में हैं और हमारे छह फेस हैं, सामने, पीछे, इधर, इधर, ऊपर, नीचे, कितने फेस हैं, सिक्स फेस है। तो छह लिगेंड्स आएंगे, सिक्स लिगेंड्स आएंगे। यहां पर एक इधर से आ रहा है, एक इधर से आ रहा है, एक इधर से आ रहा है और एक यहां से आ रहा है। अब एक नीचे से आएगा, ठीक है, और एक आपको और दिखाना पड़ेगा जो पीछे से आ रहा होगा, ठीक है। तो यानी कि अपने आप को एक क्यूब में समझा करो, अपने आप को क्यूब में समझो और इस तरीके से लिगेंड्स अप्रोच कर रहे हैं। तो यहां पर इन्होंने क्या बताया, इन्होंने बताया कि भाई मेटल जो था, metal present in, metal is stationary, ठीक है, मेटल स्टेशनरी था, वो अपनी जगह पे बैठा था और लिगेंड्स, लिगेंड्स उसकी तरफ आए from six faces and ligands approach from six faces, छह फेसेस से वो आए, अप्रोच फ्रॉम सिक्स फेसेस, छह फेसेस से वो आए भाई, ठीक है। अब देखो भाई, मैं हूं मान लो मेटल, मैं मेटल हूं, लिगेंड्स जब आ रहे हैं तो वो, ये मेरा एक एक्सिस है, मान लो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, कुछ भी कंसीडर कर लो, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस, ठीक है। इस तरीके से हमने कंसीडर किया एक्स वाई जेड, ठीक है। तो यहां पर जब लिगेंड्स फेस से आ रहे हैं तो मेरे एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे या नॉन एक्सियल से, किसके साथ इंटरेक्शन करेंगे लिगेंड, क्योंकि लिगेंड यहां पर फेस से आ रहे हैं, सामने से आ रहे हैं, तो एक्सिस वाली लोब से आ रहे हैं, है ना। जो एक्सियल ऑर्बिटल है मेटल के, उनसे ज्यादा इंटरेक्शन होगी। लिगेंड्स मिलने आ रहे हैं मेटल के ऑर्बिटल से, तो किससे ज्यादा मिलने आएंगे, क्योंकि वो सर फेस से आ रहे हैं, तो यहां पर ऑक्टाहेड्रल के केस में तो ligands will interact with axial orbitals more, और यही, यही इंटरेक्शन अंतर बन जाता है कि मेटल्स की ऑर्बिटल्स, जो मेटल्स के ऑर्बिटल्स होते हैं उनके एनर्जी के स्प्लिट होने का। जब लिगेंड्स आते हैं तो मेटल्स के जो ऑर्बिटल की एनर्जी होती है वो स्प्लिट होने लगती है। वो बहुत मजेदार कहानी है, थोड़ा सा सब्र रखो, समझते हुए चलेंगे। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, ligands will interact with metal axial orbital more, या फिर यू लिख लो ligands will interact more with, more with metal in axial orbital. और एक्सियल में कौन कौन आएंगे भाई, एक्सियल में सर आपके पास आएंगे, एक आएगा d x square minus y square, और एक आएगा क्या, डी जेड स्क्वायर। तो हमारी बात सिंपल सी है भाई, ऑक्टाहेड्रल कैसे बना होगा, मेटल बैठा है, एक क्यूब समझो, अपने आप को मेटल समझो, आप कमरे के बीच में बैठे हो, लिगेंड छह तरफ से आ रहे हैं, एक ऑक्टाहेड्रल एनवायरनमेंट क्रिएट हो रहा है, आपके दो ऑर्बिटल्स हैं, एक है एक्सियल जिनकी लोब्स एक्सिस के अलोंग है, क्योंकि लिगेंड्स भी एक्सिस के अलोंग आ रहे हैं, आपकी लोब्स भी एक्सिस के अलोंग है एक्सियल वाले ऑर्बिटल्स की, तो लिगेंड किन के साथ ज्यादा इंटरेक्ट करेंगे, एक्सियल ऑर्बिटल के साथ ज्यादा इंटरेक्ट करेंगे as comparison to non axial. Non axial orbitals chemical bonding में देखा था एक्सियल और नॉन एक्सियल, नॉन एक्सियल वो वाले होते हैं जिनकी lobes in between the axis होती है, है ना। अब देखो ये ऑर्बिटल्स एक्सियल और नॉन एक्सियल आपको पता है, है ना, ये केमिकल बॉन्डिंग में भी मैंने आपको पढ़ा है, तो अब आप थोड़ा अच्छे लेवल पे पढ़ रहे हो, नेट जैम इनकी तैयारी कर रहे हो, तो अब एक्सियल और नॉन एक्सियल आप एक बार ही केमिकल बॉन्डिंग में भी जाकर देख सकते हो। तो ये बात क्लियर हो गई है, ठीक है, कि भाई लिगेंड एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे। अब मैं आपको एक चीज और समझाना चाहता हूं कि दो टाइप के इंटरेक्शन होते हैं, फिर हम सीधा क्रिस्टल फील्ड पे चले जाएंगे। दो टाइप के इंटरेक्शन होते हैं, अभी कुछ बेस बना रहे हैं अंदर डायग्राम बनाने से पहले, है ना, अंदर डायग्राम बनाने से पहले कुछ बेस बना रहे हैं, आराम से सुनो भाई, बहुत मजेदार चीजें हैं। देखो भाई इंटरेक्शन कौन कौन सी होती है सर, मेटल और लिगेंड के बीच में कैसी कैसी इंटरेक्शन है, थोड़ा सा बता दो इस बारे में। आइए बच्चे बात करते हैं। देखो हमने कहा कि ये मेटल है, ठीक है, ये मेटल के ऑर्बिटल्स हो गए इस तरीके से, ठीक है, और ये मेटल्स जनरली, क्योंकि crystal field theory ने जनरली कंसिडरेशन ये दी है कि मेटल और लिगेंड को एक पॉइंट चार्जेस कंसिडर किया है, तो यहां पर लिगेंड को नेगेटिव चार्ज कंसिडर किया है। तो यहां पर बच्चे क्या है, दो इंटरेक्शन होती है, एक तो होती है प्राइमरी इंटरेक्शन, एक होती है बच्चे क्या, प्राइमरी इंटरेक्शन होती है। इसको क्या बोला गया, प्राइमरी इंटरेक्शन बोला गया। अब ये प्राइमरी इंटरेक्शन क्या है सर, है ना, ये सारी बातें बच्चे ट्वेल्थ में पढ़ी थी, अगर ध्यान हो तो, प्राइमरी नहीं पढ़ी हो तो कोई बात नहीं, अब देख लो। प्राइमरी इंटरेक्शन होता है मेटल के पॉजिटिव चार्ज, मेटल के पॉजिटिव चार्ज और लिगेंड के नेगेटिव चार्ज के बीच में एक अट्रैक्शन है ना, इंटरेक्शन दो वर्ड से बनता है, अट्रैक्शन प्लस रिपल्शन। तो प्राइमरी इंटरेक्शन यहां पर क्या कंटेन कर रहा है बच्चे, ये यहां पर कंटेन करता है अट्रैक्शन, इसे बोला जाता है क्या, अट्रैक्शन बोला जाता है, ठीक है। अब बच्चे यहां पर आपको पता है कि मेटल के ऑर्बिटल है, मेटल के ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भी होगी, तो इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और इस नेगेटिव चार्ज के बीच में एक सेकेंडरी इंटरेक्शन भी होता है, और उस सेकेंडरी इंटरेक्शन को यहां पर आप लिखोगे, ये क्या हुआ, सेकेंडरी इंटरेक्शन आप इसे कहोगे, क्या कहेंगे जी, सेकेंडरी इंटरेक्शन आप कहेंगे। और सर ये क्या होता है, ये होता है आपका रिपल्शन होता है बच्चे, इसे कहा गया क्या, रिपल्शन। ध्यान रखना, आपका जो इंटरेक्शन वर्ड है दो चीजों से बना है, repulsion plus attraction. Obviously bond बन रहे हैं, अब बॉन्ड बन रहे हैं तो भाई मान लो आप किसी से बॉन्ड बनाने जा रहे हो, आपके बीच में उनसे अट्रैक्शन डोमिनेट करेगा या आपके और उसके बीच का झगड़ा डोमिनेट करेगा।
ऑब्वियसली अगर बॉन्ड बन रहे हैं तो अट्रैक्शन डोमिनेट कर रहा है, यानी कि यहां पर प्राइमरी इंटरेक्शन ही डोमिनेट करते हैं। मगर ये ध्यान रखना बच्चे, जितना ज्यादा प्राइमरी इंटरेक्शन, मतलब जितना ये लिगेंड और ये पास आएंगे, उतना ही मेटल की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और लिगेंड की जो ये नेगेटिव चार्ज है इनके बीच में रिपल्शन होगा, और ये ही रिपल्शन आगे जाके हेल्प करता है कि मेटल्स की जो एनर्जी, मेटल्स के ऑर्बिटल्स की जो एनर्जी होती है वो बढ़ रही होती है, अनस्टेबल हो रही होती है जब लिगेंड्स पास आते हैं। क्यों? क्योंकि रिपल्शन मिल रहा होता है उन्हें। ये आगे जाके आपको ध्यान देना पड़ेगा। इसलिए मैंने अभी बताया कि भाई अट्रैक्शन तो है, बॉन्ड बन रहे हैं, अट्रैक्शन है, ऑब्वियस सी बात है, मगर एक रिपल्शन भी है। और वो रिपल्शन किसका है? वो रिपल्शन है मेटल की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और लिगेंड की नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बीच का एक रिपल्शन है बच्चे। अब आपको क्या पढ़ना है, ये कुछ हम टूल यूज करेंगे भाई, ऑक्टाहेड्रल एनवायरनमेंट हम बना रहे हैं कि सामने से आ रहे हैं फेस से, तो मेटल के एक्सियल ऑर्बिटल से वो इंटरेक्ट करेंगे। इंटरेक्ट मतलब यही कि भाई जब ऑक्टाहेड्रल एनवायरनमेंट होगा तो मेटल के एक्सियल ऑर्बिटल लिगेंड से ज्यादा इंटरेक्ट करेंगे। यहां पर हमारी ये बात क्लियर होती है। अब बच्चे चलते हैं टाइप ऑफ क्रिस्टल फील्ड पे। किसके ऊपर चलना है आपको? टाइप ऑफ क्रिस्टल फील्ड आपको समझनी है, ठीक है। ये है आपका टाइप ऑफ क्रिस्टल फील्ड। कितने टाइप के क्रिस्टल फील्ड होते हैं? देखो भाई, दो चीज आपको यहां पर देखनी है। एक होता है भाई नियर फील्ड, ध्यान से समझना, बहुत प्यारी चीज है, आराम से समझ में आएगी, और इन दोनों से ही कंबाइन होकर आपका पूरा डायग्राम बनता है। एक होता है बच्चे क्या, फार फील्ड, मतलब दूर, near field and far field. एक काम करते हैं, फार फील्ड को हम यहां पर लिखते हैं और नियर फील्ड को इधर। इधर हम लिखते हैं फार फील्ड। सबसे पहले फार फील्ड यहां पर हमने लिखा, और एक हमने लिखा यहां पर क्या, नियर फील्ड हमने इधर लिख दिया, ठीक है जी। अब बच्चे समझते हैं, देखो यहां पर क्या था कि भाई मेटल यहां पर शांति से मेटल के पांच ऑर्बिटल से, पांच ऑर्बिटल से यहां पर मेटल बैठा है, डी ऑर्बिटल्स है मेटल के, ग्राउंड स्टेट में बैठे हैं। आराम से समझो, मेटल के पांचों के पांचों ऑर्बिटल कहां है? ग्राउंड स्टेट में। अभी किसी से मुलाकात उनकी नहीं होने वाली है, अभी इन्हें नहीं पता कि लिगेंड्स इनसे मिलने आ रहे हैं, कोई नहीं है, बस अकेले मेटल है, शांति से उसके पांचों ऑर्बिटल डिजनरेट है, आराम से बैठे हैं। अभी क्या हुआ, लिगेंड्स आने लगे, मगर अभी लिगेंड्स बहुत दूर है। बस पता लग गया कि हाँ कोई मिलने आ रहा है, मगर अभी वो बहुत दूर है। जैसे कई बार पता लग जाता है ना कि कोई आपसे मिलने आ रहा है, अभी वो दूर ही है, बस जस्ट आपके पास एक यही इंफॉर्मेशन है कि वो मिलने आ रहा है, तो अभी वो बहुत दूर है मगर मिलने जरूर आ रहे हैं। एक फार फील्ड इंटरेक्शन क्रिएट हो रही है, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, एक्साइटेड स्टेट में चले जाते हैं। मतलब क्या है सर, आइए समझते हैं। देखो बच्चे, जब आपका डी ऑर्बिटल्स ग्राउंड स्टेट में होते हैं, मतलब कि लिगेंड्स का एनवायरनमेंट उनके पास नहीं होता, और एक होता है कि लिगेंड्स उनकी तरफ अप्रोच करने लगते हैं, तो तब लिगेंड को पता ही नहीं होता कि भाई उन्हें एक्सियल ऑर्बिटल से जाकर मिलना है, उन्हें यह बात पता ही नहीं है। उन्हें मेटल के अराउंड एक स्पेरिकल सिमेट्री दिख रही है। क्या दिख रही है? मेटल के अराउंड एक स्पेरिकल सिमेट्री दिख रही है। उन्हें पता ही नहीं है कि हम तो भाई फेस से आएंगे, उन्हें ये बात नहीं पता, तो वो सारे ही ऑर्बिटल को रिपल्शन देते हैं और सारे ही ऑर्बिटल को एक्साइट कर देते हैं। सिंपल सी बात है, जब लिगेंड्स दूर होते हैं तो उन्हें नहीं पता होता कि हम एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि मेटल के अराउंड तब बच्चे क्या होता है, एक स्फेरिकल सिमेट्री होती है। यहां पर लिख लेना, इधर क्या होता है, जब लिगेंड दूर थे तो यहां पर स्फेरिकल सिमेट्री, इधर हम लिख रहे हैं इसके फार फील्ड के कुछ पॉइंट, यहां पर स्फेरिकल सिमेट्री होती है, मतलब कि मेटल के अराउंड लिगेंड को स्फेरिकल सिमेट्री दिखती है, तो all ligand, all orbitals, all orbitals of metal get excited, all orbitals of metal get excited, सारे के सारे को कुछ ना कुछ रिपल्शन मिलता है, क्योंकि भाई अभी अंतर ही नहीं पता कि हमारी मुलाकात किससे होने वाली है, सब के सब एक्साइट हो गए। और इसे बच्चे स्यूडो एक्साइटेशन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्यूडो एक्साइटेशन भी कहा जाता है। अब यहां पर, यहां पर क्या हुआ बच्चे, जब वो पास आए तो ये डी ऑर्बिटल्स जब जो ग्राउंड जो एक्साइटेड स्टेट में आ गए हैं उनको यहीं पर लिख लो, है ना, साथ बनाएंगे इनको, ये इसी एनर्जी लेवल का है, है ना। इसको थोड़ा सा हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा इधर ले आते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। डी ऑर्बिटल एक्साइटेड स्टेट, अब जब वो नियर फील्ड आ गए हैं तो ये है डी ऑर्बिटल एक्साइटेड स्टेट। अब क्या हुआ बच्चे, अब लिगेंड्स को पता लग गया कि भैया अपनी एंट्री एक्सियल की तरफ से होने वाली है। अब उसको मेटल के अराउंड कैसी सिमेट्री दिख रही है, ऑक्टाहेड्रल सिमेट्री दिख रही है। उसको मेटल के अराउंड बच्चे क्या दिखती है, यहां पर ऑक्टाहेड्रल सिमेट्री दिखती है। और उसे पता लग गया कि भैया हाँ हमारी मुलाकात एक्सियल ऑर्बिटल से मोर है, एक्सियल ऑर्बिटल इंटरेक्ट मोर, और इंटरेक्ट ज्यादा करेंगे तो ज्यादा रिपल्शन होगा, इंटरेक्ट मोर, ठीक है जी। तो अब इधर क्या हुआ, जो जबरदस्ती एक्साइट हो गए थे, कौन जी, आपके नॉन एक्सियल ऑर्बिटल, इनसे कोई मिलने नहीं आ रहा था, बस ये जबरदस्ती एक्साइटेड हो गए थे, तो ये नीचे चले जाते हैं, ये थोड़ा सा कहां चले जाते हैं बच्चा, नीचे चले जाते हैं। और ये जिनसे एक्चुअली में मुलाकात हो रही है, जो एक्चुअली में रिपल्शन होंगे, वो और अनस्टेबलाइज हो जाते हैं, उनसे और ज्यादा रिपल्शन होने लग जाता है, वो ऊपर चले जाते हैं। ये होता है आपका एक टूटा टूटा, अभी हमने समझा है, अभी इसको कंबाइन करके समझेंगे। नॉन एक्सियल को टी टू जी कहा जाता है और एक्सियल ऑर्बिटल को बच्चे ई जी कहा जाता है। दो क्यों बनाए, D X square minus D X square minus I Y square और एक डी जेड स्क्वायर। ये कौन कौन है, D X Y, D Y Z and D Z X. तो ये एक टूटा फूटा हमने अभी बनाया है, मगर इससे ही पूरा कंबाइंड स्प्लिटिंग डायग्राम अब हम पढ़ने वाले हैं। तो आइए एक बार कंबाइन करके इनको पढ़ लेते हैं।
यानी कि हेडिंग डाल लो स्प्लिटिंग डायग्राम ऑफ ऑक्टाहेड्रल। हुआ क्या शुरू में बच्चे, यहां पर पांच डी ऑर्बिटल्स थी, यहां पर ये क्या है, डी ऑर्बिटल्स हैं। कहां सर, ग्राउंड स्टेट में आप कहोगे, कहां है डी ऑर्बिटल्स बच्चे, ग्राउंड स्टेट में है। ये जब लिगेंड्स दूर थे, दूर थे लिगेंड्स, तब ये फार फील्ड में क्या हो गए, एक्साइट हो गए, जिसे स्यूडो एक्साइटेशन भी कहा। मतलब कि अभी लिगेंड्स को पता ही नहीं है कि हमारी मुलाकात किससे है, एक्सियल ऑर्बिटल से। नहीं जी नहीं, लिगेंड्स को पता ही नहीं है। तो ये सारे के सारे क्या हो गए, एक्साइट हो गए। इन्हें कहा गया क्या, डी एक्साइटेड स्टेट में चले गए। अब बच्चे फिर क्या हुआ, फिर यहां पर लोग यहां से शुरू करते हैं, इसको देखते ही नहीं है। ये भी देखो, ये भी देखो, क्वेश्चन अभी एक बन सकता है ऐसा। अब ये तो थी क्या, फार फील्ड, इसे तो आपने क्या कह दिया, फार फील्ड। यहां पर क्या सिमेट्री दिख रही थी, एक स्फेरिकल सिमेट्री दिख रही थी, पता ही नहीं था किससे मुलाकात हो रही है। मगर इधर, इधर पता लगा कि हाँ, मैं जो लिगेंड हूं, मैं किससे मुलाकात करने जा रहा हूं, मैं एक्सियल ऑर्बिटल से मुलाकात करने जा रहा हूं, क्योंकि एक्सियल ऑर्बिटल फेस से आ रहे हैं, तो, अ, लिगेंड फेस से आ रहे हैं, तो वो एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे, यानी कि कहां चले जाएंगे, एक्सियल ऑर्बिटल को ज्यादा रिपल्शन मिलेगा तो वो ऊपर, और नॉन एक्सियल को कम रिपल्शन मिलेगा तो वो नीचे चले जाएंगे। ये टी टू जी बन गया और ये क्या बन गया आपका, ई जी बन गया, ठीक है। और ये एक सेंटर बोला जाता है, जिसे क्या बोला जाता है, बेरी सेंटर इसे बोला जाता है। अभी इसके ऊपर हम बात करेंगे, अभी हम इसके ऊपर बात करेंगे। अभी जस्ट आप ये समझो कि आपको ये स्प्लिटिंग समझ में आई है नहीं आई। देखो ये वही कहानी है ना, मान लो ये दो भाई हैं, ये दो भाई हैं, एक हो गया एक्सियल ऑर्बिटल और एक नॉन एक्सियल ऑर्बिटल। हम एक्सियल ऑर्बिटल को एक भाई समझते हैं, नॉन एक्सियल ऑर्बिटल को एक भाई समझते हैं। ये दोनों लेट सपोज कहीं घूम रहे हैं, कहाँ घूम रहे हैं, एक पार्क में घूम रहे हैं, जस्ट ऐसे ही है ना, पढ़ने के बाद कॉलेज से निकले हैं, घूम रहे हैं। अब दूर से कोई निकला, दूर से इन्हें लगा कि हमसे कोई मुलाकात करने आ रहा है, या फिर कोई लेट सपोज कोई लड़की निकल रही है, तो इन्हें लग रहा है कि हमें देख रही है ना, इन दोनों को लग रहा है कि मुझे देख रही है, इसको लग रहा है मुझे देख रही है, तो ये दोनों जबरदस्ती एक्साइट हो गए हैं। इन दोनों को लग रहा है कि भाई मुझसे मुलाकात होगी, तो ये जबरदस्ती एक्साइट हो गई। यह दूर वाली चीजें है ना, दूर से पता नहीं इंसान में भ्रम हो जाता है। मगर जैसे ही वो नियर फील्ड हुआ, मतलब कि पास वाला फील्ड हुआ, ये क्या होता है बच्चे, नियर फील्ड स्प्लिटिंग, इसे बोला जाता है नियर फील्ड स्प्लिटिंग। तब इन्हें पता लग गया कि नहीं भाई किसी एक से ही मुलाकात है, तो जिससे मुलाकात है वो और खुश हो गया, और खुश हो गया तो वो और एक्साइटेड हो गया, यानी कि ऊपर चला गया। और जिससे मुलाकात नहीं हुई, थोड़ा तो लगेगा बुरा, तो वो थोड़ा सा अनहैप्पी हो गया और थोड़ा सा क्या हो गया, डी एक्साइट हो गया, ठीक है। ये समझने का तरीका, मगर आप ऑर्बिटल्स के उसमें ही जाओ। एक बार दोबारा मैं सम, समराइज कर देता हूं कि भाई मेटल के ये डी ऑर्बिटल हैं, हम ऑक्टाहेड्रल की स्प्लिटिंग पढ़ रहे हैं। मेटल के डी ऑर्बिटल जब कुछ भी नहीं था, जब कोई भी नहीं था दूर दूर, तो ये सारे क्या थे बच्चे, डीजनरेट थे, मतलब कि इक्वल एनर्जी के थे। मगर इन्हें पता लगा कि हाँ अब लिगेंड, अब कॉम्प्लेक्स बन रहा है तो लिगेंड्स आ रहे हैं। अभी लिगेंड्स दूर थे, यानी कि फार फील्ड एनवायरनमेंट क्रिएट हुआ, तो उस एनवायरनमेंट में लिगेंड्स को एक स्फेरिकल सिमेट्री दिखी।
मेटल के अराउंड। तो उन्हें लगा कि हम सारे ही ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे, तो सारे के सारे ऑर्बिटल्स क्या हो गए, एक्साइट हो गए, जिसे एक तरीके से स्यूडो एक्साइटेशन भी कहा जाता है। मगर जब लिगेंड पास आए तो उन्हें पता लगा कि अच्छा भाई मेटल के अराउंड तो एक ऑक्टाहेड्रल एनवायरनमेंट क्रिएट हुआ हुआ है, यहाँ पर ऑक्टाहेड्रल सिमेट्री है, तो हमें फेस की तरफ से अंदर जाना है, और जब हम फेस की तरफ से अंदर जाएंगे तो हम मेटल के एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे, और एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे तो उसको ऊपर पहुंचा देंगे, उससे ज्यादा रिपल्शन करेंगे और वो ऊपर चला जाएगा, और नॉन एक्सियल वाला कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा। ये ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। मान लो आपको कोई कह रहा है एनर्जी ऑर्डर लिखो, क्या लिखो जी, एनर्जी ऑर्डर आपको कोई कह रहा है, तो बच्चे आप एनर्जी ऑर्डर क्या लिखेंगे, आप एनर्जी ऑर्डर लिखेंगे भाई सबसे आ, सबसे ज्यादा स्टेबल कौन, D ground state, D ground state की एनर्जी सबसे कम, देन आपका कौन, टी टू जी ऑर्बिटल, ठीक है, इसकी एनर्जी, देन आपके पास कौन, डी एक्साइटेड स्टेट, एंड सबसे ज्यादा हाई एनर्जी किसकी, ईजी की सबसे ज्यादा हाई एनर्जी। ये हो गया आपका क्या, एनर्जी लेवल। तो यहां तक हमने जस्ट समझा है। एक इसकी स्पेलिंग ठीक कर लो भाई, ये क्या है आपका, बेरी सेंटर है, इसको क्या लिखोगे भाई, बेरी, इसकी स्पेलिंग आपकी क्या होगी, बी ए आर वाई, ठीक है। तो इस तरीके से आपको समझना था कि भाई जब मेटल अकेला था तो मतलब कि उनकी एनर्जी एक जैसी होगी, जब मेटल को लिगेंड अप्रोच करने लगेंगे तो वो एक्साइट हो जाएंगे, जब वो दूर होंगे। स्प्लिटिंग तब नहीं हुई, स्प्लिटिंग तब हुई जब वो पास आए और लिगेंड्स को पता लगा मेटल के अराउंड एक ऑक्टाहेड्रल सिमेट्री है, तो और हमारी मुलाकात एक्सियल से ज्यादा, एक्सियल कौन होता है बच्चे, एक्सियल होता है D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर, इन दोनों को कंबाइनली क्या बोला जाता है, ईजी बोला जाता है, और नॉन एक्सियल आपके D X Y, D Y Z and D Z X होते हैं, ठीक है बच्चे। अब यहां पर आपको इनकी स्प्लिटिंग डायग्राम ये पढ़ ली है, अब आती है क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी का कॉन्सेप्ट। तो एक बार इसको अब हम यहां से बनाएंगे कि कैसे CFSE निकालेंगे, CFSE कैसे निकालेंगे, क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी कैसे निकाली जाएगी बच्चे, वो एक बार सर बता दो। तो पांचों डी ऑर्बिटल जो आपके क्या थे, एक्साइटेड में थे, उसको हमने इस तरीके से ले लिया, ठीक है। और यहां पर हमने देखा कि लिगेंड जब आ रहे हैं तो ये इस तरीके से स्प्लिट कर जाते हैं, इस तरीके से क्या कर गए हैं, स्प्लिट कर गए हैं, ये आपके क्या बन गए हैं, स्प्लिटिंग हो गई है इनकी। और अब क्या एनर्जी निकलेगी, CFSE कैसे निकलेगी, इस पूरे गैप को कहा जाता है बच्चे क्या, डेल ओ इसे कहा जाता है, ठीक है, इसे डेल ओ कहा जाता है। बीच में बेरी सेंटर पड़ता है, है ना, एवरेज एनर्जी होती है बेसिकली, बेरी सेंटर क्या होती है, एवरेज एनर्जी होती है। तो ये कहा जाता है कि जो नीचे ऑर्बिटल है वो कितने स्टेबलाइज हैं, वो स्टेबलाइजेशन है minus two by five del O से।
या फिर आप कह दो minus zero point five del O से वो स्टेबलाइज है। जस्ट दो मिनट समझो, थोड़ी देर समझने की कोशिश करो, बहुत अच्छी चीजें बनेगी यहां से। और जो ऊपर वाले अनस्टेबल हैं वो अनस्टेबल है by three by five del O factor से, या फिर plus zero point six del O factor से आप इसको कहोगे। अब बच्चे एक चीज और मैं आपको बता देता हूं प्यारी सी, क्या कि sir one del O is equal to, del O क्या है, crystal field splitting. Del O क्या है बच्चे, crystal field splitting है। यहां पर लिख लो भाई इसको, डेल ओ आपका होता है क्रिस्टल। इसके बारे में अभी हम बहुत बातें करने वाले हैं, जस्ट सब्र करो आप। ये अलग अलग रूप में आपको प्रेजेंट हो सकता है ना, ये अलग अलग रूप में आपको मिल सकता है, अलग अलग रूप में आपको मिल सकता है, तो ध्यान रखना। अब एक चीज और ध्यान रखना कि एक डेल ओ में टेन डी क्यू होते हैं, डी क्यू भी एक रिप्रेजेंटिंग यूनिट है इस स्प्लिटिंग की, ठीक है। तो अब यहां पर इसको आप सिक्स डी क्यू भी कह सकते हो अगर डी क्यू के फॉर्म में चला क्वेश्चन, और इसे फोर डी क्यू भी कह सकते हो, फोर डी क्यू भी आप इसे कह सकते हैं। अभी दो मिनट आपको सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। सर सीएफएससी कैसे निकाली जाएगी वो एक बार समझा दो। आइए देखते हैं सीएफएससी का फॉर्मूला क्या बनेगा। देखो भाई सीएफएससी का बच्चे फॉर्मूला बनेगा number of electron present in T two G. T two G ये वाला है और ईजी कौन से वाला है, ऊपर वाला है। तो टी टू जी में जितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है उसका फैक्टर मल्टीप्लाई होगा कितनों से, minus two by five del O से, या फिर आप point zero five four del O भी ले सकते हो। टू बाई फाइव कितना होता है, zero point four, plus number of electron present in EG, और कितना फैक्टर है भाई, प्लस का थ्री बाई फाइव डेल ओ, ठीक है, प्लस का थ्री बाई फाइव डेल ओ। आपको बुक्स में या फिर अलग अलग जगह पे आपको यहां पर एक वो भी मिलेगा एमपी, है ना, ये पेयरिंग एनर्जी होती है। ये क्या होता है, पेयरिंग एनर्जी होती है। एम क्या होता है भाई, एम होता है कि भाई लीगेंड्स की प्रेजेंस में कितने पेयर बने हैं, और पी क्या है, पेयरिंग एनर्जी है। कैसे निकाला जाएगा सर ये एक बार समझा दोगे? आइए समझते हैं इनको कैसे यूज किया जाएगा। ये जस्ट हमारा फॉर्मूला है, घबराओ मत, आराम से बच्चा, विश्वास रखो खुद पे सबसे ज्यादा, है ना, खुद पे सबसे ज्यादा कि हम सब कुछ सीख सकते हैं, हम सब कुछ समझ सकते हैं, ये विश्वास हमेशा आपके पास होना चाहिए। आइए देखते हैं कि कैसे निकलती है। लेट सपोज बच्चा मेरे पास एक है, मैंने किया क्या, डी सिक्स ले लिया मैंने, डी सिक्स एक मैंने ले लिया हाई स्पिन का केस, और बच्चे मैं यहां पर पढ़ूंगा क्या, डी सिक्स लो स्पिन का केस। अभी आपको ये भी बता दिया जाएगा, हाई स्पिन लो स्पिन दोनों बता दिए जाएंगे, थोड़े से सब्र रखो, थोड़ी देर, थोड़ी देर समझो। जस्ट सीएफएससी की प्रैक्टिस करा रहा हूं कि कैसे निकलेगी सीएफएससी। यहां पर मान लो ये आपके पास है क्या, पांच डी ऑर्बिटल्स, ठीक है, पांच डी ऑर्बिटल्स है। इधर आपके पास गया क्या, ये ईजी गया, और ये नीचे कौन गया, टी टू जी। ये सिर्फ ऑक्टाहेड्रल में ऐसी बनानी है, हर जगह ऐसी नहीं बनानी बच्चे, ये ध्यान रखना, हर जगह ऐसा नहीं बनाना। ये हो गया आपका T two G. T two G जब भी लिखेंगे तो समझ जाना क्या, D X Y, D Y Z and D Z X, और यहां पर ये हो गया बच्चा क्या, ई जी। डी सिक्स इलेक्ट्रॉन यहां पर कैसे बैठे होंगे, एक दो तीन चार पांच और एक छह। हाई स्पिन का मतलब कि पहले पेयरिंग नहीं हुई, स्पिन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। हाई स्पिन vbt में देखा था कि हाई स्पिन का मतलब होता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का ज्यादा होना, यानी कि एक दो तीन चार पांच छह। मैं आपको कह ही नहीं रहा कि आप डिसाइड करो कि सर कब हाई स्पिन होगा कब लो स्पिन होगा, वो मैं बताऊंगा, वो मैं समझाऊंगा कि कब हाई स्पिन होगा कब लो स्पिन होगा। अभी बच्चे सिर्फ आपको समझने की बात है कि CFSE कैसे निकलती है। तो आइए CFSE निकालते हैं। यहां पर CFSE, ठीक है, वहां पर जो MP लिखा था वो भी यहां पर आ जाएगा, चिंता मत करना। Number of electron present in T two G, कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है सर, फोर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, फोर इलेक्ट्रॉन यहां पर प्रेजेंट है। और कंट्रीब्यूशन कितना होता है, contribution minus two by five del O ले लो या फिर minus zero point four del O ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, मगर माइनस में, क्योंकि ये क्या है, स्टेबलाइज हो रहा है, नीचे जा रहा है, तो इसकी माइनस में आएगी। ये एवरेज एनर्जी होती है, नीचे जाने वाला माइनस में होता है, ऊपर वाला प्लस में। और दो इलेक्ट्रॉन ऊपर गए हैं, वो कितना आएगा, जीरो पॉइंट सिक्स डेल ओ। अच्छा, अब सर यहां पर M कितना लेना है भाई, लीगेंड की प्रेजेंस में कितने पेयर बने, एक पेयर तो पहले ही था और एक पेयर अब है, कोई एक्स्ट्रा पेयर तो नहीं बना ना, कोई एक्स्ट्रा पेयर तो बच्चे बने ही नहीं, तो यहां पर MP में ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। M बेसिकली क्या है, number of pair formed in presence of ligand, ligand की प्रेजेंस में कितने पेयर बने, या फिर आप ये देख लिया करो कि यहां पर कितने एक्स्ट्रा पेयर है, यहां पर भी एक है, यहां पर भी एक है, तो ये वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो यहां पर क्या आएगा, जीरो पेयर आएगा। आप इस तरीके से भी कर सकते हो, है ना, इस तरीके से कह सकते हो कि एम को हम क्या लेंगे कि इधर कितने पेयर है और पहले कितने थे, पहले वन था तो वन माइनस वन कितना हो गया, जीरो हो गया। या फिर इसको समझने की तो बात सिर्फ यही है कि भाई लीगेंड की प्रेजेंस में कितने पेयर बन रहे हैं। अगर छह ऑर्बिटल, छह इलेक्ट्रॉन को आप डी में भरोगे विदाउट लिगेंड की प्रेजेंस में, सिर्फ मेटल के डी ऑर्बिटल में, तब भी एक पेयर बनेगा, तो लिगेंड की प्रेजेंस में भी एक पेयर बना, एक्स्ट्रा कुछ बना नहीं बना, तो इसलिए यहां पर क्या आएगा, जीरो पेयरिंग एनर्जी आएगी। बिल्कुल इजी है, अभी जब ये करेंगे तो और अच्छे समझ में आएगा। तो कितना बन गया भाई ये माइनस टू, ये हो गया आपका कितना, minus one point six del O plus one point two del O, यानी कि ये बन गया आपका कितना, minus zero point four del O. ठीक है, ये आ गया आपका क्या, CFSE। स्टेप बाय स्टेप चलो भाई, इसमें मत पढ़ो कि सर आगे क्या होने वाला है, बच्चे आगे भी अच्छा ही होगा, विश्वास करके हम पढ़ रहे हैं, आगे भी अच्छा ही होगा, है ना, आराम से। यहां पर वापस से आपने क्या पढ़ा, वापस से इस तरीके से डी पांच इलेक्ट्रॉन लिख दिए और स्प्लिटिंग इनकी दिखा दी कि भाई ये ईजी ऊपर चला गया, थोड़ा सा इधर टी टू जी आपने दिखा दिया, ये आपने दिखा दिया क्या, टी टू जी। इलेक्ट्रॉन भर देते हैं, एक दो तीन चार पांच, और यहां पर कितना इलेक्ट्रॉन, ये सिक्स इलेक्ट्रॉन, ठीक है।
ये सिक्स इलेक्ट्रॉन यहां पर भर दिए। अब लो स्पिन का मतलब है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कम है, यहां पर क्या है, पेयर हुए हैं, मतलब ऊपर नहीं गए, एक दो तीन। कैसे करना है low spin high spin decide, वो मैं बताऊंगा। ये इस तरीके से पेयर हो गए। अब हम सिर्फ CFSE निकालना ही सीख रहे हैं बच्चे, ये याद रखना। ये ईजी हो गया, ये टी टू जी हो गया। हाँ जी, CFSE बता दो सर एक बार, मजा आ जाएगा। बिल्कुल बताते हैं, आइए देखो। CFSE number of electron present in T two G में कितने, सिक्स इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, contribution minus zero point four del O. भाई टी टू जी ईजी में तो कोई इलेक्ट्रॉन ही प्रेजेंट नहीं है, ईजी में तो बच्चे कोई इलेक्ट्रॉन ही प्रेजेंट नहीं है, तो जीरो। हाँ, पेयर कितना लोगे, जो एम पी है ये कितना आएगा, एम कितना आएगा सर? एक पेयर तो पहले था, अब जब आपके ये लिगेंड की प्रेजेंस में कितने पेयर एक्स्ट्रा बने हैं, दो पेयर एक्स्ट्रा बने हैं, तो आप बच्चे इसको ऐसे भी कह सकते हो थ्री माइनस वन यानी कि टू। तो इसका जब CFSE लिखा जाता है माइनस, इसकी CFSE क्या लिखी जाती है, minus two point four del O plus two P लिखी जाती है। ये CFSE इसकी बताई जाती है, ये प्लीज ध्यान रखना है ना। हालांकि बहुत सारी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए हैं जिसमें पेयरिंग एनर्जी आपको गिवन ही नहीं होगी, ये पी आपको गिवन ही नहीं होगा, डायरेक्ट उसके बिना भी हम क्वेश्चन कर रहे होंगे, तो वो भी देख लेना। मगर कभी आ गया तो ये पी लेना कैसे होता है बच्चे, वो आपको पता होना चाहिए। ये पी लिया कैसे जाता है कि भाई लिगेंड की प्रेजेंट में कितने एक्स्ट्रा पेयर बने, एक तो पहले से ही था, तीन अब बने हैं, यानी कि दो पेयर एक्स्ट्रा बने हैं, तो वहां पर हमने टू पी ले लिया। यहां पर एक पहले से ही था सर और एक ही अब है, कोई लिगेंड की प्रेजेंस वाला नहीं माना जाएगा कि ये लिगेंड की प्रेजेंस में बना है, तो यहां पर हम इसका क्या रहेंगे, जीरो पी ही लेंगे, ये ध्यान रखना। बोलो हाँ या ना। वहां पर वन माइनस वन करके भी आप समझ सकते हो, वन माइनस वन जीरो, इस तरीके से भी आप समझ सकते हो। ठीक है, आई बात समझ में। इसको आप one minus one is equal to zero भी कह सकते हो। क्लियर है? अब मैं आपको कुछ चीजें समझाता हूं कि कैसे आपको करना है, कैसे आपको कॉम्प्लेक्स डिफाइन करने हैं। एक बार देख लेते हैं कि हाई स्पिन और लो स्पिन का क्या खेल है। तो देखो दो कॉम्प्लेक्स होंगे बच्चे आपके पास, आपके पास दो टाइप के कॉम्प्लेक्स होते हैं। आइए समझते हैं, दो टाइप के आपके पास कॉम्प्लेक्स होते हैं। ये सारा बेस है आपको अच्छे से क्वेश्चन करने का, और जैम में भाई यहां से सीधे न्यूमेरिकल भी आते हैं और डायरेक्ट बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल सिंपल सिंपल। अभी हम करेंगे भाई, आराम से समझेंगे, बिल्कुल आराम से। देखो यहां पर एक होता है बच्चे क्या, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। सर एक होगा आपके पास क्या, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स, इसे कहा जाता है क्या, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। ये कब बनता है आइए समझते हैं। वही है, वही केस है। हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स कब बनेगा, जब बच्चे आपके पास क्या होंगे, कमजोर लिगेंड होंगे।
वीक फील्ड लिगेंड होते हैं ना बच्चे, जब आपके पास क्या बनता है, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनता है। यानी कि इस केस में और टर्मिनोलॉजी भी ऐड, ऐड हो जाती है कि जब आपका डेल्टा ओ क्या होता है, पेयरिंग एनर्जी से छोटा होता है, ठीक है, तब आपका क्या बनता है, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनता है। यानी कि यहां पर क्या कहोगे आप, कोई भी पेयरिंग नहीं होती सर, कोई पेयरिंग नहीं होती। जैसे कि मान लो ये है, तो ये क्या हुआ आपका डेल ओ, ये डेल ओ क्या है, बहुत छोटा सा है, मतलब कि ये एनर्जी क्या कम है। तो यहां पर आप जब इलेक्ट्रॉन भर रहे होगे तो आप मान लो एक इलेक्ट्रॉन यहां पर डाला, दूसरा इलेक्ट्रॉन यहां पर डाला, अब तीन इलेक्ट्रॉन यहां पर आपने डाल दिए, क्योंकि ये पेयर क्या है, ये जो स्प्लिटिंग है, ये डेल ओ क्या है, छोटा है, इसका एनर्जी गैप ही क्या है, छोटा है, तो इलेक्ट्रॉन एक दो तीन, अब यहां पर ये गैप ही बहुत छोटा है तो चौथा इलेक्ट्रॉन यहां नहीं आएगा, यहां पर चला जाता है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं, इसलिए इसे क्या कह दिया जाता है, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। यहां पर पड़ता है बच्चे कौन, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। सर आइए बच्चे देखते हैं कि लो स्पिन कॉम्प्लेक्स के बारे में क्या होती है। वही बात है कि ताकतवर लिगेंड ये बनाते हैं, और भी फैक्टर्स हैं, और भी फैक्टर्स मैं आपको बताऊंगा, मगर एक बेसिक फैक्टर तो यह है कि ताकतवर लिगेंड ऐसा कर सकते हैं। यहां पर क्या होता है, यहां पर सर जो डेल्टा ओ होता है वो बड़ा होता है पेयरिंग एनर्जी से। ये सिंबल आ सकते हैं ना, ये दोनों ही चीज आ सकती है। मान लो आपको कुछ नहीं बता रहा, आपको मेटल का डी इलेक्ट्रॉन दिया सिर्फ, कहा कि भाई मेरे पास डी फाइव इलेक्ट्रॉन है, और एक कंडीशन दे दी ये वाली कि डेल ओ क्या है, पेयरिंग एनर्जी से कम है, और एक क्या है, डेल ओ पेयरिंग एनर्जी से ज्यादा है। अगर डेल ओ ज्यादा है, यानी कि ये डेल ओ क्या है भाई, बहुत ज्यादा है सर, यहां पर बहुत ज्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन अब क्या करेगा, ऊपर नहीं, ऊपर नहीं चढ़ पाएगा। एक दो तीन, और फोर्थ इलेक्ट्रॉन ऊपर जाने की बजाय पेयर कर जाएगा, क्योंकि डेल ओ पेयरिंग एनर्जी से ज्यादा है, इसलिए पेयरिंग हो जाती है। तो यहां पर लिख लेना पेयरिंग हो जाती है भाई, ठीक है। तो यहां पर कोई पेयरिंग नहीं होगी, इधर नो पेयरिंग और इधर पेयरिंग प्रेजेंट होगी। यही तो बात आपने पढ़ी है, यही तो बात बच्चे आपने पढ़ी है कि भाई ये D six low spin, low spin में आपने क्या किया, पेयर बना दिए, ऊपर इलेक्ट्रॉन को चढ़ाया ही नहीं, तो लो स्पिन में ही हमने कहा है कि इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जाएगा, नीचे बैठ जाएगा, और हाई स्पिन में ऊपर इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, ठीक है भाई। अब क्वेश्चन कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, अभी हमने सार पढ़ लिया है कि भाई ये ये चीजें हैं हमारे पास, डेल्टा ओ है, CFSE है, कुछ ना कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आइए एक बार मैं आपको थोड़ा सा और रूबरू करा दूं। जैसे कि ये क्वेश्चन जैम का क्वेश्चन है भाई, M N H two O six, पहले तो आप थोड़ा सा यही कर लो, है ना, इसकी CFSE निकालो।
CFSE क्या होगी? आपको सबकी क्या करनी है, CFSE निकालनी है बच्चे, CFSE निकालनी है। ये जैम का क्वेश्चन है बच्चे, जैम का क्वेश्चन है, NAT में आया है, कुछ नहीं गिवन है, M N H two six two positive आपको मान लो गिवन है, इसकी CFSE। तो अब आपको लो स्पिन हाई स्पिन कैसे डिसाइड करना है, ताकतवर लिगेंड और कमजोर लिगेंड। और ये आपने vbt में जैसे देखा था कौन ताकतवर लिगेंड और कौन कमजोर लिगेंड है, उस तरीके से। तो यहां पर पानी का मॉलिक्यूल कैसा है, स्ट्रॉन्ग है या वीक है? अगर वीक फील्ड लिगेंड होगा, अगर वीक फील्ड लिगेंड होगा तो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा तो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएगा। बहुत सिंपल सी बातें हैं भैया, कोई ऐसी बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत साधारण सी बातें हैं और सबसे बड़ी बात बहुत मजेदार बातें हैं। आइए देखते हैं M N S two six. तो ये भाई क्या है, ताकतवर या कमजोर? सर कमजोर ही तो है, बिल्कुल सही। This is weak field ligand, ये आपका क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है। और M N plus two oxidation state में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे भाई, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बच्चे, डी फाइव होंगे। क्या आंसर आया आप लोगों का, कितनी CFSE है? अभी तक तो आंसर आ जाना चाहिए था। चलिए कोई बात नहीं, देखते हैं यहाँ पर जिनका आ गया बहुत बढ़िया, पांच इलेक्ट्रॉन यहाँ पर। हमेशा आराम से सब्र करके चीजें बनानी है, कोई जल्दबाजी नहीं, ठीक है। हाई स्पिन उन्होंने कहा है, क्या कहा है भाई, हाई स्पिन उन्होंने कहा है, तो पांच इलेक्ट्रॉन एक दो तीन चार पांच यहां पर थे। अब कमजोर लिगेंड है, वीक फील्ड लिगेंड है, हाई स्पिन बनेगा, एक दो तीन चार पांच, कोई पेयर है नहीं तो पेयरिंग एनर्जी की समस्या भी नहीं है। और अगर आपको पेयरिंग एनर्जी क्वेश्चन में गिवन ही नहीं है ना बच्चे, तो उसकी सिरदर्दी लेनी ही नहीं है। अभी तक कोई भी जैम में ऐसा क्वेश्चन ही नहीं है जहां पर पेयरिंग एनर्जी का CFSE में कोई इंक्लूजन मतलब कि रोल हो रहा हो, मतलब उसको न्यूमेरिकल में उसका यूज हुआ, क्योंकि गिवन ही नहीं था, तो उसके बिना भी चीजें चल जाएंगी। मगर हाँ कभी आया तो आपको वो पी निकलता कैसे, बस इतना प्यारे बच्चे पता होना चाहिए आपको, ठीक है। आइए CFSE देखते हैं भाई, कितने इलेक्ट्रॉन है टी टू जी में, ये आपका होता है सर टी टू जी, और ये अब हम बार बार ये बेसिक बातें नहीं करेंगे, टी टू जी और ये ई जी, तीन इलेक्ट्रॉन है टी टू जी में, कंट्रीब्यूशन कितना बताया था, minus zero point four del O बताया था सर, और ई जी में कितना है, दो है, कंट्रीब्यूशन कितना बताया था, zero point six del O बताया था, ये तो कुछ जीरो हो जाएगा, minus one by two del O plus one by two del O, cut पिट कर आंसर आता है जीरो। और आंसर जो बॉक्स में आपको भरना था ना, वो जीरो ही आंसर भरना था। NAT का क्वेश्चन था ये जैम में, न्यूमेरिकल आंसर टाइप का क्वेश्चन था, न्यूमेरिकल आंसर टाइप का जैम के अंदर ये क्वेश्चन था, तो ऐसे हैंडल आपको करना था। बताओ, बहुत सिंपल, कोई भी समस्या, कोई दिक्कत, कोई परेशानी इसमें किसी को भी भाई। चलिए अब आपको एक आधे क्वेश्चन और देखते हैं, जैसे कि लेट सपोज इन दोनों की CFSE आपसे पूछ रहा हूं, मान लो आपको पूछा Fe H two O six two positive मान लो हमने लिया है, ठीक है जी। और लेट सपोज यहां पर हमने लिया है क्या, cobalt H two O six three positive लेके देखते हैं एक बारी। एक बारीक सी बात मुझे आपसे जाननी है, उम्मीद है आप बता दोगे। पहले तो इन दोनों का बताओ भाई, पहले तो इन दोनों का बताओ कितनी CFSE आएगी, है ना, in terms of delta O ही आएगा। इसका आंसर कैसा आएगा, इसका आंसर आएगा sir CFSE is equal to minus जरूर आएगा, एक्स आएगा, डेल ओ आएगा, ऐसा आंसर इसका आएगा, ठीक है। यानी कि आपको ये एक्स क्या है यही फाइंड आउट करना होता है। ऐसा मान लो क्वेश्चन बन सकता है, इस फॉर्म में आपको दे दिया, आपसे पूछ लिया कि भाई ये एक्स क्या है, तो इस फॉर्म में इसका आंसर आता है हमेशा, ठीक है। आइए निकालते हैं कितना हुआ भाई, F E H, F E two positive हो गया जी, डी सिक्स है, डी सिक्स है, बहुत बढ़िया। पानी का लिगेंड एच टू ओ कैसा है, कमजोर या ताकतवर, कमजोर है या ताकतवर है, कमजोर ही है, यानी कि इसको क्या कहोगे आप, वीक फील्ड लिगेंड बच्चे इसको कह दोगे, बिल्कुल सही सर। अब इसको स्प्लिट करवा दो, यहां पर आपने लिया इस तरीके से पांच ऑर्बिटल जो डिजनरेट है, फिर इन दोनों को स्प्लिट करा दिए इस तरीके से, ठीक है। तो अब क्या किया, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, यहाँ पर एक दो तीन, ऊपर चढ़ाऊं या नहीं चढ़ाऊं भाई, वीक फील्ड लिगेंड है तो ये क्या बनेगा, हाई स्पिन बनेगा, चार पांच और बच्चा छह। CFSE बता दो सर, पेयरिंग एनर्जी तो होनी नहीं है, तो CFSE अगर हम निकालें कितनी आ जाएगी भाई CFSE, आइए देखते हैं। चार इलेक्ट्रॉन का contribution minus zero point four del O और दो इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन कितना, zero point six del O बच्चे, यानी कि फोर, ये कितना आया माइनस वन पॉइंट सिक्स, ये आया वन पॉइंट टू, यानी कि ये आया minus zero point four del O. Clear है, स्कोर देख लेते हैं, आइए समझते हैं। कोबाल्ट थ्री पॉजिटिव और पानी का रिश्ता, अरे सर मजा आ गया, कमजोर या ताकतवर सर, पानी का मॉलिक्यूल पर्टिकुलरली कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ यहां पर, क्योंकि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन चली गई है, प्लस टू में तो हर किसी के साथ ही वीक है, मगर इधर पर्टिकुलरली प्लस थ्री के साथ स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो जाता है। ये जस्ट थोड़ी देर पहले बच्चे आपने पढ़ा है, vbt में हमने पढ़ा है। तो अब कोबाल्ट प्लस थ्री की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, अब इसमें भी कोई समस्या नहीं होनी चाहिए भाई। कोबाल्ट होता है D seven S two, cobalt में से तीन इलेक्ट्रॉन घुमाओगे मतलब बाहर फेंकोगे, है ना, तो कितना बनेगा, डी सिक्स बनेगा। अब डी सिक्स को आपको भरना है, तो अब बार बार आपको इस तरीके से समझना होगा, ये एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, और यहां पर इस तरीके से लो स्पिन बनेगा। अब बच्चे अगर आपको पेयरिंग नहीं गिवन है, पी आपको पता आएगा मगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो उसकी सिरदर्दी लेनी भी नहीं है, आपको डायरेक्ट आगे बढ़ना है। तो इसकी CFSE कितनी हो गई, इसकी CFSE हो गई six electron minus zero point four del O बच्चे, यानी कि minus two point four del O, ठीक है। अब मुझे बताओ किसकी CFSE ज्यादा, इसकी या इसकी? Minus two point four del O ज्यादा है या माइनस जीरो पॉइंट फोर? ध्यान रखना यहां पर ये माइनस वाली गड़बड़ मत खा जाना।
CFSE इसी की ही ज्यादा है, minus zero point four, minus just energy sign represent कर रहा है कि एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है, स्टेबलाइज्ड फैक्टर ऐड कर रहा है कि हाँ भाई इतने पॉइंट से इत-, ये जो माइनस का साइन है ये जस्ट ये ऐड कर रहा है कि एनर्जी स्टेबलाइज हो रही है, मतलब ऑर्बिटल्स टी टू जी क्या है स्टेबलाइज हो रहे हैं, नीचे स्टेबलाइज ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो माइनस साइन को आपको कम नहीं बता देना, यूँ मत कहना कि सर माइनस में जो चीज ज्यादा होती है असल में वो कम है, ऐसा नहीं है। सीएफएससी अभी भी इसी की ही ज्यादा बताई जाएगी, क्वेश्चन बन सकता है किसकी सीएफएससी ज्यादा, तो इसकी माइनस को नेग्लेक्ट कर देना, मैग्नीट्यूड से आंसर करना भाई, ठीक है, क्लियर है यहां तक। ये हमारा डन हुआ है, देख लो एक बारी, एक क्वेश्चन इसका और देखते हैं, एक ही एग्जांपल और देख लेते हैं। लेट सपोज आपको ये पूछा गया है copper H two O six two positive, कोई भी लिगेंड भी बदल सकता है, स्ट्रॉन्ग भी कोई भी लगा सकता है ना, कोई भी लगा सकता है। अब यहां पर तो चलो मान लो ये लगा दिया या फिर ये भी कर दिया, सी एन कॉपर के साथ मान लो एन ओ टू सिक्स कर दिया और यहां पर क्या कर दिया फोर नेगेटिव कर दिया। तो बच्चे इधर तो कोई सिरदर्दी लेनी ही नहीं है, क्यों? क्योंकि सर ये डी नाइन सिस्टम है, चाहे आप इसको ऐसे वीक फील्ड लिगेंड बना लो, है ना, ये तो वीक फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग होगी नहीं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और एक नौ, या फिर इसको अगर आप कह रहे हो कि भाई ये कम ताकतवर लिगेंड है तो एक दो तीन चार पांच छह, अभी भी यहां पर ये क्या है कॉपर प्लस टू ही है, डी नाइन सिस्टम ही है, तो इलेक्ट्रॉन तो अभी भी ऐसे ही आएंगे। तो ये डी एट डी नाइन इधर तो डी टेन इधर चलता ही नहीं है strong field ligand, D one D two D three कोई strong field weak field ligand का कॉन्सेप्ट नहीं है, D eight D nine D ten कोई strong field weak field ligand का नहीं है। हाँ D four D five D six और डी सेवन यहां पर स्ट्रॉन्ग और वीक का कॉन्सेप्ट आता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये एक ही बात है, किसी का भी सीएफएससी निकाल लो, किसी की भी सीएफएससी निकाल लो, कितनी आएगी सर सीएफएससी आएगी कितने, सिक्स इलेक्ट्रॉन है नीचे यानी कि minus zero point four del O बच्चा, और तीन इलेक्ट्रॉन है ऊपर यानी कि कितना zero point six del O. P को बस अब भूल जाओ, बार बार वो यूज भी नहीं आएगा, उसको बस पता होना चाहिए था कि ऐसा बनता है अगर कभी पी दिखा तो। तो ये कितना आएगा minus two point four del O plus one point eight del O, यानी कि ये बना कितना माइनस का जीरो पॉइंट सिक्स डेल ओ, ठीक है जी। इसका अब देखते हैं क्वेश्चन कैसे और कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। देखो डेल्टा ओ ये वाली चीज आप देख रहे हो भाई, ये इनके बीच में कुछ क्वेश्चन बन सकता है सीएफएससी और डेल्टा ओ, है ना। सीएफएससी है crystal field splitting and crystal, चलिए, तो इसके बाद आप ये देखेंगे कि भाई क्वेश्चन बन कैसे सकते हैं ना, ये क्वेश्चन और कैसे बन सकते हैं, लाइक CFSE और डेल ओ में क्या बन सकता है। CFSE is our crystal field stabilization energy, ये डेल ओ क्या है ये भी हम बात करते हैं, आइए समझते हैं बच्चे। तो एक चीज ध्यान रखना, आपसे जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो क्वेश्चन ये बहुत ज्यादा बन सकते हैं कि भाई ये आपका हो गया क्या CFSE, या फिर आप ये कह दो ये डेल ओ हो गया और इधर हो गया CFSE। तो बच्चे आपसे ना ये क्वेश्चन बनने के बहुत ज्यादा चांसेस है कि ये गिवन हो और ये पूछ ले, डेल ओ गिवन करके CFSE पूछ ले, या CFSE का कुछ गिवन हो और डेल ओ पूछ ले, ठीक है। अब ये जनरली नेगेटिव में रहेगा, ये ध्यान रखना, ये जनरली आपका क्या रहेगा, पॉजिटिव में रहेगा। और एक छोटा सा रिलेशन भी, एक यूनिट कन्वर्जन भी आएगा, जैसे कि वन किलो जूल, ये ध्यान रखना भाई आगे यूज होने वाला है, one kilo joule mole inverse is equal to eighty three point seven centimetre inverse, ये क्वेश्चन में आपके यूज होंगे, है ना। मान लो कि आ, इसको आपको सेंटीमीटर इनवर्स दे दिया और ये किलो जूल मोल इनवर्स में है, तो इसका कन्वर्जन है ना, तो कैसे होगा वो एक यूनिट कन्वर्जन आपको ध्यान रखना है। अब बच्चे एक चीज और ध्यान रखना, ये डेल ओ कितनी चीजों से डिपेंड कर सकता है ना, ये किस किस नाम से जाना जा सकता है वो मैं आपको बता देता हूं। जनरली सेंटीमीटर इनवर्स से होता है, ये डीडी ट्रांजिशन के नाम के से भी गिवन हो सकता है, है ना, ये डीडी ट्रांजिशन के नाम से भी आपको गिवन हो सकता है। ये आपको गिवन हो सकता है किससे, crystal field Splitting के नाम से आपको गिवन हो सकता है, crystal field Splitting के नाम से आपको बच्चे गिवन हो सकता है कि भाई crystal field Splitting की वैल्यू इतनी है, या पर्टिकुलरली डेल ओ भी गिवन हो सकता है। अभी हम देख रहे हैं कि कितनी चीजों से ये गिवन हो सकता है, ठीक है। हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि कितनी चीजों से ये डेल ओ रिप्रेजेंट किया जा सकता है। फिर क्वेश्चन पे हम टूट पड़ेंगे, बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक है सर, पहले थोड़ा बेस बना लो फिर क्वेश्चन पे टूट पड़ना, सीधा क्वेश्चन पे टूट पड़ना बेवकूफी है, है ना, ये ऐसे मत किया करो भाई, कभी भी मत किया करो। या फिर ना ये लैम्डा मैक्स पे भी जा सकता है, लैम्डा मैक्स के रूप में, क्योंकि लैम्डा मैक्स क्या होता है, सेंटीमीटर या नैनोमीटर में आपको गिवन होगा, किसी भी चीज में गिवन होगा, लेट सपोज नैनोमीटर में गिवन है तो आप उसको सेंटीमीटर में ले जाओगे और उसको सेंटीमीटर इनवर्स में कर दोगे तो वो आपका क्या आ जाएगा, डेल ओ आ जाएगा। जस्ट लिखो, ऐसे लिखो, अभी और समझ में आएगा, जस्ट ऐसे एक बार लिख लो कि नैनोमीटर में गिवन होके इस तरीके से जा, जा सकता है, ठीक है। डीडी ट्रांजिशन हो गया, या फिर ये मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन के नाम से दिया जा सकता है, मैक्सिमम इन टर्म से ये रिप्रेजेंट हुआ जा सकता है। मैं जस्ट ये बता रहा हूं, आप घबराना मत, बस मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन, ठीक है। जनरली इसकी यूनिट सेंटीमीटर इनवर्स में आपको मिलेगी क्वेश्चन में, हाँ वो किसी में भी पूछवा सकता है, वो किलो जूल में भी दे सकता है इसको और फिर सेंटीमीटर इनवर्स में पूछ सकता है, तो यूनिट कन्वर्जन मैंने आपको दे दिया है। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये डेल ओ और CFSE के बीच में रिलेशन आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, ये चीज गिवन होके ये चीज पूछी जा सकती है। ये जनरली नेगेटिव में रहेगी, क्यों? क्योंकि एक नेगेटिव में ही रहेगी, हमेशा नेगेटिव में रहेगी, क्योंकि एक एनर्जी साइन है ना, एनर्जी का स्टेबलाइजेशन होना यहाँ पर दिख रहा है, तो ये नेगेटिव में रहेगी और ये हमेशा पॉजिटिव में रहेगी। और इसको लिखने के इतने सारे तरीके हो सकते हैं, जैसे कि एक सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपके सामने रखता हूं, एक छोटा सा क्वेश्चन रखता हूं, ठीक है।
यहां पर एक मैंने लिया, एक कॉम्प्लेक्स है ना, ध्यान से जो अभी हमने पढ़ा है उसी को यूज करके ये गेट में ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है। डाटा एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है बट स्टिल हम ले लेंगे कुछ। A complex T I H two O six three positive has maximum adsorption, has maximum maximum absorption, ठीक है, maximum absorption at 20725 centimeter inverse. Find the CFSE. CFSE आपको फाइंड आउट करनी है किसमें बच्चे, किलो जूल मोल इनवर्स में। ऐसा मान लो एक बेसिक सा क्वेश्चन आया, एक छोटा सा क्वेश्चन मान लो आपके पास आया है ना, ये छोटा सा क्वेश्चन आया है। अब यहां पर आपने मैक्सिमम, अच्छा एब्जॉर्प्शन ही कर लो भाई इसको ना। अब यहां पर आपको डेल ओ गिवन है क्योंकि वो पॉजिटिव में है, ये आपको गिवन है डेल ओ, और सीएफएससी आपसे पूछ लिया, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। टीआई, पहली बात तो ये सर कितना है, क्या हुआ, डी वन सिस्टम बना बच्चे, ये हो गया है आपका क्या सर, डी वन हो गया। इसको इधर से ले लो ताकि हमारे पास पूरा ब्लैक बोर्ड रहे भाई, ताकि हम पूरा क्वेश्चन अच्छे से कर पाए। एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, सीएफएससी कितनी बताएं इसकी भाई, सीएफएससी कितनी हो गई, सीएफएससी हो गई सर इसकी that is 0.4, one electron target कर रहा है, one electron present in 0.4 del O, यानी कि सीएफएससी आपके पास आ गई है कितनी, माइनस 0.4 डेल ओ। अब आप डेल ओ को क्या लिख सकते हो, 20725 लिख सकते हो। ये जनरली आपको अभी हमने कहा कि मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन के रूप में भी वो दे सकता है, तो आप समझोगे क्या कि वो डेल ओ ही है। तो यहां पर आप बच्चे क्या लिख सकते हो, माइनस जीरो पॉइंट फोर इंटू में कितना हो गया, ये हो गया मल्टीप्लाई में 20725 सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है। तो यहां से आपकी सीएफएससी कितनी निकल के आई भाई, सीएफएससी यहां से अगर हम कैलकुलेट करें, आपकी सीएफएससी को अगर हम कैलकुलेट करते हैं बच्चे, ये हो गया है आपके पास 0.4 इंटू में 20725, 20725, यानी कि आपकी जो सीएफएससी निकल कर आ गई है वो कितनी निकल के आ गई है, वो आई है minus eight two nine zero centimetre inverse. मगर क्वेश्चन में क्या गिवन है, किलो जूल मोल इनवर्स, तो क्या करोगे भाई, क्या करोगे सर, आपको बताया है अभी अभी आपको बताया है कि भाई वन किलो जूल मोल इनवर्स में, वन किलो जूल मोल इनवर्स में बच्चा कितना होता है, 83.7 सेंटीमीटर इनवर्स होता है। तो एक सेंटीमीटर इनवर्स में कितना किलो जूल होगा, one by eighty three point seven किलो जूल मोल इनवर्स आ जाएगा। ये आपको सेंटीमीटर इनवर्स में है, अगर आपको इसको किलो जूल में लेकर जाना है तो क्या करने वाले हो आप, करोगे माइनस एट टू नाइन जीरो, यहां पर डिवाइड कर दो कितने से, 83.7 से आप इसको डिवाइड कर दोगे। अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो ये जस्ट हमने क्वेश्चन, ये पीवाईक्यू नहीं है भाई, ये जैम का पीवाईक्यू नहीं है, पीवाईक्यू हम दिखा देंगे। यहां पर ये कितना आंसर बनेगा, ये किलो जूल मोल इनवर्स में आपको आंसर बनेगा। मतलब क्या, मतलब है कि हो सकता है ये डेल ओ के रूप में भी मेंशन हो, हो सकता है सिंपल डेल ओ के रूप में भी मेंशन हो, वहां से भी क्वेश्चन आ सकता है। जैसे कि एक क्वेश्चन देखते हैं, जैम का ही है ये, अभी बाद में देखेंगे। ये वाला क्वेश्चन देखो, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जैम का है 2015 का। कि क्वेश्चन में कहा है कि given that the crystal field stabilization energy कितना है भाई, cobalt H two six two positive का seven three six zero centimetre inverse. अब यहां पर इन्होंने गिवन क्या है, इन्होंने गिवन कर दिया सीएफएससी। बच्चा अगर सीएफएससी गिवन है तो आपको नेगेटिव लेकर ही मानना है कि वो 7360, अदरवाइज जब क्वेश्चन करने जाओगे तब इस नेगेटिव का यूज करना ही करना पड़ेगा, वरना आपका डेल ओ नेगेटिव में आने लग जाएगा, वो गड़बड़ है। तो यहां पर क्या हुआ, कोबाल्ट एच टू सिक्स है ना, ये है भाई आपके पास कोबाल्ट एच टू ओ सिक्स, क्या आएगा आंसर, कर सकते हो आपको डेल ओ निकालने के लिए उन्होंने सिंपल कहा है, यानी कि cobalt two plus with D seven. पानी को क्या लोगे, ताकतवर या कमजोर, ताकतवर लोगे या कमजोर लोगे, कमजोर है भाई, वीक फील्ड लिगेंड है, तो ये क्या बनेगा, हाई स्पिन बनेगी। मतलब कि इसको अब हम डायरेक्ट स्प्लिट कर ऐसे लिखेंगे, एक दो तीन चार पांच, हाई स्पिन, हाई स्पिन बना यहां से हमारा, तो इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा बच्चे, ऊपर चला जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह और सात, सात इलेक्ट्रॉन इस तरीके से हो गए। सीएफएससी बता दो जरा एक बारी, सीएफएससी आपकी कितनी आई, सीएफएससी यहां से आई भाई, पांच इलेक्ट्रॉन है, पांच इलेक्ट्रॉन हमारे पास है, पांच इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन कितना है, पांच इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन यहां से हो गया minus zero point four del O, ठीक है, और दो इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन यहां से बच्चे आपके पास हो गया, दो इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन हो गया जीरो पॉइंट सिक्स डेल ओ, ठीक है। ये कितना आया, ये आया आपका minus two point zero plus one point two, यानी कि minus zero point eight del O आपके पास आ गया क्या, सीएफएससी, ठीक है। इसको नेक्स्ट पेज पर ले जाते हैं, है ना, या फिर यहां से सीएफएससी का डाटा हम लेंगे। सीएफएससी आपको गिवन है, ये आपके पास आ गया minus zero point eight del O, ये आपको कितनी गिवन है, सेवन थ्री सिक्स जीरो। अब बच्चे नेगेटिव नहीं लिखोगे ना तो ये नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल नहीं होगे, इसलिए यहां पर आपको नेगेटिव लिखना पड़ेगा, ध्यान रखना। तो ये आपके पास कितना गिवन था, सेंटीमीटर इनवर्स, और यहां पर हो गया minus zero point two del O, minus से माइनस कैंसिल। डेल ओ बच्चा कितना आया, सेवन थ्री सिक्स जीरो अपॉन में जीरो पॉइंट एट सेंटीमीटर इनवर्स। अब कितना होगा भैया, ये एक बार देख लो इसको कितना होगा, Seven three six zero divided by point eight, यानी कि ये आ गया भाई लगभग nine two zero zero centimetre inverse. क्या मैं ये आंसर भर के आऊं? क्या मैं ये आंसर भर के आ जाऊं? मैं गड़बड़ कर दूंगा अगर ये आंसर करूंगा तो। क्यों? क्योंकि यूनिट बच्चा जो उन्होंने पूछी है वो क्या है, वो है किलो जूल मोल इनवर्स में हमें आंसर करना था। तो अब आपको ये बात मालूम है, ये बात आपको मालूम है कि एक किलो जूल मोल इनवर्स में हमारे पास 83.7 सेंटीमीटर इनवर्स है। तो अगर मेरे पास किलो जूल से सेंटीमीटर में ले जाना होता है तो मैं 83.7 से मल्टीप्लाई करता हूं, मगर सेंटीमीटर से किलो जूल में लेके जाना होगा तो बच्चे डिवाइड करना पड़ेगा ना। तो यानी कि डेल ओ कितना आ गया, 9200 डिवाइडेड बाय 83.83.7। जस्ट हमने ये लिखा है भाई, खुद से लिखा है 83.7, यूनिट कन्वर्जन है हमारा। कितना आया आंसर? ये आ गया लगभग 109.9। हाँ जी बिल्कुल ठीक है भाई, बिल्कुल ठीक आंसर ही है। क्यों? क्योंकि इसकी यूनिट, इसका जो आंसर उन्होंने गिवन था, इनका जो आंसर बॉक्स में गिवन था वो कितना आंसर गिवन था, वो आंसर रेंज गिवन थी 109 टू 110, है ना। यूनिट किलो जूल मोल इनवर्स में लेके जानी होती है, ध्यान रखना। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस दो तीन चीजों का ध्यान रखना है कि दिया क्या हुआ है, या तो डेल ओ से रिलेटेड बातें करेगा गिवन होगी, या सीएफएससी पूछ लेगा, या फिर सीएफएससी पूछकर डेल ओ, सीएफएससी देकर डेल ओ से रिलेटेड बातें कर लेगा। अब एक और आपको चीज, एक और क्वेश्चन कराता हूं जिसमें आपको मजा आ जाएगा वो क्वेश्चन, मगर हाँ बच्चे आपको थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा इसमें कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा। जैम 2018 का है, पर मजेदार है भाई, मजा आएगा क्वेश्चन देख के। एग्जैक्ट आंसर आते हैं इसके, सबसे बड़ी बात है अगर ये निकल रहे हैं तो बिल्कुल सही होते हैं। पढ़ते हैं क्वेश्चन को, मैं भी पढ़ता हूं। Magnitude of crystal field stabilization energy, आपको मैग्नीट्यूड पूछा है 7680, हाँ 7680। अच्छा पिछले क्वेश्चन में कितना था? अच्छा इसमें 7360 था, तो मतलब लगभग सेम ही गिवन है, साल बदल गए मगर डाटा सेम है लगभग। 7680 आपको सीएफएससी गिवन है। चलिए सर कोई बात नहीं, 7680, और जब हम क्वेश्चन करेंगे तो जाहिर सी बात है यहां पर माइनस, और हो सकता है अगली बार यहां पर किलो जूल मोल इनवर्स से दे दे, है ना, वो आपको यूनिट के लिए हैंडल करवा सकता है, तो आप ध्यान रखना। आपको वेवलेंथ लैम्डा मैक्स पूछा है, लैम्डा मैक्स आपको पूछा है, तो लैम्डा मैक्स तो सर कहीं ना कहीं आपके पास, और यूनिट क्या है भाई, नैनोमीटर में आपसे पूछी है, तो नैनोमीटर में आएगी। तो आप यहां से क्या कर सकते हो, सीएफएससी से आप डेल ओ तक घूम के आ सकते हो। अगर आप डेल ओ चले जाओगे तो डेल ओ की यूनिट क्या रहेगी, सेंटीमीटर इनवर्स रहेगी। अब ध्यान रखना लैम्डा मैक्स जनरली आप इस तरीके से इनमें ये समझ सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये कर दोगे जब आप वन बाय सेंटीमीटर, इसकी सेंटीमीटर इनवर्स हो गई यूनिट, तो लैम्डा मैक्स यहां पर आपका कितने में आने लग जाएगा, सेंटीमीटर में आने लग जाएगा, और उसको आप नैनोमीटर में कन्वर्ट कर दोगे।
ये होगा पाथ पूरे क्वेश्चन का। इस सीएफएससी से डेल ओ का डाटा निकलेगा, डेल ओ सेंटीमीटर इनवर्स में होगा, लैम्डा मैक्स को आप नैनोमीटर में लोगे, पर नैनोमीटर से पहले सेंटीमीटर में उसको लोगे, जस्ट रेसिप्रोकल कर देंगे डेल्टा ओ का। रेसिप्रोकल करते ही सेंटीमीटर इनवर्स वाली चीज सेंटीमीटर में बदल जाएगी, और जैसे ही मुझे कुछ सेंटीमीटर का मिल गया है यानी कि वो वेवलेंथ की यूनिट हो गई है। जस्ट सेंटीमीटर आना है तो वो एक वेवलेंथ की यूनिट हो गई है, है ना। तो अब उस सेंटीमीटर को उठा के नैनोमीटर में नहीं कन्वर्ट कर सकते, कितना इजी तो है। सीएफएससी गिवन है, डेल ओ निकालोगे वो सेंटीमीटर इनवर्स में आएगा, सेंटीमीटर इनवर्स को घुमा दूंगा तो सेंटीमीटर बन जाएगा, अब सेंटीमीटर वेवलेंथ की यूनिट बन जाएगी, और सेंटीमीटर को नैनोमीटर में कन्वर्ट करना तो मेरे प्यारे बच्चों को आता ही होगा। चलिए शुरू करते हैं, कैसे होगा आइए देखते हैं। 7680, ओके ठीक है भाई, यहां पर आपने लिया T I H two O six three positive, बहुत बढ़िया भाई। बच्चे एक पहले ध्यान रखना, क्वेश्चन से घबराना नहीं है। क्वेश्चन देख के ना एक अंदर से खुशी होनी चाहिए कि हाँ कुछ ट्राई करने को मिल रहा है, एक घबराहट नहीं होनी चाहिए भाई। ये मतलब एक दो फीलिंग है, अच्छी बुरी। क्वेश्चन देख के बस बहुत सिंपल सी बात, अच्छी बुरी में से अच्छी वाली फीलिंग आपके मन में होनी चाहिए कि हाँ क्वेश्चन है, इससे घबराने का नहीं, अरे यार फिर से अपने आप को जज करना पड़ेगा, ये बिल्कुल नहीं भाई, ऐसा नहीं। जज खुद को मस्त करो यार, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से समझो चीजों को, घबराया मत करो बस। ये क्या हो गया भाई, T I three positive sir, school teacher very cruel, D one S two D two S two, D two S two में से तीन इलेक्ट्रॉन घुमा दोगे तो कितना बन जाएगा, डी वन बन जाएगा, तो मेरा डी वन है ये, बहुत बढ़िया। इसको अब स्प्लिट कर देते हैं, एक दो तीन एक दो, इलेक्ट्रॉन लिख दो, यहां पर हमने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया। सीएफएससी कितनी आ गई भाई, सीएफएससी सिंपल सी आ गई, वन इलेक्ट्रॉन का contribution minus zero point four del O, यानी कि सीएफएससी, सीएफएससी की यहां पर सीएफएससी का फॉर्मूला बन गया कितना, minus zero point four del O. अरे बहुत बढ़िया भाई, बहुत सिंपल सी बात है। ये यूनिट आपको गिवन है minus seven six eight zero, that is minus zero point four del O. आराम से सारी चीज रीचेक कर लिया करो भाई, यूनिट कहीं कन्वर्ट ना हो जाए। सेवन सिक्स एट जीरो ठीक है, माइनस में इसलिए क्योंकि सीएफएससी है, ठीक है, वरना कैंसिल नहीं होगी ना चीजें। अब देखो अगर आप मान लो यहां पर माइनस नहीं लगाते हो, एक बात सोचो, यहां पर आप माइनस नहीं लगाते हो तो डेल ओ माइनस में आ जाएगा, लैम्डा माइनस में आ जाएगा और वेवलेंथ माइनस में नहीं आ सकता, इसलिए सीएफएससी के साथ यहां माइनस लगता है। ये आपका कैंसिल हो गया और यहां से बच्चे डेल ओ कितना आ गया, डेल ओ आ गया आपका seven six eight zero divided by zero point four. अब इसको कर लो, इसको यहां से अगर हम करते हैं seven six eight zero divided by point four, यानी कि ये आ गया लगभग सर one nine two zero zero centimetre inverse, ठीक है। अब मैं लैम्डा मैक्स अगर मैं निकाल रहा हूं तो मैं क्या करूंगा, इसको घुमा दूंगा, nine two zero zero centimetre inverse को घुमा दूंगा, तो ये कितना बन जाएगा भाई, one divided by one nine टू जीरो जीरो, यानी कि ये लगभग बन गया लैम्डा मैक्स कितना बन गया। अब सेंटीमीटर ऊपर जाके कितना बन जाएगा, यूनिट तो बन जाएगी सर सेंटीमीटर, सेंटीमीटर इनवर्स ऊपर जाके सेंटीमीटर बन जाएगा। आंसर यहां पर बन रहा है 5.20 इंटू में टेन टू पावर माइनस फाइव। बहुत बढ़िया, ये आ गया मेरा क्या वेवलेंथ। मगर जज्बाती नहीं होना है, जज्बाती इमोशनल, इमोशनल नहीं होना है बच्चे। अब क्या करो, सेंटीमीटर को नैनोमीटर में, एक नैनोमीटर में जी ten to power minus nine metre होते हैं, तो एक नैनोमीटर में कितने सेंटीमीटर होंगे, ten to power minus seven centimetre. मैं इसको अगर फाइव की जगह टेन टू पावर माइनस फाइव की जगह टेन टू पावर माइनस सेवन लिख दूं तो कितना अच्छा होगा। और लिखना आसान है, इसको आप हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई कर दो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, दिख रहा है भाई, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और हंड्रेड से ही डिवाइड कर दिया। हंड्रेड से डिवाइड करने वाला ऊपर चला गया, लैम्डा मैक्स यहां पर 5.20 से बन गया 520 और ये बन गया ten to power minus seven centimetre. इस पूरे को नैनोमीटर लिख सकते हैं। तो आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया बच्चे 520 नैनोमीटर। और एग्जैक्ट यही यूनिट यहां पर मेंशन थी, इसका आंसर 520 से 521 तक मेंशन है आई थिंक। तो ये आंसर जो होगा वो कितना होगा यहाँ पर 520 नैनोमीटर। ठीक है, एक बार आंसर कितना मेंशन था इसका, हाँ 520 से 521, 520 टू 521 रेंज दी थी उन्होंने, 520 टू 521 रेंज दी थी, तो लगभग इतना ही आया हमने, अ, 520 नैनोमीटर हमारा सिंपल सा एक आंसर था। ठीक है, एक बार देख लो इसको। ठीक है, डन है ये। चलिए आगे देखते हैं, इस टाइप के बच्चे न्यूमेरिकल आ सकते हैं। डेल ओ देकर आपसे, अ, CFSE पूछ सकता है, CFSE देके डेल ओ, इस टाइप का कुछ भी मटेरियल आपसे आ सकता है। थोड़ा सा बस यूनिट का देख लेना, एक कन्वर्जन आपको बताया वो देख लेना। इक्वेशन ऑलरेडी हम डन कर चुके हैं। नेक्स्ट बच्चे अब आपको पढ़ना है कि सर स्प्लिटिंग टेट्राहेड्रल डायग्राम में कैसे होती है, tetrahedral sorry splitting diagram in tetrahedral complexes, मतलब कि टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में बच्चे कैसे स्प्लिटिंग डायग्राम पढ़ेंगे। ठीक है, तो अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, स्प्लिटिंग कैसे होगी टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में। तो सबसे पहले कुछ पॉइंट्स, जैसे ऑक्टाहेड्रल में आपने बताया था कि भाई हम मेटल हैं, है ना, लेट सपोज हम मेटल हैं और एक कमरे में हम बैठे हैं, क्यूब में अपने आप को, अ, समझ लो, तो मेटल बैठा है, लिगेंड्स छह जगह से आ रहे हैं और सिक्स फेसेस से आ रहे हैं। तो मेटल की लोब्स एक्सिस, जो एक्सिस के लोब थी वो कौन सी लोब थी, एक्सियल लोब्स थी, एक्सियल ऑर्बिटल से। तो लिगेंड मेटल के एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट कर रहे थे। तो सर इसमें लिगेंड कहां से आएंगे और किस ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे, तो सबसे पहला पॉइंट जो आप लिखोगे यहां पर बच्चे जो लिगेंड आते हैं वो सामने से नहीं आते, अल्टरनेट कॉर्नर से आते हैं। मान लो मैं मेटल हूं, उस कॉर्नर से आएंगे, फिर उस कॉर्नर से आएंगे तो इस कॉर्नर से नहीं आएंगे, नीचे वाले कॉर्नर से आएंगे, अल्टरनेट कॉर्नर से आएंगे। तो यहां पर लिख लेना ligands approach Approach towards metal, metal से अप्रोच करते हैं from alternate corner, alternate corner से जी वो आते हैं। ठीक है बच्चे, जैसे कि हम बनाते हैं एक, एक क्यूब बनाते हैं वापस से, वैसा ही जो आपने वहां पर बनाया था वैसा ही एक शानदार सा साफ सा स्वच्छ भारत अभियान यहां पर हमने ये बनाया इस तरीके से, एक दो, इस तरीके से आपने क्या बना दिया। ठीक है भाई, ये हो गया इधर, ये हो गया इधर, ये हो गया बच्चे इधर, और ये हो गया इधर। बीच में मेटल को विराजमान कर दिया, ये बिठा दिया मेटल। ठीक है, अब लिगेंड कहां से आ रहे हैं? लिगेंड आ रहे हैं अल्टरनेट कॉर्नर से। मान लो लिगेंड आ रहा है यहां से, तो वो यहां से नहीं आएगा, यहां से नहीं आएगा, वो कहां से आएगा? यहां से आएगा, अल्टरनेट कॉर्नर से। ठीक है, अब यहां से आ गया, यहां से नहीं आ सकता, तो वो कहां से आएगा? यहां से आएगा। यहां से आ गया तो इधर से, इधर से नहीं आ सकता, वो कहां से आएगा? यहां से आएगा। ये होते हैं बच्चे क्या? अल्टरनेट कॉर्नर, इधर इधर से लिगेंड आ रहे हैं और आप देख पा रहे हो मेटल के अराउंड क्या हो गई, टेट्राहेड्रल एक ज्योमेट्री क्रिएट हो गई। ये मेटल है, एक उधर और तीन ऐसे फैले हुए हैं ना, एक उधर और तीन ऐसे नीचे की तरफ फैले हुए, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री आप देख पा रहे हो इसको ऐसे, ये हुआ टेट्राहेड्रल। ठीक है भाई, तो अब भाई मैं जब एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट कर रहा था, मतलब लिगेंड जब एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट कर रहे थे तो क्या सिनेरियो था? तो ये सिनेरियो था सर, क्यूब था, मेटल बीच में था और लिगेंड सामने से आ रहे थे, है ना। लेट सपोज ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो लिगेंड जब इधर से आएंगे सामने से तो एक्सियल ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करेंगे, ऊपर से आएंगे तो भी एक्सियल से इंटरेक्ट करेंगे। इस वक्त टेट्राहेड्रल में लिगेंड ना सामने से आ रहे हैं, क्यूब में समझा करो, हमेशा अपने आप को कमरे में अज्यूम करो, यहां पर बिठा लिया आपके ये एक्सियल ऑर्बिटल जो एक्सिस के अलोंग है, यहां से लिगेंड आ नहीं रहे, लिगेंड आ रहा है उस कॉर्नर से, तो लिगेंड इस वक्त मेटल की किस ऑर्बिटल से इंटरेक्ट करने वाला है बच्चे? नॉन एक्सियल ऑर्बिटल से, मतलब ऐसे ऑर्बिटल से जिसकी lobe in between the axis है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में जिसकी लोब है और वहीं से ही लिगेंड आ रहा है, वहीं से ही नॉन एक्सियल ऑर्बिटल की लोब है। तो इस वक्त लिगेंड की इंटरेक्शन किसके साथ हो रही है? नॉन एक्सियल ऑर्बिटल के साथ हो रही है। तो यहां पर लिख लेना क्या, ligands will interact with non axial orbital। तो यहां पर आप लिखोगे क्या, ligands will interact with non axial orbital। Non axial orbital के साथ बच्चे ज्यादा इंटरेक्शन होगा, बोलो हाँ या ना, क्लियर है? आइए समझते हैं डायग्राम, स्प्लिटिंग डायग्राम है ना, टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग डायग्राम ही हेडिंग है, तो वो डायग्राम समझते हैं। तो यहां पर आप भी लिख सकते हो टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग डायग्राम क्या होगा वो एक बार बता दीजिए प्लीज। आइए देखते हैं।
देखो बच्चे ये है आपका, लेट सपोज वही कहानी लेकर चलेंगे। पांच भाई अपने शांति से इस तरीके से बैठे हैं, अभी वो क्या है, ग्राउंड स्टेट में है, उन्हें कोई भी मतलब नहीं है लिगेंड से, डी मेटल ऑर्बिटल्स डी जनरेट है, इक्वल एनर्जी के है, मगर अभी उन्हें भनक लगी है कि हाँ भाई लिगेंड आ रहे हैं तो एक फार फील्ड इंटरेक्शन क्रिएट हो रहा है। तो जब लिगेंड दूर होते हैं तो मेटल के अराउंड उसे कोई टेट्राहेड्रल कोई ऑक्टाहेड्रल कुछ नहीं दिखता, उसे जनरली क्या दिखता है, उसे सिर्फ दिखता है भाई एक स्पेरिकल सिमेट्री है, ठीक है। तो यहां पर भी जब फार फील्ड इंटरेक्शन हुआ तो उसे दिखा कि भाई एक स्पेरिकल सिमेट्री है और मुझे डी ऑर्बिटल से मिलने जाने वाला है, क्या एक्सियल क्या नॉन एक्सियल कुछ नहीं, सबको ही एक्साइट कर दिया, सबको ही रिपल्शन कर दिया और सारे झूठ मूठ के एक्साइट हो गए, स्यूडो एक्साइटेशन जिन्हें कहा। पास आने पर लिगेंड को पता लगा या मेटल के डी ऑर्बिटल्स को पता लगा, अच्छा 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 मेन इंटरेक्शन तो भैया नॉन एक्सियल ऑर्बिटल के साथ है, एक्सियल ऑर्बिटल तो इस बार जबरदस्ती खुश हो रहे थे, तो नॉन एक्सियल ऑर्बिटल जिनके साथ ज्यादा इंटरेक्शन है वो और ऊंचे खुश हो गए और ऊपर चले गए, उनको ज्यादा रिपल्शन, मतलब जिनके साथ ज्यादा इंटरेक्शन उनको उतनी ही ज्यादा रिपल्शन, और रिपल्शन मिलने के कारण वो ऊपर चले गए, ठीक है। इसे बोला गया D X Y D Y Z D Z X, और यहां पर इसे D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर आपने बोल दिया, ठीक है जी। यहां पर ध्यान रखना, जैसे वहां पर आप टी टू जी बोलते हो, इसे आप टी टू बोलोगे, वहां पर ई जी बोलते हो, आप इसे जस्ट ई बोलोगे। ऐसा क्यों? क्योंकि टेट्राहेड्रल जो सिस्टम होते हैं ना, वो एक नॉन सेंट्रोसिमेट्रिक सिस्टम होते हैं, मतलब यहाँ पर सेंट्रोसिमेट्री बच्चे प्रेजेंट नहीं होती, इसलिए आप जिरेड का यूज नहीं करोगे, जस्ट टी टू और ई बोलोगे, ठीक है। और इस पूरे को जैसे वहां पर डेल टी बोल, डेल ओ बोल रहे थे, तो यहां पर आप डेल टी बोल दोगे। सीएफएसई कैसे निकलेगी आइए देखते हैं। हाँ, सबसे बात है स्टेबलाइजेशन फैक्टर की, ये कितनों से स्टेबलाइज हो रहा है, किस फैक्टर से स्टेबलाइज हो रहा है, आइए देखते हैं। ये स्टेबलाइज हो रहा है जैसे वो हो रहा था minus two by five del O से, ये नीचे वाले स्टेबलाइज होते हैं minus three by five del T से, या फिर आप कह दो minus zero point six del T से। और यहाँ पर ये स्टेबलाइज होते हैं टू बाई फाइव, मतलब तीन के साथ टू बाई फाइव वाला फैक्टर आता है, इस तरीके से याद रखना, माइनस प्लस का जीरो पॉइंट फोर डेल टी, ठीक है जी। सीएफएसई किस तरीके से निकलेगी वो एक बार देख लेते हैं। CFSE, number of electron present in E, जो कि ये है, एन ई में कितने इलेक्ट्रॉन है उनका कंट्रीब्यूशन कितना, minus zero point six del T, ठीक है। और ऐसे ही टी टू में कितने इलेक्ट्रॉन है उनका कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा, प्लस का जीरो पॉइंट फोर डेल टी, ये डेल टी के टर्म में है, ठीक है। तो ये था आपका splitting diagram in tetrahedral system, ठीक है। क्यूबिक सिस्टम भी होता है, हालांकि वो आपके इसमें नहीं है इतना ज्यादा, तो क्यूबिक का भी सेम ऐसा ही डायग्राम आएगा। क्यूबिक में भी टी टू ऊपर होते हैं, वहां पर आप जी लगा सकते हो, टी टू जी ऊपर होंगे और ई जी नीचे। क्यूबिक, क्यूबिक में क्या होता है, अल्टरनेट कॉर्नर से नहीं, सारे कॉर्नर से। क्यूबिक कब बनेगा, जब आठ, कोऑर्डिनेशन नंबर आठ होगा, है ना। हायर क्लासेस में, मास्टर्स में जब आप जाओगे तो क्यूबिक से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो क्यूबिक में भी कुछ नहीं होता, बिल्कुल सिंपल है। सुनो ध्यान से, कान में डालो, जैसे यू आ गया कि ये बड़े एग्जाम का हम छोड़ दें, अरे हमने त्याग दिया, नहीं भाई सुन लो। जैसे टेट्राहेड्रल में क्या बोला, अल्टरनेट कॉर्नर से आ रहे हैं, यहां पर सारे कॉर्नर से आएंगे, तो अल्टीमेटली इधर भी एक्सियल ऑर्बिटल से कम इंटरेक्शन होगी और नॉन एक्सियल से ज्यादा होगी, तो क्यूबिक में भी नॉन एक्सियल वाले ऊपर जाएंगे। बस आप टी टू जी वहां पर लगा सकते हो क्योंकि सेंटर ऑफ सिमेट्री वहां पर हो गई है। अब एक रिलेशन और आता है कि del T is equal to four by nine del O होता है, और यहां पर बच्चे क्या होता है, डेल क्यूबिक क्या होता है, वो होता है eight by nine del O. अगर कभी क्वेश्चन बना तो आप इसको हेल्प कर लेना। ये तो ये तो प्रायोरिटी पे ध्यान रखो, उसे ध्यान रखना हो तो मत रखो, उसे रखना हो तो रखो, मगर ये तो रखना ही रखना है, ये वाला del T is equal to four by nine del O. हो सकता है आपको ऑक्टाहेड्रल की चीजें देकर टेट्राहेड्रल में ले जाए, तो ऑक्टाहेड्रल से टेट्राहेड्रल का जो ट्रांसफर होगा ना वो एक ही तरीके से हो सकता है, चाहे वो CFSE के क्वेश्चन हो चाहे वो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग के क्वेश्चन हो, ट्रांसफर होने का पाथ यही होगा। तो एक ये ब्रिज ध्यान रखना, फॉर्मूला ध्यान रखना, del T is equal to four by nine del O, और ये है उसका क्या स्प्लिटिंग डायग्राम टेट्राहेड्रल का, ठीक है। तो इसके बाद देखो बच्चे <clears throat> ये हो गया हमारा, ये आपने एक रिलेशन ये ध्यान रखना है, अगर इससे रिलेटेड कुछ आता है तो आप हैंडल कर लोगे कैसे डेल टी और डेल ओ को कैसे रिलेट करना है। अब बच्चे ये जो स्प्लिटिंग हो रही है, चाहे वो टेट्राहेड्रल हो चाहे वो ऑक्टाहेड्रल हो, जो ये स्प्लिटिंग हो रही है, इस स्प्लिटिंग के क्या फैक्टर्स ऐसे कौन कौन से हैं जो इन स्प्लिटिंग्स को इफेक्ट कर सकते हैं, है ना। जैसे कि अब जो नेक्स्ट हेडिंग आप डालोगे, एक बार छोटा सा पॉइंट है ये जस्ट पढ़ लो, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है एक बार वो भी देख लेंगे। फैक्टर्स अफेक्टिंग स्प्लिटिंग, है ना, स्प्लिटिंग के कौन कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं वो एक बार हमें देखना है। स्प्लिटिंग का कौन कौन सा फैक्टर्स आपको इफेक्ट करता है वो आपको एक बार देखना है। आइए समझते हैं। देखो यहां पर अगर हम बात करें, यहां पर अगर हम बात करें भाई दो फैक्टर्स होते हैं, एक होता है सर मेटल रिलेटेड फैक्टर, एक आपके पास क्या होगा मेटल रिलेटेड फैक्टर, ठीक है, जो मेटल से रिलेट करता हो, मेटल रिलेटेड फैक्टर एक हो गया है, है ना। और एक बच्चा क्या होगा आपके पास लिगेंड रिलेटेड फैक्टर, क्या होगा जी, लिगेंड रिलेटेड फैक्टर आपके पास होगा, मतलब कि मेटल के इफेक्ट से या फिर लिगेंड रिलेटेड फैक्टर। और ये एक्चुअली में आप पढ़ चुके हो रिलेट, लिगेंड रिलेटेड फैक्टर, तो हालांकि पढ़ तो वो भी कहीं ना कहीं चुके ही होगे, है ना, मतलब कि पूरी जो हम कोऑर्डिनेशन पढ़ रहे हैं अभी इस vbt और cft में कहीं ना कहीं वो भी आप देख चुके होगे, मगर ये तो आप देख ही चुके हो कि भाई जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड अगर आपके होंगे तो वहां पर क्या होंगे, स्प्लिटिंग क्या होगी, मोर होगी, स्प्लिटिंग क्या होगी भाई, ज्यादा होगी, स्प्लिटिंग मोर होगी, यानी कि डेल्टा ओ क्या होगा, ज्यादा होगा, और डेल्टा ओ ये गैप बड़ा हो जाएगा, ये गैप बड़ा हो जाएगा तो इलेक्ट्रॉन एक दो तीन ऊपर जाने की बजाय नीचे ही जाएगा, यानी कि लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेंगे। क्या बनेंगे भाई, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। एक आपके पास ये आपने देख लिया है, ऐसे ही वीक फील्ड लिगेंड था, वीक फील्ड लिगेंड में क्या होते हैं, स्प्लिटिंग क्या होगी, लेस होगी, स्प्लिटिंग क्या होगी, लेस होगी,
स्प्लिटिंग लेस होगी यानी कि डेल ओ क्या होगा, कम होगा, डेल ओ कम होगा यानी कि ये जो गैप होगा वो क्या होगा, कम होगा। तो इलेक्ट्रॉन एक दो तीन और चार ऊपर चला जाएगा, यानी कि बच्चे हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बन सकते हैं। ये आप देख चुके हो, ये ऑलरेडी आप देख चुके हो। इसे एक बार देख लेते हैं कि मेटल रिलेटेड फैक्टर क्या है। आइए एक बार ये देख लेते हैं कैसे वेरी करता है। तो मेटल रिलेटेड फैक्टर आप अगर पढ़ रहे हो, स्प्लिटिंग, स्प्लिटिंग में कौन कौन से मेटल रिलेटेड फैक्टर हैं वो एक बार देख लेते हैं। देखिए जी, एक होगा या तो मेटल सेम हो, सेम मेटल मगर डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट, डिफरेंट क्या हो, ऑक्सीडेशन स्टेट हो। यहां पर आप क्या कहोगे, मेटल की डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट हो। यानी कि मान लो आपके पास ये एक कॉम्प्लेक्स है, ये डेल ओ का ऑर्डर पूछा है, ये है एम एल सिक्स और यहां पर है प्लस और यहां पर है एम एल सिक्स, यहां पर है क्या प्लस टू और यहां पर है क्या एम एल सिक्स और ये क्या है प्लस थ्री है, ठीक है। ये इस तरीके से है, plus plus one plus two plus three, ठीक है, ये इस तरीके से आपके पास है। आपसे पूछा गया है भाई मेटल पे यहां पर मान लो प्लस वन चार्ज है, यहां पर मान लो प्लस टू चार्ज है। आपसे पूछा गया कि भाई स्प्लिटिंग किसकी ज्यादा है, तो आप ध्यान देना डेल्टा ओ क्या होगा, यहां पर बच्चे सीधा ध्यान रखना, चाहे वो डेल्टा हो चाहे टेट्राहेड्रल में हो तो वो डेल्टा टी होगा, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा बच्चे ऑक्सीडेशन स्टेट के, मतलब कि ये ऑर्डर आएगा। अगर ऐसा आता है सिर्फ मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट बदलती है तो आपको क्या रखना है, जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बच्चे ज्यादा होगी, जैसे कि मान लो प्लस थ्री वाला अगर मेटल है तो उधर स्प्लिटिंग ज्यादा होगी। असल में जो ये स्प्लिटिंग हो रही है ये क्यों हो रही है, अगर हम बात करें ये जो स्प्लिटिंग हो रही है क्यों हो रही है, because of metal and ligand interaction, है ना, मेटल और लिगेंड इंटरेक्शन के कारण हो रही है, because of metal and ligand interaction के कारण हो रही है। तो आप मेटल लिगेंड इंटरेक्शन में लिगेंड रिलेटेड का भी कुछ हो सकता है और मेटल से भी रिलेशन कुछ हो सकता है। मेटल में इतना ही कहा जाता है कि अगर मेटल का जेड इफेक्टिव ज्यादा है, मतलब कि मेटल का जेड इफेक्टिव ज्यादा है ना, तो उसके लिगेंड के साथ ज्यादा इंटरेक्शन होगी और ज्यादा इंटरेक्शन होगी तो उतना ही मेटल्स के ऑर्बिटल में रिपल्शन होगा और वो स्प्लिटिंग ज्यादा हो पाएगी, स्प्लिटिंग ज्यादा हो पाएगी। तो असल में यहां पर जेड इफेक्टिव ही देखा जाता है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो डेल ओ भी बढ़ता है, स्प्लिटिंग बढ़ती है। और अगर आपसे पूछा जाए plus three, M plus three, M plus two और एम प्लस वन में किसका जेड इफेक्टिव ज्यादा है, तो बच्चे Z effective is directly proportional to oxidation state. तो आप इतना भी ध्यान रख सकते हो कि अगर डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट आई तो आप इस तरीके से हैंडल करोगे। या फिर एक हो सकता है बच्चे क्या कि भाई डिफरेंट सीरीज हो, डिफरेंट सीरीज हो, यानी कि क्या कि भाई थ्री डी हो, फोर डी हो और फाइव डी हो। तो यहां पर भी ध्यान रखना कि इधर जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो इधर भी डेल ओ क्या होगा, बढ़ेगा नीचे आने पे। यानी कि सर अगर आपसे कोई कह रहा है कि मेटल है उसका फाइव डी वाले का डेल्टा स्प्लिटिंग ज्यादा होगी एज कंपैरिजन टू फोर डी वाले मेटल की एज कंपैरिजन टू थ्री डी।
है ना। यही तो बातें हम vbt में भी पढ़ रहे थे कि भाई फोर डी, फाइव डी और थ्री डी में, फोर डी और फाइव डी में तो हर लिगेंड ही स्ट्रॉन्ग है, तो इधर भी फोर डी और फाइव डी में हर लिगेंड स्ट्रॉन्ग होता है, और लिगेंड स्ट्रॉन्ग होगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड क्या करेंगे, ज्यादा स्प्लिटिंग करेंगे, ज्यादा स्प्लिटिंग करने के कारण आपका लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनता है। तो ये दो पॉइंट ध्यान रखना, इससे क्वेश्चन बन सकते हैं मेटल रिलेटेड फैक्टर में। या तो हो सकता है बच्चा क्या, या तो हो सकता है आपके पास डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट, और यहाँ फिर या फिर हो सकता है क्या डिफरेंट सीरीज, ऐसा कुछ आपके पास दोनों ही देखने को मिल सकता है। आई बात समझ में, क्लियर है यहां तक? चलिए इससे रिलेटेड बच्चे मैं आपको एक क्वेश्चन करा देता हूं, इससे रिलेटेड हम एक क्वेश्चन करते हैं। चलिए एक बार ये भी देख लो। हाँ पहले तो ये क्वेश्चन भी अच्छा है, ये गड़बड़ हो सकती है, एक बार इसको देख लेते हैं। आपके पास गिवन है K two N I F six, VBT से ही उठ सकता है ये, है ना, ये आपको गिवन है, यानी कि भाई ये टू के पॉजिटिव अलग हो जाएगा जी, और यहां पर ये एन आई एफ सिक्स क्या बनेगा, टू नेगेटिव बनेगा। तो अब यहां पर आपसे मान लो पूछ लिया गया है कि कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, वाह जी वाह क्या प्यारा क्वेश्चन है। तो इधर हम कहेंगे ये कितना होगा, x minus six is equal to minus two और x is equal to plus four, ये आपके पास होगा, ठीक है, x is equal to plus four होगा। तो इधर हम अगर बात करें एन आई प्लस फोर अगर हमारे पास है, एन आई प्लस फोर है, तो इधर क्या होगा भाई आपके पास, देखो निकल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, डी एट एस टू, तो निकल प्लस टू की कितनी होती है, डी एट, ठीक है, निकल प्लस फोर की कितनी हो जाएगी सर, निकल प्लस फोर की हो जाएगी डी सिक्स। हाँ जी, अब वो डी सिक्स कैसे होंगे, क्या ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड माना जाएगा फ्लोरीन यहां पर या फिर वीक फील्ड लिगेंड? सर अगर आपके पास प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है तो ऑल लिगेंड्स आर स्ट्रॉन्ग, आपने कहा था अगर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है तो यहां पर क्या लिखेंगे, ऑल लिगेंड्स आर स्ट्रॉन्ग, सारे के सारे स्ट्रॉन्ग होंगे जी। तो अब यहां पर आप क्या करोगे, ये जो plus four D six electronic configuration आएगी ये कैसे भरी जाएगी, ये इस तरीके से भरी जाएगी, एक दो तीन चार पांच छह, और यहां पर ये थ्री डी हो गया, ये फोर एस हो गया, ये आपके पास क्या हो गया four P, four S four P, ठीक है। इस तरीके से ये D two S P three भी बता सकते हो और ये जीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहां पर बताओगे, ठीक है। तो आंसर क्या भरना था यहां पर, जीरो आंसर भरना था। सिंपल सा क्वेश्चन था, लिगेंड्स का ही खेल था। अब इसको बच्चे cft से भी देख सकते हो। cft यही कहेगी कि भाई जो ये इलेक्ट्रॉन आप स्प्लिट करोगे, ये इलेक्ट्रॉन स्प्लिट करोगे, यहां पर इस वक्त आप क्या करो, दो तीन, ठीक है, क्योंकि लिगेंड स्ट्रॉन्ग है, लिगेंड स्ट्रॉन्ग है तो वहां पर क्या होगा, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेंगे, यानी कि इस तरीके से छह के छह इलेक्ट्रॉन यहां पर ऐसे बैठे होंगे। निकल प्लस फोर है, एक दो तीन चार पांच छह, तो सीएफएससी में भी निकलवा सकता है, तो वो भी आपको जीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ही बताने हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और देखते हैं जो अभी तक हमने पढ़ा है। हाँ ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आई होप आपको दिख रहा होगा।
आपसे डेल ओ का स्प्लिटिंग पूछा है, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग पूछी है डी ऑर्बिटल्स की, और ये आपके पास है, ठीक है। अब देखो भाई, पहली बात क्या क्या चीजें अलग हो रही है, इरिडीनियम है, साइनाइड है, और यहां पर रोथियम है, साइनाइड है, फिर आर एच है, फिर आयोडीन है, फिर कोबाल्ट है, फिर आयोडीन है, ठीक है। तो भाई पहले तो आप ये देख लो कि आपके पास थ्री डी, थ्री डी कौन सा है, फोर डी कौन सा है, फाइव डी कौन सा है, ठीक है। ये कोबाल्ट जो हो गया थ्री डी हो गया, ये आपके पास क्या हो गया, आर एच क्या हो गया, फोर डी हो गया, और इरिडीनियम क्या हो गया, फाइव डी हो गया। तो फाइव डी वाले की स्प्लिटिंग ज्यादा होगी, इरिडीनियम, इरिडीनियम वाले की स्प्लिटिंग ज्यादा होगी, यानी कि I R C N six सबसे ज्यादा होगा, ठीक है। अब उसके बाद आर एच के साथ दो हैं, एक है आयोडीन और एक है बच्चे क्या, साइनाइड। तो किसकी स्प्लिटिंग ज्यादा होगी, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की स्प्लिटिंग ज्यादा होगी। तो आप क्या कहोगे, पहले तो आएगा, सबसे पहले आपका आंसर क्या आएगा, इधर हम इसको इधर ले लेते हैं, सबसे ज्यादा तो हो गया आपका इरिडीनियम C N six three negative, ठीक है जी। उसके बाद आपके पास आएगा R H C N six three negative, ठीक है, क्योंकि यहां पर अब देखो इन दोनों में कैसे डिफरेंशिएट हुआ होगा भाई, लिगेंड सेम है मगर ये बच्चे फाइव डी का मेटल है और ये बच्चे किसका मेटल है, फोर डी का मेटल है, ठीक है। अब यहां पर उसके बाद आपके पास वीक फील्ड लिगेंड होगा, मगर सीरीज तो अब भी ज्यादा ही है, फोर डी वाली ही है। देन ये आएगा क्या, कोबाल्ट आई सिक्स थ्री नेगेटिव। क्यों? क्योंकि बच्चे इसका थ्री डी सीरीज है और ये भी क्या, ये है फोर डी सीरीज। अब इनमें भी लिगेंड सेम थे, ठीक है। इन दोनों में कैसे डिफरेंशिएट किया होगा, बिकॉज ऑफ मेटल, ये फोर डी का है, ये थ्री डी का है। इन दोनों में कैसे डिफरेंशिएट किया होगा, यहाँ पर मेटल सेम है मगर यहाँ पर बच्चे लिगेंड डिफरेंट है, यहाँ पे आयोडीन है, यहाँ पर साइनाइड है। इन दोनों में कैसे डिफरेंशिएट किया होगा, ये cyanide side and same ligand है मगर फोर डी और फाइव डी है। तो ये आपका आंसर बनेगा, कौन सा होगा भाई ये option, I R C N six, R H C N six and then cobalt I six. कौन सा आंसर आपका बनेगा, ये ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। तो ये cft से रिलेटेड बातें यहाँ पर इस तरीके से आपके पास पूछी जा सकती है। थोड़े से न्यूमेरिकल भी आ सकते हैं जो आप इजीली कर लोगे, बस चीजों को थोड़ा सा रिलेट करना, चीजों को एक दो बार रिवाइज करना। और भैया vbt और cft बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये दोनों ही, ठीक है। इसके बाद बच्चे अब नेक्स्ट जो टॉपिक आएगा वो एक जॉन टेलर डिस्टोर्शन हम पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, जॉन टेलर डिस्टोर्शन हमें देखना है। चलिए भाई, तो जेटीडी अब आपको देखना है, जॉन टेलर डिस्टोर्शन आपको देखना है। एक्चुअली क्या होता है बच्चे, जैसे आपका ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है तो वो एक सिमेट्रिकल, मान लो अगर आपके पास कोई भी डिस्टोर्शन नहीं है तो हम कहते हैं हाँ भाई ये सिमेट्रिकल सिस्टम है, यहाँ पर कोई डिस्टोर्शन नहीं है, सारे बॉन्ड क्या है, सेम है। जैसे मेटल है, ये लिगेंड है, ये लिगेंड है, ये लिगेंड है और ये एक लिगेंड है, यहाँ पर इस तरीके से छह की छह बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ क्या है, सेम है, तो यहाँ पर कोई भी डिस्टोर्शन नहीं है। मगर एक कॉन्सेप्ट आता है बच्चे जॉन टेलर डिस्टोर्शन का, जिसके कारण यहाँ पर ये डिस्टोर्शन होने लगता है। हो सकता है कि ये एक बार को ये बॉन्ड, ये दोनों बॉन्ड बड़े हो जाएं, ये दोनों बॉन्ड बड़े हो जाएं, या फिर हो सकता है ये दोनों बॉन्ड छोटे हो जाएं और ये चारों बॉन्ड बड़े हो जाएं। तो ऐसा डिस्टोर्शन ये सब सर पैदा कैसे होता है, हमें कैसे पहचानना है और ये कॉन्सेप्ट क्यों है, इसके सारे बारे में पूरी कहानियां हमें एक बार बता दो। तो आइए बच्चा पढ़ना शुरू करते हैं जॉन टेलर डिस्टोर्शन। पहले मैं इसकी एक पूरी डेफिनेशन आपको बताऊंगा, उसमें कई सारी नई नई टर्म्स आपको मिलेगी, उससे घबराना नहीं है, उसको समझना है, एक एक टर्म को हम हाईलाइट करके पढ़ लेंगे। कहा जाता है किसी भी नॉन लीनियर कॉम्प्लेक्स में, in any non linear complex, अगर मेटल आयन एक इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेट स्टेट में बैठा हुआ है तो वो मेटल आयन अनस्टेबल फील करेगा और वो अपनी इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेसी को रिमूव करना चाहेगा। जब वो ऐसा करता है तो वो अपनी सिमेट्री खो देता है, लोवरिंग इन सिमेट्री देखने को मिलती है और लोवरिंग इन सिमेट्री को ही डिस्टोर्शन कहा जाता है। सर क्या बोल दिया, एक बार में क्यों बोलना था, आराम आराम से बोलो, आराम आराम से भी बोलेंगे, पहले लिख लेते हैं। देखो, when in any non linear complex, आराम से समझेंगे, सारे टर्म्स को एक्सप्लेन करेंगे। When in any non linear complex if metal ion, if metal ion, ये कॉलेज में भी बच्चों को बहुत दिक्कत करता है, if metal ion is present in electronically degenerate state, हालांकि ट्रिक्स देख लोगे तो मतलब सिंपल सा लॉजिक देखोगे तो निकालना पहचानना तो बहुत आसान है, मगर ये टर्म समझना, ये टर्म समझना बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, तो पढ़ लो एक बारी। इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेट स्टेट, ठीक है, जब कोई भी मेटल आयन प्रेजेंट होता है इन इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेट स्टेट में, देन वो मेटल आयन चाहता है अपनी इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेसी को रिमूव करना, then that metal always try, metal always try to remove the electron degeneracy, to remove the electronically degeneracy, electronically degeneracy, to remove the electronic degeneracy, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेसी को रिमूव करना चाहता है। जब ऐसा करता है तो वो अपनी सिमेट्री खो देता है, that cause lowering in symmetry, ठीक है, that cause lowering in symmetry. और बच्चा सिमेट्री को खो देना ही तो क्या कहलाएगा, डिस्टोर्शन कहलाएगा या नहीं कहलाएगा भाई? कोई चीज सिमेट्रिकल है, सिमेट्री है, उसमें कोई भी आ, कम ज्यादा कुछ नहीं है तो वहां पर कोई डिस्टोर्शन नहीं है, मगर अगर कोई सिमेट्री ही खो दे रहा है तो डिस्टोर्शन इंट्रोड्यूस हो गया। इसी को ही बच्चे कहा जाता है J T D, Jahn Teller distortion. सबसे पहले तो सर ये इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेट स्टेट क्या है और ये रिमूव कैसे करना चाहता है, ये सारी बातें आपको हमें समझानी पड़ेगी, तो बिल्कुल समझाएंगे।
एक बार ये देखो कि भाई कोई भी मेटल आयन अगर इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेट स्टेट, और ये अनस्टेबल बोली जाती है, चाहे आप यूं भी लिख लो if metal ion present in unstable electronically degenerate state, तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और वो हमेशा अपनी इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेसी को रिमूव करना चाहता है और करते वक्त सिमेट्री को खो देता है, और सिमेट्री को खोना ही डिस्टोर्शन कहलाया जाता है। ये अभी हमने जस्ट देखा है। आइए समझते हैं अब ये इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेट स्टेट का मतलब क्या है बच्चे। इलेक्ट्रॉनिकली डिजनरेट स्टेट आप कैसे पहचानोगे? जब जब अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फीलिंग होगी वो होगी क्या, इलेक्ट्रॉनिकली डिजनरेट स्टेट। तो यहां पर लिखता हूं मैं एक line, electronic degenerate state means, electronic degenerate, notes बना लेना भाई अच्छे से, degenerate state means electron is filled unsymmetrically. Electron क्या है, सिमेट्रिकली फील्ड नहीं है सर। ये भी एक बार थोड़ा सा और अच्छे से समझाओगे? बिल्कुल समझाते हैं, डिटेल में पढ़ेंगे इसको भी। देखो यहां पर मान लो, लेट सपोज आपके पास एक इलेक्ट्रॉनिक फिलिंग है, है ना, ये हो गया क्या, ये आपके टी टू जी हो गया, ये ई जी हो गया ना, टी टू जी वन, या फिर इसको इस तरीके से भी नहीं लेते, यहाँ पर हमने ले लिया क्या, टी टू जी इसको कहा, और टी टू जी में यहाँ पर आपने एक इलेक्ट्रॉन भरा। तो बच्चे ये क्या है, एक अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग है। ये उठकर यहां पर भी जा सकता है, है ना, ये ऐसे भी जा सकता है। जब इसके पास ऑप्शन होने लगे ना तो समझ जाना ये अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फिलिंग है, और ये हमेशा चाहेगा कि अपनी इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेसी को क्या करे, रिमूव करे। तो ये एक अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फिलिंग है, इसे कहा जाता है क्या, अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग। अभी पहचानेंगे, यही पहचानना है बस, और इतना ही काम होता है बस। ये पहचान लेंगे अगर कि कौन अनसिमेट्रिकल है कौन सिमेट्रिकल है, जेटीडी खत्म। हाँ, जेटीडी के बाद के भी टॉपिक हम पढ़ेंगे, जेड आउट जेड इन वो भी पढ़ेंगे, मगर मेजर जो अभी तक क्वेश्चन आए हैं वो यहीं से ही आए हैं, अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग। ठीक है जी। अब देखो यहां पर ये रिमूव कैसे करेगा सर इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेसी, उसके बारे में हम बात करते हैं। मान लो आपके पास कोई ये टी टू जी है, यहां पर क्या हुआ बच्चे, ये है टी टू जी, ठीक है, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन यहां है और ये है ई जी, खाली है। अब ये तो आपको दिख रहा है कि ये क्या है, इलेक्ट्रॉनिकली डिजनरेट स्टेट है। यहां पर आप लिख सकते हो, जब जब आपको अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फीलिंग मिलने लगे तो कह देना कि वो इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेट स्टेट है। यहां पर आप क्या कहोगे, electronic degenerate state, electronic degenerate state. Degenerate state, degeneracy का मतलब पता है, डीजनरेट स्टेट मतलब कि वहां पर सेम एनर्जी, इस, इस इलेक्ट्रॉन के पास ऐसे ऑप्शन है कि वो सेम एनर्जी के ऑर्बिटल्स में जाकर बैठ सके, तो ये इलेक्ट्रॉनिकली डिजनरेट स्टेट है। और आप कैसे पहचानोगे सीधे टर्म से कि ये अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग है।
ठीक है जी, अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फीलिंग है। सर ये टी टू जी वन है, टी टू जी टू होता तो क्या ये सिमेट्रिकल होता क्या ये अनसिमेट्रिकल होता? बच्चे जब ये टी टू जी टू होता तब भी अनसिमेट्रिकल ही होता, मान लो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होते तब भी अनसिमेट्रिकल होता। हाँ, अगर ये टी टू जी थ्री होता तो वो सिमेट्रिकल फीलिंग होती। अब ये वो भी हम बात करेंगे सिमेट्रिकल अनसिमेट्रिकल की। अब ये डिजेनरेसी रिमूव कैसे करेगा, ये क्या करेगा, इस तरीके से स्प्लिट हो जाएगा। अब ये एक इलेक्ट्रॉन यहां पर ऐसे बैठ गया। अब आपको बता सकते हो क्या ये इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेट स्टेट है? इलेक्ट्रॉनिकली डिजनरेसी रिमूव हो गई ना, इस ऑर्बिटल में इस इलेक्ट्रॉन के पास एक एनर्जी का एक ही ऑप्शन है कि हाँ भाई इसी में बैठ सकता है, ये अलग एनर्जी के ऑप्शन हो गए हैं। मगर इधर इस इलेक्ट्रॉन के पास सेम एनर्जी के लिए दो ऑर्बिटल और प्रेजेंट थे, ये चाहे तो वहां पर भी बैठ सकता था। तो ये इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेट स्टेट होती है, इसे हम कहते हैं अनसिमेट्रिकल फीलिंग। यहां पर इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेसी क्या हो गई, रिमूव हो गई बच्चे, और यही कोज बनता है जेटीडी का। इलेक्ट्रॉनिकली डीजनरेसी क्या हो गई, रिमूव हो गई। अब आप नहीं कह सकते कि सर ये अनसिमेट्रिकल फील्ड है, आप सिमेट्रिकल ही मानोगे इसको, है ना, क्योंकि एक एक ऑर्बिटल था उसमें एक इलेक्ट्रॉन था। तो ये होता है जेटीडी का कोज। जब वो ऐसा कर रहा होता है, अपनी इस ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग करता है, तो ज्योमेट्री में थोड़ा क्या आने लगता है, डिस्टोर्शन आने लगता है, मतलब कि वो अपनी सिमेट्री को खो देता है। लोवरिंग इन सिमेट्री डेफिनेशन में लिखी होती है, जब आप बुक्स पढ़ोगे वहां पे सीधा सीधा डेफिनेशन है कि एक नॉन लीनियर कॉम्प्लेक्स में अगर मेटल आयन किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिजनरेट स्टेट यानी कि अनसिमेट्रिकल फीलिंग में बैठा होगा, वो हमेशा चाहेगा कि अपनी डिजनरेसी रिमूव करे, और वो इस तरीके से रिमूव करता है। जब वो ऐसा करता है then it will cause lowering in symmetry, यानी कि डिस्टोर्शन पैदा हो जाता है। ये तो बच्चा हो गया थियोरिटिकल। क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं? क्वेश्चन ये बनते हैं, पहला क्वेश्चन बन सकता है कि जेटीडी किसमें है किसमें नहीं है, है ना। ये जेटीडी लेट सपोज कौन सी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में जेटीडी है कौन सी में नहीं है, ये क्वेश्चन बन सकते हैं। या फिर क्वेश्चन बच्चे ऐसे बन सकते हैं कि जेटीडी के टाइप कौन कौन से हैं, जैसे जेड आउट हो गया, जेड इन हो गया, वो मैं आपको समझाऊंगा, उनकी स्प्लिटिंग के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। देन फिर क्वेश्चन बन सकता है आ, कि डायनेमिक और स्टेटिक भी एक कॉन्सेप्ट होता है, वहां तक तो चलो नेट में चले जाते हैं, मगर फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगा डायनेमिक और स्टेटिक क्या होता है। सबसे जो मेजर चांसेस है आपके में क्वेश्चन बनने का वो ये होता है कि पहचानना किसके अंदर जेटीडी है किसके अंदर जेटीडी नहीं है। In which of the following JTD is present. यहां पर एमएसक्यू में ही क्वेश्चन देखने को मिले हैं भाई, डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिले हैं, तो बच्चे आराम से इसको समझ लो। In which of the following JTD is present, किसके अंदर जेटीडी है जो प्रेजेंट है, आप मुझे बता सकते हो। आइए देखते हैं, साथ साथ करेंगे, है ना, साथ साथ करेंगे आराम से।
लेट सपोज ये एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टी टू जी वन और ई जी जीरो, क्या जेटीडी यहाँ पर प्रेजेंट होगा? मतलब एक दो तीन एक दो यहाँ पर इस तरीके की। क्या ये अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग है? हाँ जी, अनसिमेट्रिकल ही। देखो अब बात, अब भूल जाओ डेफिनेशन भूल जाओ या मतलब लिख लिया वो समझ लिया, अब क्वेश्चन कैसे करना है वो एक बार देख लो। ये अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फिलिंग है, हाँ जी, ये क्या है भाई? अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग है। तो इसमें आप क्या कहोगे? अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन फिलिंग है, तो इसमें आप कहोगे कि जेटीडी यहाँ पर क्या है बच्चे? प्रेजेंट है। मान लो मैं इसको ये कर देता, इसको मैं ऐसे कह देता कि ये हो गया मेरा टी टू जी टू और ई जी जीरो, है ना, यानी कि मैं ऐसे दिखा देता इस तरीके से एक दो, तो अब भी ये अनसिमेट्रिकल ही है, अब भी तो बच्चा ये अनसिमेट्रिकल ही है, इसे आप अनसिमेट्रिकल ही कहोगे और जेटीडी यहाँ पर प्रेजेंट माना जाएगा। बोलो हाँ या ना? आइए बच्चे आगे बात करते हैं। यहाँ पर लेट सपोज आपके पास टी टू जी थ्री है और ई जी क्या है बच्चा? जीरो है। T two G three and E G zero अगर आपके पास है तो क्या यहाँ पर जेटीडी होगा? आइए देखते हैं। एक दो तीन, सर ये तो सिमेट्रिकल ही लग रही है, तीन ऑर्बिटल और तीन ऑर्बिटल में तीनों एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो बच्चे ये सिमेट्रिकल है। यहां पर आप क्या कहोगे? नो जेटीडी। इधर क्या होगा? जेटीडी प्रेजेंट नहीं होगा। ऐसे ही आगे मान लो मैं आपको लेकर चलता हूं, मैं आपको कह रहा हूं क्या टी टू जी में तीन इलेक्ट्रॉन थे, ई जी वन में एक डाल दिया है ना, ई जी में एक डाल दिया, इस तरीके से एक दो तीन और एक, जेटीडी होगा? बिल्कुल होगा सर, शानदार। एक क्वेश्चन हाँ ये बन सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग जेटीडी और वीक जेटीडी का, तो ये जब जब ईजी अनसिमेट्रिकल होंगे तो स्ट्रॉन्ग जेटीडी बताया जाता है, तो ये अनसिमेट्रिकल है, यहां पर भी बच्चे क्या है, जेटीडी प्रेजेंट है। मान लो ये इस तरीके का हो जाता, अगर ये इस तरीके का हो जाता आपके पास एक दो तीन चार पांच, T two G three and E G two, T two G three हो गया ये और ई जी क्या हो गया, टू हो गया, तो क्या ये जेटीडी शो करेगा? ये सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल है? ये सिमेट्रिकल है बच्चे, और ये क्वेश्चन जैम में आया हुआ था एक बार, ये सिमेट्रिकल है और इधर जेटीडी प्रेजेंट नहीं होगी। क्वेश्चन कैसे आया था पता है आपको? ये क्वेश्चन था M N H two O six two positive, उन्होंने कहा इसकी ऑल बॉन्ड लेंथ इक्वल होगी या फिर जेटीडी होगा, ऐसा क्वेश्चन था। तो यहां पर एम एन टू पॉजिटिव क्या होता है, डी फाइव, और ये क्या है, H two O weak field ligand है, मतलब हाई स्पिन, तो कुछ इस तरीके का बनेगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और ये सिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है, यहां पर डिस्टोर्शन नहीं होती, सारी की सारी बॉन्ड लेंथ क्या होती है, सेम होती है बच्चे। इधर नो जेटीडी, यहां पर कोई भी जेटीडी नहीं है। और एग्जांपल देखते हैं, और एग्जांपल देखते हैं। लेट सपोज, अब थोड़ा सा और देखते हैं, यहाँ पर मान लो आपके पास इस तरीके की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, टी टू जी फोर कह दिया और ई जी में कुछ भी नहीं रख रहा। अब हम लिखते नहीं है, सीधा ये बनाते हैं। यहाँ पर ऐसे मान लो कह दिया एक दो तीन चार, सिमेट्रिकल या अनसिमेट्रिकल? सर अनसिमेट्रिकल ही है, ये सेम अनसिमेट्रिकल ही है, तो इधर भी जेटीडी प्रेजेंट होगा, जेटीडी यहाँ पर प्रेजेंट होगा। अगर मैं मान लो टी टू जी में कितने इलेक्ट्रॉन रख दूं, पांच, और ये आपका अभी भी क्या है, अनसिमेट्रिकल है बच्चे, ये भी अनसिमेट्रिकल है, तो बच्चे यहाँ पर भी जेटीडी होगा। आप मुझे बताओ एक दो तीन एक दो, ये क्या होगा भाई, यहाँ पर ये सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल है? बच्चे ये सिमेट्रिकल है, ये सिमेट्रिकल है, तो इधर क्या होगा, जेटीडी यहाँ तो होगा, इधर जेटीडी प्रेजेंट नहीं होगा। और अगर मान लो आपके पास इस तरीके की आ जाए, इस तरीके का आ जाए, या फिर आपके पास आ जाए इस तरीके का, और एक आपके पास लास्ट मान लो इस तरीके का हमने ले लिया, ये आपका ले लिया, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्वेश्चन कैसे बनते हैं, ऐसे ही बनते हैं। तो बच्चे ये आपके पास क्या है, ये आपके पास अनसिमेट्रिकल है, जेटीडी यहां पर प्रेजेंट होगा, ये सिमेट्रिकल है, ये सिमेट्रिकल है, यहां पर जेटीडी नहीं होगा, ये वापस से अनसिमेट्रिकल है, ये जेटीडी यहां पर प्रेजेंट होगा। अब आप सुनो, या तो ईजी में दो इलेक्ट्रॉन हो या चार हो या वो खाली हो, ठीक है, ईजी जीरो दो इलेक्ट्रॉन या चार, अगर ईजी ईजी देखना है, ठीक है, या तो दो हो या चार हो तो वो सिमेट्रिकल मानी जाएगी। ईजी में एक हुआ, ईजी में तीन हुए, यानी कि ऊपर वाले दो, उन दोनों की बात हो रही है, उनमें अगर एक इलेक्ट्रॉन है, ईजी वन है या ईजी थ्री है, तो वो एक अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। टी टू जी में एक हुआ, टी टू जी में दो हुए, ये भी अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। टी टू जी में तीन, तीन हुए तो वो क्या है, सिमेट्रिकल, या तो तीन हो या छह हो। ऐसे ही ईजी में या तो दो हो या चार हो या फिर वो खाली हो। समझ में आया? अनसिमेट्रिकल पहचान जाओगे ना। टी टू जी फाइव, अगर टी टू जी फाइव जैसे ये दिख रही है आपको, ये वाली, ये टी टू जी फाइव है भाई, है ना, ये क्या है, टी टू जी फाइव है। यहां पर सिक्स होता तो ये सिमेट्रिकल होती, फाइव है, छह इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं या तीन आ सकते हैं सिमेट्रिकल में, तो ये फाइव है, ये अनसिमेट्रिकल होगी, तो बच्चे यहां पर क्या होगा, जेटीडी प्रेजेंट होगा। तो इस तरीके से आपको जेटीडी के क्वेश्चन देखने हैं कि किसमें जेटीडी था किसमें नहीं था। जैसे कि जैम का एक क्वेश्चन कराता हूं, ये क्वेश्चन था D five high spin, D five low spin, D six high spin and बच्चे डी सिक्स लो स्पिन। आपको बताना है किसके अंदर जेटीडी होगा और किसके अंदर जेटीडी नहीं होगा। ये प्यार से आराम से समझते हुए, धैर्य से, संयम से, आराम से समझते हुए चलो, सब कुछ समझ में आएगा। पढ़ते वक्त कभी भी गुस्सा मत हुआ करो कि और मतलब इरिटेट मत हुआ करो, काम रहा करो, शांति से रहा करो भाई, है ना। मैंने सच में मैं अगर कुछ मानता हूं कि क्या मुझे सबसे ज्यादा हेल्प करता है किसी भी चीज के लिए, वो काम रहना ही हेल्प करता है शांति से। मैं कभी भी मतलब कि चाहे कैसी भी सिचुएशन हो, कोशिश करता हूं कि भाई शांतिपूर्वक ही वो सिचुएशन हैंडल हो जाए तो वो ज़्यादा अच्छा है। जब ऐसे आप करोगे, ऐसे एग्जाम में टैकल करने की कोशिश करोगे तो भी आपको हेल्प मिलेगी, ये ध्यान रखना, आराम से, संयम से, ठीक है। डी फाइव हाई स्पिन पढ़ते वक्त भी बच्चे शांति होना बहुत जरूरी है। शांति मतलब दिमाग की शांति, हड़बड़ी नहीं, है ना। कई बार हम बहुत जल्दबाजी में रहते हैं, बहुत जल्दबाजी में रहते हैं, तो वो अच्छी चीज नहीं है। फिर हम किसी और पे गुस्सा करते हैं, किसी और चीज का गुस्सा कहीं और जा रहा है, ये गलत बात है। आराम से ऐसा नेचर रखो कि कोई इंसान एक बार मिले तो हाँ कहे कि वाह भाई मजा आ गया, ठीक है। कभी आप मुझसे मिलो तो मैं कहूँ कि वाह भाई क्या बच्चा था, मजा आ गया। देखो डी फाइव हाई स्पिन, एक दो तीन एक दो, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल की ही हम एग्जांपल, ये ऑक्टाहेड्रल का ही कॉम्प्लेक्स था भाई। आप कहोगे ऑक्टाहेड्रल की क्यों स्प्लिटिंग बनाई है, क्योंकि उन्होंने ऑक्टाहेड्रल ही मेंशन किया हुआ था क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए देखते हैं, यहां पर एक दो तीन चार पांच, क्या ये सिमेट्रिकल है? हाँ जी सर ये सिमेट्रिकल है, कहीं पर भी कोई गड़बड़ नहीं दिख रही, तो यहां पर जेटीडी नहीं होगा, जेटीडी प्रेजेंट नहीं होगा। डी फाइव लो स्पिन, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, तो ये क्या होगा? ये होगा आपका अनसिमेट्रिकल हो गया, क्योंकि सर टी टू जी में या तो तीन भरो या छह भरो या खाली रहो, ठीक है, खाली तो यहाँ पर ऑब्वियसली नहीं है, तो ये पांच वाला अनसिमेट्रिकल ही माना जाएगा, तो इधर बच्चे जेटीडी प्रेजेंट होगा, ठीक है जी। डी सिक्स हाई स्पिन, एक दो तीन एक दो एक दो तीन, हाई स्पिन मतलब इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा, चार पांच छह, तो ये क्या हुआ बच्चा, ये अनसिमेट्रिकल ही है, ये अनसिमेट्रिकल ही तो है, तो इसको आप अनसिमेट्रिकल कहोगे, यानी कि जेटीडी यहां पर प्रेजेंट है। डी सिक्स लो स्पिन, एक दो एक दो, ठीक है, डी सिक्स लो स्पिन इस तरीके से होगा, नीचे ही रहेंगे सारे इलेक्ट्रॉन। ये क्या है बच्चे, सिमेट्रिकल है, सिमेट्रिकल है तो इधर जेटीडी प्रेजेंट नहीं होगा। तो इसका जो आंसर था वो ये दोनों आंसर थे, एमएसक्यू में ये पूछा गया था। बच गया भाई, बच गया, ठीक है, हाँ। तो इन दोनों का आंसर क्या है, D five low spin and D six high spin, ये आपका क्या है जेटीडी। तो आपको बस अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखनी है, और ऐसे क्वेश्चन नेट गेट तक में आए हुए हैं, है ना, नेट गेट तक में आए हुए हैं। अभी तो जैसे कि ये जैम में जो क्वेश्चन आया था, यहाँ पर इन्होंने ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मेंशन की थी, D six D five high spin. हो सकता है आपको कॉम्प्लेक्स दे दे, है ना, हो सकता है वो आपको कॉम्प्लेक्स दे दे, जैसे कि मान लो आपको कोई आ, इस तरीके का कोई कॉम्प्लेक्स दे रहा है, कोबाल्ट है, एच टू ओ है, सिक्स है, टू पॉजिटिव है। आपको कह रहा है क्या इसमें जेटीडी होगा, तो आप कैसे करोगे? बस वही है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको खुद देखनी है भाई, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको देखनी है। सर ये तो क्या है, सी यू प्लस टू है, सी यू प्लस टू तो हमें पता है कि ये डी नाइन होता है। अब थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करने के बाद तुरंत पता लगेगा कि डी नाइन ई जी थ्री बनता है। बना के देख लेना, ये इस तरीके से रहेगा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ। तो ये सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल है बच्चे? ये अनसिमेट्रिकल है, तो यहां पर क्या होगा, जेटीडी प्रेजेंट होगा। तो ऐसे क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देखने को मिल सकते हैं। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका है बच्चे टाइप ऑफ जेटीडी, मतलब कि कौन कौन से टाइप हैं सर जो आपको दिख सकते हैं। तो आइए समझते हैं। मेजरली इसमें आपके दो टाइप हैं, है ना, दो टाइप हैं। एक है जेड आउट, कि जेड आउट हो, या फिर एक होता है जेड इन, ठीक है। ये दो टाइप के डिस्टोर्शन होते हैं। एक और डिस्टोर्शन होता है, ये इसका एक ही एग्जांपल है, एक्स वाई जेड डिस्टोर्शन, है ना, इसका एक एग्जांपल है, मैं आपको बता दूंगा इसका एक एग्जांपल। इसमें क्या होता है कि सारी ही बॉन्ड लेंथ, मतलब कि तीन बॉन्ड लेंथ अलग अलग दिखने को मिलती है, इन दोनों में दो दो होती है। आइए पहले वन बाय वन करके समझते हैं। ये दोनों आपने देखे होंगे कॉलेज में, ऑफ कोर्स आपने जेड इन जेड आउट नाम सुना होगा, एक्स वाई जेड यानी कि ट्राई एक्सियल डिस्टोर्शन भी इसे कहते हैं। ये आप नेट में जाकर देखोगे, बट स्टिल एक कोने में लिख लेना कि ऐसा कुछ है जो कभी ना कभी जिंदगी में सामने जरूर आएगा, मगर वो एक ही है, वो ज्यादा नहीं है, और वो एक्सपेक्टेड था भी नहीं, मगर वही है एक्सपेरिमेंटल कुछ और हो जाती है चीजें, तो उस वजह से उसका एक एग्जाम्पल बन गया। पहले ये समझते हैं जेड आउट का मतलब क्या होता है कि भाई जो ये आपके चार लिगेंड है, है ना, चार मतलब कि जो एक्स वाई प्लेन वाले हैं वो पास होते हैं, वो पास होते हैं और ये ऊपर चले जाते हैं, ठीक है, ये लंबे हो जाते हैं, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं जेड आउट। हम क्या मानते हैं कि जो एक स्केयर वाले बन रहे हैं, ये स्केयर वाला, वाले बन रहे हैं, इसे हम कह देते हैं कि ये लॉन्ग हो जाते हैं, लॉन्ग हो जाते हैं। जेड की डायरेक्शन में क्या हो जाते हैं, लॉन्ग हो जाते हैं, एक्स वाई वाले डायरेक्शन में वो पास ही रहते हैं। तो इसे बच्चे आप ऐसे भी बोल सकते हो two long and four short bond, इसे ये two long and four short bond भी हम कह सकते हैं। बोलो हाँ या ना। और इसका क्या नाम पड़ सकता है सर, और इसका निकनेम क्या हो सकता है? जेड आउट का मतलब जेड इलोंगेटेड है ना, यहां पर इसके निकनेम लिख लेते हैं जेड इलोंगेटेड, ठीक है, जेड इलोंगेटेड, या फिर आप ये कह सकते हो टेट्रागोनली इलोंगेटेड। ये जब आप आगे जाके पढ़ोगे टेट्रागोनली इलोंगेटेड भी इसे बोला जाता है, इलोंगेटेड, ठीक है। या फिर आप ये भी कह सकते हो एक्सियली इलोंगेटेड, ये भी आप कह सकते हो, ठीक है जी। ये है आपका Z out, क्या है ये, Z out है। अब इसकी स्प्लिटिंग मुझे आपको बतानी है तो वो मैं अभी बता दूंगा, पहले आप लिख लो कि Z out होता है जिसमें ये दोनों बॉन्ड ऊपर हो जाते हैं और ये पास हो जाते हैं। बच्चा Z in क्या होगा, Z in अब आप समझ पा रहे होगे कि Z axis वाले, हम मानते हैं कि जो प्लेन है ये वाला जो प्लेन है ये X axis, X Y axis मानते हैं और ऊपर नीचे वाला हम क्या मानते हैं, Z axis मानते हैं। तो Z in का क्या हो रहा है, Z in का बच्चे हो रहा है कि भाई अब क्या हो रहा है, एक्स वाई वाले दूर दूर हैं सर, एक्स वाई वाले ने धोखा दे दिया और ये पास पास हैं, तो इनको क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है Z in। अब Z in में क्या होगा, Z in में आप क्या लिखोगे, यहां पर लिखेंगे सर हम टू शॉर्ट, दो बॉन्ड छोटे हैं जी, दो शॉर्ट हैं और चार लॉन्ग बॉन्ड है। बोलो हाँ या ना। Z in को क्या कह दिया जाता है, Z in को Z compressed कहा जाता है। क्या कहा जाता है, Z compressed कहा जाता है। जैसे वहां पर आप इलोंगेटेड बोलते हो, इसे कंप्रेस्ड बोलते हैं, मतलब Z axis के अलोंग बच्चे वो पास पास हैं, एक्स वाई के अलोंग वो दूर दूर हैं। तो ये आपका क्या हो गया बच्चा, Z compressed हो गया। और इसे टेट्रागोनली कंप्रेस्ड भी कह दो, एक्सियली कंप्रेस्ड भी कह दो, कोई समस्या नहीं है। टेट्रागोनली, ठीक है, टेट्रागोनली कंप्रेस्ड कह दो, आराम से समझो, ठीक है, एक्सियली कंप्रेस्ड भी कह सकते हो, ठीक है। देखो पढ़ने से पहले क्या होता है ना, आप किस माइंडसेट से पढ़ रहे हो, आप इस शंक, एक कई ऐसे बच्चे भी होते हैं जो बिल्कुल क्लियर होते हैं कि हाँ भाई इस lecture में जा रहा हूँ, सर खड़े हैं सामने, अपन को अब सब कुछ समझ में आएगा, अपन बैठ के मस्त पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस माइंडसेट से आओ, आराम से सारी चीजें देखो, आपको सब कुछ समझ में आएगा अच्छे से, मतलब कि एकदम क्लियर अच्छा माइंडसेट आपका होना चाहिए, ठीक है। ये मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ। तो ये आपके दो हो गए हैं, ये Z in आपका हो गया, ठीक है। थोड़ा सा भर गया स्क्रीन, कोई बात नहीं। इसका बच्चा एक एग्जाम्पल होता है, that is M N F three, है ना। अब एम एन एफ थ्री को आप ऐसे समझोगे, M N F six three negative. जब भी आपके पास हैलाइड्स सिस्टम हो, है ना, ये आप देखोगे आपको कॉलेज में ये तंग कर सकता है। एम एक्स टू, मान लो आपको मेटल हैलाइड्स दे रहे हैं ना, आपको मेटल के हैलाइड्स मिल रहे हैं एम एक्स टू, और कहा कि वो एक लैटिस बना रहा है जिसमें ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट वो बना रहा है अपने अराउंड। तो आपको क्या करना होता है, यहां पर ये प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो इसका ये फॉर्म आपको दिखेगा M X four negative X six. यहाँ पर एम एक्स थ्री अगर कोई कह रहा है और कह रहा है कि यहाँ पर मेटल के अराउंड एक ऑक्टाहेड्रल लैटिस जनरेट हो रहा है, तो आप ऑक्सीडेशन स्टेट सेम रखो, M X six three negative कह दो। हालांकि ये अभी आपको समस्या लेने की जरूरत नहीं है, अभी आपके इतना काम करना नहीं है, मगर हाँ ये एग्जाम्पल बच्चे याद रखना, क्योंकि ये एक बुक में सीधा सीधा इसका ये लिख रखा है कि इसमें कितनी बॉन्ड लेंथ शो होगी, है ना। हाँ आप ये पता कर लो कि हाँ भाई इसमें जेटीडी तो है, जेटीडी कैसे है भाई, एम एन थ्री पॉजिटिव उसका ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा, एम एन थ्री पॉजिटिव क्या T two G four D, D four होता है, तो डी फोर कैसे भरोगे, T two G three and E G one, ठीक है, T two G three and E G one, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लो ना, यहाँ पर एम एन प्लस थ्री हो गया, डी फोर हो गया, एक दो तीन चार, तो हाँ जेटीडी तो होगा, मगर आपको मान ले कोई कह रहा है कि कितने टाइप की बॉन्ड लेंथ होगी, अब आपका दिमाग चलेगा कि हाँ भाई डिस्टोर्शन है तो दो टाइप की बॉन्ड लेंथ है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर भी दो टाइप की बॉन्ड लेंथ है, यहाँ पर भी दो टाइप की बॉन्ड लेंथ है, मगर बच्चे यहाँ पर तीन टाइप की बॉन्ड लेंथ होती है। ये ध्यान रखना, इस स्पेशल एग्जाम्पल को आपको अपने नोटबुक में लिखना है, जस्ट एक ही एग्जाम्पल इसका ध्यान रखना है। आमने सामने वाली बॉन्ड लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी, ठीक है, आमने सामने वाली जो बॉन्ड लेंथ है वो क्या होगी, इक्वल होगी, याद रखना इस तरीके से। तीन बॉन्ड लेंथ देखने को मिलेगी, ये दोनों इक्वल होंगी, ये दोनों इक्वल होंगी और ये दोनों इक्वल होंगी, इसीलिए इसे ट्राई एक्सियल डिस्टोर्शन भी कहा जाता है। अपने पास M N F six three negative का ये एग्जांपल एक जगह लिख दो, जैम में चांसेस बहुत रेयर है आने के, मगर हाँ कभी नेट गेट में आपको जरूर टकरा सकता है, जस्ट बता दिया। ये हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए अब इसकी स्प्लिटिंग पढ़ते हैं, जेड आउट की स्प्लिटिंग पढ़ते हैं कि हाँ भाई जेड आउट की स्प्लिटिंग क्या होती है। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि मान लो भाई अभी तक जैम में क्या क्वेश्चन बने हैं कि किसमें जेटीडी होगा और किसमें नहीं होगा, मगर है काफी सारी चीजें, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटली चीजें हैं तो पढ़ने को बहुत कुछ है। तो मैं आपको जो बता रहा हूं आराम से, संयम से, शांति से अपनी नोटबुक में लिखो, खुश होकर, ठीक है। अरे सर पेज पे पेज भरे जा रहे हैं, ऐसे थोड़ा ना चलेगा, ये माइंडसेट नहीं रखना। तो हम पढ़ेंगे अब जेड आउट की स्प्लिटिंग। क्वेश्चन कैसे बन सकता है, क्वेश्चन ऐसा हो सकता है बच्चे, आपको मान लो ये कह दे कि भाई ये वाला जो एक कॉम्प्लेक्स, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स हम आपको दे रहे हैं ना, ये जेड आउट शो करता है। आपको ये कह दे कि लास्ट इलेक्ट्रॉन कहां पर जाएगा, कौन से ऑर्बिटल में जाएगा, ये आपसे पूछ ले तो कैसे करोगे, चलिए समझते हैं। देखो बच्चे, यहां पर आपके पास इतना आपको पता है कि शुरू में जब हमने कहानी शुरू की थी, crystal field theory हमने पढ़ना लगा थे, यहां पर आपने ईजी लिखा था, ठीक है। ईजी में कौन था, D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर भी अब लिख लो पूरा, ये क्या था, डी एक्स वाई था, डी वाई जेड था, डी जेड एक्स था। अगर मैं आपसे कहूं छोटी सी पॉइंट जो आपको पता है, कई बार होता है ना आंसर पता होता है फिर भी अरे यार सर कुछ बड़ा ना पूछ रहे हो, बहुत आसान सी बात पूछ रहा हूं। ऑक्टाहेड्रल में भैया आपने एक्सियल को ऊपर क्यों भेजा था, बस इतनी सी बात बता दो। इन एक्सियल ऑर्बिटल को ऊपर क्यों भेजा था? क्योंकि सर लिगेंड की असली जो मुलाकात थी ना वो एक्सियल के साथ थी, तो रिपल्शन किसको ज्यादा मिला होगा, सेकेंडरी, जिससे प्राइमरी इंटरेक्शन ज्यादा उसी से ही सेकेंडरी इंटरेक्शन ज्यादा। असली मुलाकात लिगेंड की एक्सियल ऑर्बिटल से थी, तो लिगेंड एक्सियल ऑर्बिटल क्या चले गए, ऊपर चले गए। अब बच्चे जेड आउट में क्या हो रहा है, जेड आउट में ये मेटल है, ये लिगेंड है, ये लिगेंड है, ये लिगेंड है, ये लिगेंड है, यहां पर जेड वाला क्या है, दूर दूर है, यानी कि मेटल के जेड एक्सिस के अलोंग लिगेंड दूर दूर है, तो पास कौन है, एक्स वाई एक्सिस के अलोंग, तो लिगेंड एक्स वाई वाले ऑर्बिटल को ज्यादा रिपल्शन देंगे या नहीं देंगे? जेड एक्सिस के अलोंग तो लिगेंड दूर है, तो मेटल के जेड एक्सिस वाले ऑर्बिटल्स को कम रिपल्शन मिलेगा, ज्यादा रिपल्शन किसको मिलेगा, एक्स वाई वाले एक्सिस के ऑर्बिटल्स को। यानी कि इन दोनों में भी अब डिफरेंशिएट हो सकता है, D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर में किसको ज्यादा रिपल्शन मिला होगा भाई, जिस एक्सिस के अलोंग लिगेंड पास है, तो यहां पर आप देख पा रहे हो एक्स वाई के अलोंग पास है, जेड आउट तो इसका नाम ही है, तो यानी जेड से दूर है। अगर एक्स वाई वाले को ज्यादा रिपल्शन मिला तो एक्स वाई वाला ऊपर चला जाएगा सर, ये ही तो खास बात है। मान लो क्वेश्चन आपसे ये पूछ लिया कि मुझे इतना बता दो कि सबसे अनस्टेबल ऑर्बिटल जेड आउट में कौन सा होगा या सबसे हाई एनर्जी वाला ऑर्बिटल जेड आउट में कौन सा होगा, D X square minus Y square होगा। ऐसे ही बच्चे जब यहां पर एक्स वाई वाला ऊपर गया है तो इधर भी एक्स वाई वाला ऊपर जाएगा, यानी कि डी एक्स वाई वाला ऊपर चला जाएगा और ये चला जाएगा क्या, डी वाई जेड और डी जेड एक्स वाला। मतलब जहां पर जेड आ रहे हैं वो स्टेबल हो रहे हैं, यहां पर जेड है ये भी स्टेबल हो रहा है, D X square minus Y square वाला ऊपर चला जा रहा है। क्वेश्चन जब भी बनेगा अच्छा बन सकता है, भूलना मत, है ना, आसान है ये, आसान है। बच्चे पता है क्यों भूल जाते हैं, क्योंकि याद करके जाते हैं, इसको रट के जाएंगे कि जेड आउट की स्प्लिटिंग आई है, याद कर लेते हैं। भैया याद मत करो, समझ जाओ कि भाई एक्स वाई के अलोंग पास है तो एक्स वाई के अलोंग लिगेंड ज्यादा करीब है मेटल के, तो मेटल के एक्स वाई के ऑर्बिटल्स को ज्यादा रिपल्शन मिल रहा है और उनको हमने आसमान में चढ़ा दिया। हो सकता है एनर्जी का ऑर्डर आ जाए, तो बच्चे ये एनर्जी का ही ऑर्डर है। सबसे ज्यादा एनर्जी किसकी, D X square minus Y square की, सबसे उसके बाद किसकी, डी जेड स्क्वायर की, उसके बाद डी एक्स वाई की, और उसके बाद इन दोनों की क्या है, सेम एनर्जी है। ये है जेड आउट। बोलो हाँ या ना, कर लूं विश्वास, कर लूं भाई। चलिए आगे चलते हैं, जेड इन की भी पढ़ा दो सर। हाँ जी देखते हैं, जेड इन की भी एक बार देख लेते हैं। चलिए ये है आपका जेड इन, है ना, जेड इन को अब हम समझने लगे हैं। तो बच्चे पहले जेड इन पहले यहाँ पर बना लेते हैं। मतलब जेड इन का है कि सर एक्स वाई वाले अब यहाँ पर दूर होंगे और जेड वाले क्या होंगे, पास होंगे। आ, इस तरीके से हम लिख देते हैं। ये आपने एक्स वाई वाले क्या कर दिए, दूर कर दिए, तो ये आपको दिख रहा है फोर लॉन्ग और टू शॉर्ट बॉन्ड यहां पर है। अब बच्चा इधर एक बात समझो, स्प्लिटिंग करते हैं। इधर शुरू में क्या था, एक दो तीन, डी एक्स वाई था, डी वाई जेड था, डी जेड एक्स था, और यहां पर आपके पास D X square minus Y square था, डी जेड स्क्वायर था। तो इस तरीके से आपके पास ये चीजें हैं। अब अगर मैं आपको कह रहा हूं, अगर मैं आपको कह रहा हूं कि यहां पर आपको स्प्लिटिंग करनी है, तो भाई D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर में कौन सा ऑर्बिटल लिगेंड से ज्यादा इंटरेक्ट कर रहा है, मतलब लिगेंड किसके पास है, जेड के अलोंग पास है, तो इस बार जेड को आसमान में भेज दो। ये भेजा जेड को हमने आसमान में। मान लो आपके पास पूछ लिया कि सर मुझे बताओ कि डी जेड इन में, जेड इन में आपसे पूछ लिया कि भाई जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, मान लो डी नाइन सिस्टम है, आपसे पूछ लिया अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन किसके अंदर बैठा है, अभी देखते हैं एक बारी। यहाँ पर डी जेड वाले ऊपर जाएंगे तो इधर भी डी जेड एक्स वाला जाएगा, डी वाई जेड वाला जाएगा और नीचे कौन रहेगा, डी एक्स वाई। मान लो आपको इसमें नौ इलेक्ट्रॉन भरने हैं, कॉपर प्लस टू, जिसका जेटीडी का क्वेश्चन आने का बहुत ज्यादा चांसेस है यहां से, क्योंकि ये सबसे स्ट्रॉन्ग जेटीडी शो करता है थ्री डी मेटल में, C U plus two strong JTD में से एक है, ई जी थ्री अनसिमेट्रिकल होता है, तो एक दो तीन, ठीक है, चार पांच छह सात आठ और नौ। आपसे पूछ लिया कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कहाँ है भाई, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कहां पर होगा, Unpaired electron D Z square में होगा अगर जेड इन है तो, अगर जेड आउट है तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कहाँ होगा, D X square minus Y square में। या फिर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी छोड़ो, आपसे एनर्जी ऑर्डर भी पूछा जा सकता है कि जेड इन में सबसे हाई एनर्जी का ऑर्बिटल कौन सा है बच्चे, D Z square high energy का ऑर्बिटल है, ये बात ध्यान रखोगे, बोलो हाँ या ना। तो इस तरीके से आपको जेड आउट जेड इन बताने होते हैं। जेड आउट होता है एक और एक होता है जेड इन। अब देखो यहां पर कौन सा कॉम्प्लेक्स जेड आउट गया, कौन सा गया जेड इन, ये एक्सपेरिमेंटल ही चीजें हैं, मगर हमने जो थियोरिटिकल पढ़ी है वहां से कैसे समझा जाए how to determine Z out Z in, वो अभी तक जैम पॉइंट ऑफ व्यू से कभी भी कहीं पर भी नहीं आया, मगर हाँ इन फ्यूचर आपसे कभी पूछा जा सकता है। अभी तक तो बस इतना आया है कि किसमें जेटीडी होगा किसमें जेटीडी नहीं होगा, तो एक ये हेडिंग डाल सकते हो आप, हाउ टू डिटरमाइन। सर हमें कैसे सपना आएगा कि किसमें जेड आउट है और किसमें जेड आउट नहीं है, how to determine Z out and Z in. देखो भाई पहली बात तो डिस्टोर्शन होंगे कब, डिस्टोर्शन दो केस में होते हैं बच्चे, या तो टी टू जी अनसिमेट्रिकल हो या बच्चा क्या हो ईजी अनसिमेट्रिकल हो, टी टू जी अनसिमेट्रिकल हो या फिर क्या हो ईजी अनसिमेट्रिकल हो। जब जब ईजी अनसिमेट्रिकल होगा ना तो यहां पर जेड आउट बहुत पॉसिबल होते हैं, बहुत पॉसिबल होते हैं भाई, एग्जाम्पल बहुत के मिल जाएंगे, मगर मेजरली आप जो कहोगे यहां पर आपसे पूछा जा रहा है जेड आउट डोमिनेट करता है, जेड आउट क्या करता है, फेवर्ड करता है, ठीक है, जेड आउट फेवर करता है, ये ध्यान रखना। जब ई जी वन और ई जी थ्री होगा, ई जी वन और ई जी थ्री होगा तो जेड आउट फेवर करेगा। ये एक्सपेरिमेंटल ही है बच्चे, यहां पर इसके क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत कम है, मगर इधर ये एक बार समझा देता हूं मैं आपको, क्योंकि मुझे यही समझाना था। यहां से हम थोड़ा सा निकाल सकते हैं बात। मान लो आपके पास आ, ये एक सिस्टम है, है ना, ये ऑक्टाहेड्रल सिस्टम था, टी टू जी वन था। अब इसको जेड आउट करते हैं, एक बार जेड इन करते हैं। जेड आउट की स्प्लिटिंग क्या होती है, यहां पर मैं जेड आउट की स्प्लिटिंग, ये रही जेड आउट, ये हो गया जेड इन, जेड आउट की स्प्लिटिंग ये है, मतलब कि यहां पर ये इस तरीके से टूटा, ठीक है, ये हो गया D X Z D Y Z, और ये क्या हो गया बच्चे डी एक्स वाई, ये हो गया आपके पास D X square minus Y square, और ये क्या हो गया डी जेड स्क्वायर। इधर ही मान लो मैं जेड इन की लेता हूं कि ये जेड इन होगा, D X Z, sorry D X Y होगा, जेड इन में एक्स वाई वाले नीचे रहेंगे और एक्स जेड वाले ऊपर रहेंगे, X Z and Y Z मतलब जेड वाले ऊपर रहेंगे, और इधर डी जेड स्क्वायर और इधर क्या D X square minus Y square. बस मुझे ये आपको यही समझाना था। यहां पर ये हो गया क्या बच्चे, ये है जेड आउट की स्प्लिटिंग, ये हो गया जेड इन की। आप मुझे बताओ टी टू जी वन अगर है, टी टू जी वन है, एक अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फीलिंग है, ये इधर एक लाइन खींच दो, ठीक है, एक अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक फीलिंग है टी टू जी वन। अब टी टू जी वन किस में आना चाहेगा, टी टू जी वन किस में आना चाहेगा सर? टी टू जी वन को यहां पर ले आए भैया, क्या फायदा हुआ टी टू जी वन को यहां पर लाने का? पहले यह ऐसे था, अब ये यहाँ, यहाँ पर भी ये अनसिमेट्रिकल फील्ड था, यहाँ पर भी तो अनसिमेट्रिकल है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक डिजेनरेसी रिमूव ही कहाँ हुई, फिर डिस्टोर्शन का फायदा ही क्या हुआ? तो टी टू जी वन कभी भी जेड आउट नहीं शो करना चाहेगा, मगर हाँ अगर इसको इधर बिठाते हो तो बच्चे ये इलेक्ट्रॉनिक डिजेनरेसी यहां पर बच्चा रिमूव कर रहा है, तो इधर ये जेड इन में फेवर होगा ना कि जेड आउट में। बोलो हाँ या ना भाई। अगर टी टू जी वन उधर अनस्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में था, अनसिमेट्रिकल था, तो आप डिस्टोर्शन करवाने गए, डिस्टोर्शन करवाने की आपकी इच्छा हुई, डिस्टोर्शन करवाने के बाद आपको फायदा ये हो रहा था कि अनसिमेट्रिकल की जगह सिमेट्रिकल फीलिंग आ रही थी, तो अगर आप जेड आउट करवाते हो तो वो तो अब भी अनसिमेट्रिकल है, अभी भी उसके पास एक ऑप्शन और है घूमने फिरने का, तो ये तो हम करवाएंगे नहीं, हम ये करवाएंगे। मान लो टी टू जी टू होता तो क्या करवाना चाहिए था सर? दो इलेक्ट्रॉन होते, दो इलेक्ट्रॉन को यहां पर बिठाते तो ये ज्यादा सिमेट्रिकल होता, दो इलेक्ट्रॉन को अगर यहां पर बिठाओगे ऐसे तो अब एक दो, अब ये अनसिमेट्रिकल फिर से आ गया, तो इधर करवाने का कोई फायदा नहीं होगा। तो दो इलेक्ट्रॉन होते तो क्या करवाते आप? जेड आउट करवाते। इस तरीके का कॉन्सेप्ट समझा जाता है। तो हम एक आ, तरीका ढूंढेंगे क्वेश्चन को आ, करने का। तो यहां पर आप एक हेडिंग डालो कि भाई जेड आउट और जेड इन में अगर आपसे कुछ पूछा जा रहा है, अगर आपसे कुछ पूछा जा रहा है, मान लो यहां पर मैंने ले लिया क्या जेड आउट और इधर मैंने ले लिया क्या जेड इन, तो इधर जेड इन में तो कौन कौन से होंगे बच्चे, इधर होगा टी टू जी वन आपका and T two G four आपका होगा। यहां पर कौन होगा, यहां पर आपका टी टू जी टू होगा, टी टू जी फाइव होगा एंड ई जी वन होगा एंड ई जी थ्री होगा। ये इस तरीके से अगर हम जर्नलाइज कर सकते हैं तो ये एक जर्नलाइज करने का तरीका है। अब आप चाहे टी टू जी फोर को करके देख लो, टी टू जी फोर अगर आप करके देख रहे हो तो क्या करोगे, चार इलेक्ट्रॉन यहां पर है, मान लो एक दो तीन चार, टी टू जी चार, टी टू जी फोर दिख गया आपको, एक दो तीन चार।
अब जेड इन में करोगे तो ही फायदा है, एक दो तीन और चार यहाँ पे। अब कहेंगे सर ऊपर क्यों नहीं बोले, भाई टी टू जी के इलेक्ट्रॉन टी टू जी में ही तो जाएंगे, ऊपर थोड़ी ना जाएंगे। तो एक दो तीन चार, ये अब क्या है, सिमेट्रिकल अप्रोच हो गई है। तो इधर डिस्टोर्शन होने के बाद एटलीस्ट सिमेट्रिकल बन जाए, इतना तो हम करेंगे। तो आपके ये एक तरीका रहेगा, इसको एक बार नोट डाउन करें। चलिए, तो ये मैंने आपको कुछ बताया है कि भाई किस तरीके से अगर मान लो क्वेश्चन आता है कि जेड आउट जेड इन, है ना, वैसे ये एक्सपेरिमेंटल है, बट लेट सपोज आपको पता होना चाहिए, कभी मान लो क्वेश्चन दिख जाए आप फंसो ना, तो इसलिए ये आपको बता दिया गया है कि जेड आउट को कैसे देखना है, जेड इन को कैसे देखना है। ये तरीके से आप जेड आउट जेड इन के क्वेश्चन को हैंडल कर लोगे। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि आ, कौन सा ऑर्बिटल हाई एनर्जी में है जेड आउट में, कौन सा ऑर्बिटल हाई एनर्जी में जेड इन में, ये ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं। या फिर आपको जेटीडी किस में है किस में नहीं है, ये क्वेश्चन तो बन ही सकते हैं। एंड then आगे चलते हैं, एक ये क्वेश्चन आपको बन सकता है भाई, है ना, नहीं पूछे गए हैं अभी तक ऐसे क्वेश्चन जैम में, हाँ बिल्कुल मानता हूं, मगर स्टिल बन सकते हैं। तो एक बार हम देख लेंगे कि भाई ताकतवर जेटीडी और कमजोर जेटीडी, है ना, स्ट्रॉन्ग जेटीडी और वीक जेटीडी किसमें होगा, ये अगर आपसे पूछ लिया जाए किसमें स्ट्रॉन्ग होगा किसमें वीक होगा, तो आप कैसे बताओगे। तो ध्यान रखना बच्चे, when EG is unsymmetrical, जब आपका EG अनसिमेट्रिकल होगा तो वो ज्यादा ताकतवर जेटीडी शोन करेगा। When EG अनसिमेट्रिकल होगा then strong JTD will observe, then strong JTD will observe. तब क्या होगा, ताकतवर जेटीडी ऑब्जर्व होगा। क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि आपने देखा है कि जब मेटल और लिगेंड की इंटरेक्ट होते हैं तो एक्सियली ऑर्बिटल से ही पहले मुलाकात होती है, इसलिए जब वो अनसिमेट्रिकल होंगे तब आपका स्ट्रॉन्ग जेटीडी यहां पर देखने को मिलेगा। अब अगर हम बात करें, अगर हम बात करते हैं यहां पर कि भाई ईजी तो अनसिमेट्रिकल, जैसे कि हमने मान लो एक टेबल बनाने की कोशिश करी यहाँ पर, ये टी टू जी अनसिमेट्रिकल हम ले रहे हैं, टी टू जी अनसिमेट्रिकल हम ले रहे हैं, और यहाँ पर हम ले रहे हैं ईजी अनसिमेट्रिकल। तो किसमें जेटीडी ज्यादा होगा, टी टू जी या ईजी में? ईजी अनसिमेट्रिकल में जेटीडी ज्यादा होगा। ईजी अनसिमेट्रिकल में भी सर हमारे पास ईजी वन और ईजी थ्री दोनों है, तो उसमें जेटीडी किसमें ज्यादा होगा, ये आपका ईजी वन भी है और ये आपका ईजी थ्री भी है, तो इसमें जेटीडी किसमें ज्यादा होगा, ईजी थ्री में जेटीडी ज्यादा होगा। अब ईजी थ्री में भी कॉपर प्लस टू भी है, एजी प्लस टू भी है और एयू प्लस टू भी है, इनमें किसमें ज्यादा जेटीडी होगा? तो ध्यान रखना अगर ये कंपैरिजन मैक्सिमम जा सकता है तो यहां तक जा सकता है। ऐसा अगर कभी वो जाता है, ऐसा अगर कभी वो जाता है तो आपको क्या करना है, ये ऑर्डर लगा के आना है इस तरीके से, ठीक है। इस बॉक्स को एक बार बना लो। एयू प्लस टू का क्यों बताया भाई ज्यादा जेटीडी, क्योंकि सर वहां का जेड इफेक्टिव ज्यादा है ना, three D four D, three D अगर हम बात करें यहाँ पर थ्री डी, फोर डी और फाइव डी में किसका जेटीडी ज्यादा, जेड इफेक्टिव ज्यादा होगा? नीचे बढ़ने से जेड इफेक्टिव ज्यादा हो रहा है। अब भाई जेड इफेक्टिव अगर ज्यादा हो रहा है तो मेटल और लिगेंड की इंटरेक्शन ज्यादा हो रही है और अल्टीमेटली जेटीडी भी आपका बढ़ रहा है। अगर आपको कोई कह रहा है कि भाई कॉपर प्लस टू है और टीआई प्लस थ्री है, है ना, अगर आपसे कोई ये छोटा सा सवाल पूछ रहा है कि कॉपर प्लस टू का कॉम्प्लेक्स है या फिर टीआई प्लस थ्री का कॉम्प्लेक्स है, दोनों ही जेटीडी शो करेंगे। क्यों? क्योंकि ये क्या है आपका, ये है सर डी नाइन और बच्चे ये क्या है आपका डी वन है। ये जब इलेक्ट्रॉनिक फिलिंग करोगे आप इस तरीके से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और यहां पर आप करोगे इस तरीके से एक, तो किसमें ज्यादा जेटीडी होगा? ईजी अनसिमेट्रिकल। ये ईजी थ्री है तो आपको ईजी अनसिमेट्रिकल में ज्यादा जेटीडी होगा, इसके अंदर मोर जेटीडी होगा, यहां पर आप लिख सकते हो अगर कभी ऐसा क्वेश्चन बनता है तो। ठीक है, क्लियर है, ये पॉइंट आपको समझ में आया। तो ये जेटीडी वाले पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, स्ट्रॉन्ग जेटीडी और बच्चा वीक जेटीडी, बोलो हाँ या ना, कर लेंगे। चलिए आइए आगे चलते हैं, मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट आपको बताता हूं, है ना। जैसे कि यहां पर हमारा जेटीडी का point, strong JTD weak JTD हमने देख लिया, जेड आउट जेड इन देख लिया। एक बच्चे ये भी और देख लो, डायनामिक एंड स्टेटिक जेटीडी। जैसे कई लोग जैस-, अ, कई कॉम्प्लेक्स हैं, अगर उनको आप थियोरेटिकल पढ़ रहे हो, यहाँ पर बोर्ड में पढ़ रहे हो, तो आप कहोगे कि हाँ भाई ये डिस्टोर्शन दिखाएगा, मगर उसको जैसे ही लैब मर एक्सपेरिमेंटल या फिर हम, अ, स्पेक्ट्रा डाटा से देखने गए तो पता लगा अरे ये तो जेटीडी दिखाई नहीं रहा है, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ही जेटीडी दिखा रहा है। तो ऐसे लोग जो नॉर्मली अपना, अ, जेटीडी शो करना बंद कर रहे होते हैं और एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ही जेटीडी दिखा रहे होते हैं, या ऐसे लोग जिनको जेटीडी दिखाना चाहिए था मगर स्टिल वो जेटीडी नहीं दिखा रहे हैं, थियोरेटिकल जिनको दिखाना चाहिए था मगर वो स्टिल जेटीडी नहीं दिखा रहे हैं, उन लोगों को डायनेमिक में रखा जाता है। हालांकि ये बात सच है कि एग्जाम्पल्स तो इसके, आ, आपको ध्यान ही रखने होते हैं, है ना। नेट गेट में ये पूछा जा सकता है, अभी तक जैम में हमें इससे कोई क्वेश्चन नहीं है, मगर स्टिल एक बार फिर देख लेते हैं भाई, है ना। अब ऐसा मत सोचना कि सर हम नहीं देखेंगे, देख लो, कोई बात नहीं है, कभी ना कभी तो आप देखोगे ही, तो एक बार देख लो। डायनेमिक जेटीडी ऐसा जेटीडी है कि जेटीडी तो प्रेजेंट है, जेटीडी तो प्रेजेंट है थियोरेटिकली, मगर ऑब्जर्व्ड नहीं हो रहा हमें इंस्ट्रूमेंट के द्वारा, स्पेक्ट्रो के द्वारा हमें ऑब्जर्व नहीं हो रहा। जब आप आगे जाओगे तो ईपीआर से भी आप जेटीडी को स्टडी कर सकते हो, है ना, वहां पर जेड आउट जेड इन वहां पर भी हेल्प करेगा। तो बहुत सारी स्पेक्ट्रोस्कोपी होंगी जिससे आप जेटीडी को पढ़ सकते हो। तो अभी आप इतना आगे नहीं जा रहे हो, अभी सिर्फ ये बात कर रहे हो कि डायनेमिक जेटीडी का मतलब क्या है, मतलब कि सर जेटीडी तो प्रेजेंट है, जेटीडी तो प्रेजेंट है मगर वो ऑब्जर्व्ड नहीं हो रहा experimentally, but not observed experimentally, experimentally वो ऑब्जर्व्ड नहीं हो रहा।
ठीक है जी। अब सर ये कैसे, कैसे हमें कैसे पता लगेगा भाई, ये तो आपको ध्यान ही रखना पड़ेगा, ये चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बताऊंगा अभी। स्टेटिक सिंपल है, मतलब कि भैया जेटीडी है और जेटीडी ऑब्जर्व भी होगा, जेटीडी है और जेटीडी ऑब्जर्व्ड भी होगा। जैसे कि यहाँ पर JTD is present and also observed experimentally, तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, जेटीडी सर है, बिल्कुल है, 100% है, JTD is present and observed experimentally. बच्चे हमें ये भी ध्यान रखना है कि हम ये क्रैश कोर्स में पढ़ रहे हैं तो हमें थोड़ी सी अगर ट्रिक्स भी हेल्प कर रही हैं चीजों को पढ़ने में। हाँ, मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता, मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता कि जो लोग क्रैश कोर्स भी देख रहे हैं वो भी कोई टॉपिक मिस करने की, मतलब हाँ जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, जिससे क्वेश्चन आए बहुत साल हो गए हैं, वो ऑब्वियसली हम क्रैश कोर्स में थोड़ा लिमिटेड ही रखेंगे। मगर ऐसे टॉपिक जिससे क्वेश्चन आ सकते हैं या जिससे क्वेश्चन आ रहे हैं, आ, पिछले कुछ सालों में भी आ रहे हैं, वैसे भी क्वेश्चन भी हम देख रहे हैं, या फिर जो मुझे लग रहा है जिससे बन सकते हैं तो वो टॉपिक्स हम देख रहे हैं। कोशिश है कि सब कुछ कवर हो जाए, कोशिश हमेशा यही थी कि सब कुछ कवर हो जाए, ठीक है। चलिए, तो अब डायनेमिक जेटीडी का एग्जाम्पल सर, अब डायनेमिक जेटीडी हो क्यों सकता है? देखो दो तरीके से डायनेमिक जेटीडी हो सकता है। या तो बच्चे डायनेमिक जेटीडी की एक वजह सुन लो, आराम से कान में सुन लो, लिख लेना किसी कोने में। डायनेमिक जेटीडी की दो वजह हो सकती है, या तो उसमें जेटीडी बहुत पुअर हुआ हो, है ना, बहुत कमजोर जेटीडी हुआ हो। जैसे कि एग्जांपल मैं लेता हूं, एग्जांपल मैं लेता हूं F E H two O six two positive, ये एक इसका एग्जांपल है। अब ये क्या है, टी टू जी, इसमें कितने आएंगे, एफ ई प्लस टू बनेगा, टी टू जी सिक्स बनेगा, T two G six, T two G four and E G two बनेगा, ठीक है। इस तरीके से एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है, टी टू जी फोर बन रहा है। तो ये टी टू जी अनसिमेट्रिकल हो रहा है, तो ये इसलिए डायनेमिक दिखा रहा है क्योंकि ये बहुत कमजोर है, इतना ज्यादा डिस्टोर्शन है ही नहीं कि ये एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व हो जाए, मगर हाँ थियोरेटिकली होना चाहिए था। या फिर बच्चे रीजन हो सकता है कि सर इनके बॉन्ड बहुत तेज तेज घूम रहे हो, है ना, बॉन्ड बहुत तेज तेज घूम रहे हो, मेरे इंस्ट्रूमेंट को पता ही ना लग रहा हो कि भैया यहां पर जेटीडी नाम की चीज पैदा हो सकती है। तो ऐसे भी इसके केस होते हैं, जैसे कि हम कुछ एग्जाम्पल से पढ़ने की कोशिश करेंगे, आइए समझते हैं। हालांकि ये ध्यान रखना पड़ेगा, फिर मैं आपको कह रहा हूं, मान लो कॉपर है, एच टू ओ है, सिक्स है, टू पॉजिटिव है। बच्चे यहां पर ये कॉपर क्या है, ये कॉपर आपके पास क्या है, सी यू टू प्लस, तो यहां पर ये डी नाइन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, तो वापिस से ये इस तरीके से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ, E G three, E G three क्या देता है, जेड आउट देता है, और Z out observe, Z out होना चाहिए था और ऑब्जर्व्ड भी हुआ, and observed experimentally, experimentally observed भी हुआ बच्चे, एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व्ड भी हुआ। तो हमने कहा हमने क्या कहा, हमने कहा कि सर ये केस किसका हुआ, ये केस तो बना सर स्टेटिक जेटीडी का। किसका केस बना बच्चे, स्टेटिक जेटीडी का। ये बच्चे कुछ एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा, कुछ एग्जाम्पल आपको ध्यान रखने ही पड़ेंगे। एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे मान लो यहां पर क्रोमियम एफ टू, अब ये हैलाइड, मेटल हैलाइड दे दिया, ये कैसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा क्रोमियम एफ सिक्स, और यहां पर कितना लोगे, फोर नेगेटिव लोगे, कितना बनेगा ये, ये अल्टीमेटली क्रोमियम प्लस टू बनेगा और डी फोर बनेगा। वीक फील्ड है या स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है बच्चा, एक दो तीन और एक दो, एक दो तीन, और यहां पर ये क्या है, चार, चार इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएंगे, तो ये जेड आउट होना चाहिए था और ऑब्जर्व्ड भी हुआ, ऑब्जर्व्ड भी हुआ एक्सपेरिमेंटली, तो ये भी क्या है, एग्जाम्पल है किसका, स्टेटिक जेटीडी का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है, स्टेटिक जेटीडी का एग्जाम्पल है, ठीक है। देखो ये चीजें पता है कब, अ, ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, जब आपके सिलेबस में स्पेक्ट्रोस्कोपी डिटेल में बहुत हायर टेक्निक्स भी इन्वॉल्व हो, तब जाके रिलेशन इनके अच्छे बन सकते हैं। बट स्टिल एक बार देख लो सारी चीजें। मान लो ये कॉम्प्लेक्स बन रहा है, एक ये कॉम्प्लेक्स है T I H two O six three positive. अब यहां पर ये क्या है, यहां पर अगर आप देख पा रहे हो इधर है आपके पास टी आई थ्री पॉजिटिव है, ये क्या हुआ, डी वन हुआ, ठीक है, एक दो तीन एक दो, क्या आना चाहिए था, जेड इन आना चाहिए था, जेड इन आना चाहिए था, मगर एक्सपेरिमेंटली बच्चे ऑल बॉन्ड लेंथ इक्वल हुई, but experimentally all bond length equal, तो ये केस किसका बनेगा बच्चा, ये केस बनता है डायनेमिक जेटीडी का। बस आपको अगर ये भी मान लो ये ध्यान रह जाए, और बच्चा ये ध्यान ही रखना पड़ेगा, इसको अटेम्प्ट ही तब करना जब एग्जाम्पल ध्यान हो, तो ये अगर आपको ध्यान रह जाए कि हाँ ये डायनेमिक शो कर रहा है, तो ये आपका बॉन्ड लेंथ इक्वल शो करेगा, ऑल बॉन्ड लेंथ इक्वल आई, एक्सपेरिमेंटली सारी बॉन्ड इक्वल, बॉन्ड लेंथ क्या आई, इक्वल आई, जबकि आना क्या चाहिए था, जेड इन, दो छोटी और चार बड़ी, मगर ऐसा नहीं आया, सारी की सारी बॉन्ड लेंथ इक्वल आई। तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपके सामने ऐसे आ जाए कि भाई आपको कह दे copper S two six two positive में कितने टाइप की बॉन्ड लेंथ है, तो आप हिसाब लगाओगे हाँ भाई यहाँ पर जेटीडी है और जेड आउट है, और आप यहाँ पर एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व भी हुए, आपको याद होना चाहिए कि स्टेटिक जेटीडी का एग्जांपल है, तभी आप अटेम्प्ट कर पाओगे कि हाँ सर ये दो बड़े बॉन्ड है और चार छोटे बॉन्ड है, जेड आउट का केस है। यहीं पे ही मान लो अगर मैं आपको इस तरीके से करता हूं, अगर मैं आपको इस तरीके से एक और एग्जांपल लिखवाते हैं, कोबाल्ट है, एन ओ टू का क्या है, सिक्स है, और यहां पर क्या है, फोर नेगेटिव है। तो अब बच्चे ये भी क्या बना, कॉपर प्लस टू बना। अब हर बार इसका मतलब ये नहीं है कि टी टू जी वाले ही डायनेमिक शो करेंगे, नहीं जी नहीं, ये देखो आप डी नाइन है, डी नाइन का केस है, और डी नाइन का केस अब आप देखिए एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन एक दो, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ। ईजी थ्री है, जेड आउट होना चाहिए था, जेड आउट होना चाहिए था, मगर experimentally all bond length equal आती है बच्चे, सारी बॉन्ड लेंथ एक्सपेरिमेंटली इक्वल आती है, but all bond length equal, ठीक है। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, ये एग्जाम्पल हुआ किसका, डायनेमिक जेटीडी का। किसका एग्जाम्पल हुआ बच्चे, डायनेमिक जेटीडी का। अब यहां पर इस वाले केस में ये जो डायनेमिक जेटीडी है, इसमें आप ये तो नहीं कह सकते कि जेटीडी कमजोर हुआ होगा इसलिए इंस्ट्रूमेंट ऑब्जर्व नहीं कर पाया, नहीं है ना। डायनेमिक जेटीडी के बच्चे अगर आगे जाके आप पढ़ोगे तो दो रीजन आपको समझ में आएंगे। एक तो बहुत कमजोर जेटीडी उसका रीजन बन सकता है, जैसे कि इसमें, इसमें कमजोर जेटीडी हुआ होगा इसलिए ये डायनेमिक जेटीडी में हमें ऑब्जर्व नहीं हुआ। मगर यहां तो ईजी है, ईजी थ्री अनसिमेट्रिकल है बच्चे, ये तो स्ट्रॉन्ग जेटीडी होना चाहिए था, फिर भी ये डायनेमिक क्यों हो रहा है? इसका रीजन ये हो सकता है कि इसके बॉन्ड लेंथ बहुत तेज तेज घूम रहे होंगे, मेरे इंस्ट्रूमेंट को समय ही नहीं मिला होगा इसका ऑब्जर्व करने की, हाँ कि यहां पर दो टाइप के बॉन्ड लेंथ है, इनके बॉन्ड इतनी तेज थे, जैसे कि पढ़ा नहीं था आपने पीएफ फाइव मॉलिक्यूल में बैरी स्यूडो रोटेशन, सेम वही कॉन्सेप्ट है कि बॉन्ड लेंथ बहुत तेज तेज घूम रहे थे, इसलिए हमारे इंस्ट्रूमेंट को इस वाले केस में, इसलिए हमारे इंस्ट्रूमेंट को समय नहीं मिला कि इसमें अलग अलग टाइप की बॉन्ड लेंथ है, उन्हें एक ही टाइप की बॉन्ड लेंथ ऑब्जर्व हुई। तो सर हमें क्या ध्यान रखना है, हमें इतना ध्यान रखना है कि दो टाइप के केस होते हैं, डायनेमिक और स्टेटिक जेटीडी। ये एग्जांपल्स कुछ आपको लिखवाए हैं, इन एग्जांपल्स को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ऐसे ऐसे वाले केसेस में जहां पर बॉन्ड लेंथ तेज तेज घूम रही है इसलिए ऑब्जर्व नहीं हो पा रही है, बॉन्ड बहुत तेज तेज घूम रहे हैं इसलिए ऑब्जर्व नहीं हो पा रही है, तो ऐसे लोगों को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? ऐसे लोगों को हम टेम्परेचर डाउन करके इस डायनेमिक को स्टेटिक में बदल सकते हैं, ठीक है। ऐसे लोगों में जिसमें स्ट्रॉन्ग जेटीडी था बट स्टिल ऑब्जर्व नहीं हो रहा, ऐसे लोगों को कैसे ऑब्जर्व करवाया जा सकता है बच्चे? इनका टेम्परेचर डाउन करके हम करवा सकते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल से जो आपको ध्यान रखने हैं डायनेमिक एंड जेटीडी के, इसको अपने पास रखिए, ठीक है। अब बच्चे हम एक चीज पढ़ते हैं, अब जैसे कि मान लो यही केस, इसको यूं कह दे कि ये लो टेम्परेचर पर, इस वाले केस को कह दे कि लो टेम्परेचर पर कैसी बॉन्ड लेंथ आएगी, तो अब आपको मान के चलना है कि हाँ भाई लो टेम्परेचर यानी कि इनकी बॉन्ड रोटेशन बच्चा रुक गई है। अब ये कौन सा जेटीडी शो करेगा, जेड आउट करेगा, और जेड आउट ही ये करता है लो टेम्परेचर पर, ठीक है। फ्रोजन आउट टेम्परेचर मतलब कि मॉलिक्यूल फ्रीज हो गया, जो करना चाहिए था वो करेगा, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट आपको अब क्या पढ़ना है, नेक्स्ट आपको पढ़ना है भाई अब एक और केस यहां पर मैं आपको बताता हूं कि जेटीडी की एक एप्लीकेशन और हो सकती है। लास्ट पॉइंट है आज के lecture का, लास्ट पॉइंट आप देख लो बस, आ, बिल्कुल आराम से ये लास्ट पॉइंट समझ लो बच्चे, क्या है देखते हैं। देखो भाई स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग यहां से हम समझेंगे, क्या समझेंगे भाई, स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग हम यहां से समझेंगे बच्चा।
ठीक है, स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग यहां से हम समझेंगे। तो ये स्क्वायर प्लेनर अगर जब आपको पढ़ना है स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग, सबसे पहले बच्चे एक चीज समझो कि स्क्वायर प्लेनर ना एक एक्सट्रीम केस है ना, वो हो गया भाई डायनेमिक स्टेटिक उतना ही हमें देखना है, बस हमें पता होना चाहिए। और आपके लेवल से तो बहुत आगे आपने देख लिया है, तो भाई प्लीज घबराओ मत, है ना, घबराना नहीं है कि भाई अरे सर हमने क्यों देख लिया, अच्छी बात है आपने देख लिया। इन शॉर्ट मान लो यार कभी ये क्वेश्चन आ जाए, मैं ये भी कह रहा हूं कि नहीं आया हुआ, चारों एग्जाम्पल तो छोड़ो, अभी तक यही क्वेश्चन नहीं आए स्ट्रॉन्ग एंड वीक जेटीडी के। हमेशा क्वेश्चन ये है कि जेटीडी होगा या नहीं होगा, इतना क्वेश्चन, तो उसमें टी टू जी सिमेट्रिकल और या टी टू जी अनसिमेट्रिकल, इतना देख के बता देना, और वो मैंने आपको बहुत शानदार तरीके से समझा दिया है, ठीक है। डायनेमिक और स्टेटिक के वो एग्जाम्पल अपने पास रखो, भगवान ने अगर आपकी किस्मत सही रखी और अगर वो आपको एग्जाम्पल याद रहे तो वो आप अटेम्प्ट कर लोगे, अदरवाइज रिलैक्स होके आगे बढ़ो, आगे चीजें समझो। इसके आगे भी अभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें बची हैं, जैसे स्क्वायर प्लेनर स्प्लिटिंग से आपको क्वेश्चन बन सकता है, या फिर अभी हम अगले lecture में पढ़ेंगे माइक्रोस्टेट्स। ये माइक्रोस्टेट्स पढ़ना अभी जो जैम के फेब 2022 में क्वेश्चन हुआ है, क्वेश्चन पेपर हुआ है भैया, सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, सीधा माइक्रोस्टेट्स का था, तो वो भी आपको समझना है, हताश वताश बिल्कुल नहीं होना है, है ना। और आई we know कि ये क्रैश कोर्स है, है ना, आपको भी ये समझना है, तो चीजों को देखते हैं, स्क्वायर प्लेनर स्प्लिटिंग को भी हम समझेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं स्क्वायर प्लेनर क्या होता है। एक्सट्रीम केस होता है जेड आउट का। यहां पर एक लाइन लिख रहा हूं कि स्क्वायर प्लेनर यहां पर क्या बनता है, एक्सट्रीम केस बनता है जेड आउट का। Square planar is extreme case of Z out. Z out का क्या बनता है, वो एक्सट्रीम केस बच्चे बनता है। जैसे कि मान लो ये आपका क्या है, मेटल है, ये लिगेंड है, यहाँ पर लिगेंड है, यहाँ पर ये लिगेंड है, ये है लिगेंड इधर, और ये क्या है, ऑक्टाहेड्रल। ये आपका ऑक्टाहेड्रल आपको दिख रहा है। अगर यहाँ पर बच्चे जेड आउट होगा तो जेड आउट में क्या होगा, ये लिगेंड यहाँ से ये बड़े बड़े हो जाएंगे, ठीक है, ये बड़े बड़े हो जाएंगे, और इधर ये क्या रहेंगे, इस तरीके से पास। जेड आउट मतलब जेड एक्सिस वाले दूर दूर। इतना भी अगर आप पता कर रहे हो, ये चीजें भी आपको पता होनी चाहिए कि जेड आउट क्या है, जेड आउट की स्प्लिटिंग क्या है, यही भूल जाते हैं लोग। तो ये आपका क्या हो गया, ऑक्टाहेड्रल हो गया बच्चा, ये आपका क्या हो गया, जेड आउट। अगर मान लो जेड आउट का एक्सट्रीम केस आपको देखना है तो जेड वाले भाग जाएंगे, जेड वाले भाग जाएंगे मतलब कि क्या होगा सर, ये वाले बच्चे निकल के चले गए, ये बाहर चले गए, तो यहां से अब आपका क्या बनने वाला है, यहां से बच्चा मेटल, ये लिगेंड, ये लिगेंड और ये लिगेंड इस तरीके से आपका बनने वाला है। ये क्या है, स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं जेड आउट का एक्सट्रीम केस स्क्वायर प्लेनर साबित हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है सर। तो इसकी स्प्लिटिंग भी हम वहीं से निकालेंगे। आइए देखते हैं इसकी स्प्लिटिंग कैसी हो सकती है। आराम से समझना, जल्दबाजी कुछ नहीं करनी। ये आपका क्या था, टी टू जी था, है ना, या फिर इसको सीधा लिखो D X Y, D X Y, D Z X, D Y Z, ठीक है, D X square minus Y square and D Z square. Clear है बच्चे? यहां पर ये किसकी स्प्लिटिंग बना दी, ये सर आपने बनाई है, it must be of octahedral. अब जेड आउट में क्या हुआ था, जेड आउट, जेड आउट मतलब जेड वाले दूर, एक्स वाई वाले पास, एक्स वाई वाले पास, यानी ऊपर किसको भेजना है, ऊपर भेजना है X square minus Y square को भेजना है, और नीचे किसको भेजना है, डी जेड स्क्वायर को भेजना है। और इसी तरीके से एक्स वाई वाले को कहाँ भेजना है बच्चे, ऊपर भेजना है, और D Z X and D Y Z को कहाँ भेजना है, नीचे भेजना है। ये किसकी स्प्लिटिंग बनाई है सर, ये तो आपने जेड आउट जैसा लग रहा है। हाँ जी, जेड आउट की स्प्लिटिंग, यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ये चीजें ध्यान रखो। जेड आउट कैसे बना, जेड वाले दूर है तो वो स्टेबल हो गए, उनमें रिपल्शन कम हो गया इसलिए नीचे आ गए, एक्स वाई वाले पास है तो वो और ऊपर चले गए। अब बच्चे जेड इन में आप समझो, ओ सॉरी जेड इन कहां से आ गया, स्क्वायर प्लेनर। स्क्वायर प्लेनर में क्या हुआ, जेड वाले तो भैया निकल कर ही बाहर चले गए, यानी कि वो रिपल्शन खत्म ही हो गया, यानी कि वो और स्टेबल हो गए, तो ये बच्चे और नीचे आ जाते हैं। और सर एक्स वाई वाले अब क्या हो रहे हैं, एक्स वाई वाले जो हैं जेड, यहां पर देखो स्क्वायर प्लेनर में, स्क्वायर प्लेनर में कहीं जेड वाला है ही नहीं, वो निकल के चला गया, एक्स वाई वाला पास है, तो एक्स वाई वाले को ज्यादा रिपल्शन मिलेगा और ये ऊपर चले जाते हैं, ये महाशय और ऊपर चले जाते हैं। तो आप क्या कहोगे, D X square minus Y square, D X Y and sir D Z square, वाह जी वाह, और ये भी स्टेबल हो जाते हैं D Z X and D Y Z. तो बच्चे अगर आपसे कोई पूछ रहा है कि स्क्वायर प्लेनर में सबसे हाई एनर्जी का ऑर्बिटल कौन है, वो वाला है, इसे कहा जाता है सर स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग। बहुत बढ़िया, ये थ्री डी सीरीज में ये आप लगा सकते हो, हालांकि आगे भी आपको फर्क नहीं पड़ेगा। एक बार मैं और दिखा देता हूं आपको, बुक्स में मिलेगा, कई लोग इसलिए कंफ्यूज ना होए कि फोर डी और फाइव डी में भी क्या कहते हैं, फोर डी और फाइव डी में जेड इफेक्टिव ज्यादा होता है, ठीक है, फोर डी और फाइव डी में जेड इफेक्टिव ज्यादा होते हैं, तो उसमें एक्स वाई वाले ज्यादा पास होते हैं, तो जेड वाले नीचे ज्यादा आ जाते हैं और ये कम नीचे। ये आपका इस तरीके की भी स्प्लिटिंग आपको मिलेगी, D Z square, D X Z and D Y Z, ठीक है। और यहां पर ये दोनों हो गए हैं, ये दोनों वैसे के वैसे डी एक्स स्क्वायर और ये इधर D X square minus डी एक्स वाई हो गया ये बच्चे, और ये आपका आ, सबसे ऊपर कौन सा जाएगा, सबसे ऊपर जाएगा आपका वो वाला बढ़ता हुआ D x square minus y square चला गया, और ये यहाँ पर क्या हो गया डी एक्स वाई। ये कब लेना है बच्चे, ये भी स्क्वायर प्लेनर का ही है, ये भी स्क्वायर प्लेनर का ही है, मगर ये फोर डी और फाइव डी के लिए बता दिया जाता है। मगर मजे की बात है, आप फंसते कहीं पर भी नहीं हो, फंसते कहीं पर भी नहीं हो। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन जो बन सकते हैं ना, गेट में क्वेश्चन बना हुआ था इसका कि इलेक्ट्रॉन की सबसे हाई एनर्जी का कौन सा होता है, तो वो D x square minus y square ही होता है। यहाँ पर भी D x square minus y square ही होता है, ठीक है। तो मान लो आपको अगर कोई पूछ रहा है इस तरीके का कोई कॉम्प्लेक्स देके आपसे पूछ रहा है, ये आपका स्प्लिटिंग है स्क्वायर प्लेनर की, ये फोर डी और फाइव डी सीरीज में आप स्प्लिटिंग रखेंगे, ठीक है। तो ये था आपका स्क्वायर प्लेनर तक का काम, स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग आपको यहां तक देखनी थी, ठीक है जी। चलिए बच्चे, तो ये स्क्वायर प्लेनर स्प्लिटिंग खत्म होती है और यहाँ पर हमारा ये lecture भी खत्म होता है, है ना। इसमें हमने काफी सारी चीजें पढ़ी हैं और उम्मीद करता हूँ आपने शुरू से लेकर एंड तक बहुत अच्छे से अच्छे तरीके से नोट्स बनाए होंगे, बहुत सारी चीजें समझी होंगी, बहुत सारी चीजें आपने लिखी होंगी, है ना। I know आप अच्छे से करते हो, अच्छे से समझते हो आप आ, मैं देखता हूँ आपके कमेंट्स की आ, सर अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है। तो अब आपको और जोश से है ना, अब क्योंकि चीजें जब आपको समझ में आ रही हो ना बेटा, तो उसका आपको एक आ, आपकी है ना ये ड्यूटी बनती है कि इसका आउटपुट तो जरूर निकालना है, इसका आउटपुट तो हम जरूर निकाल रहे हैं क्योंकि हमने टाइम दिया है, आपने टाइम दिया है, आपको समझ में आया, तो अब आपकी ये भी ड्यूटी है कि इन द एंड जब आपके पास मौका आएगा तो एक शानदार आउटपुट आप निकालोगे। और मुझे ये आपसे चाहिए कि सर विश्वास रखो, एक शानदार आउटपुट हम निकाल के लाएंगे। मतलब ऐसा एज ए टीचर बहुत अच्छा लगता है सुन के कि हाँ, कि आप आ, इतने कॉन्फिडेंट हो कि हाँ आउटपुट तक की आप सोच रहे हो कि इसका आउटपुट तो हम अच्छे से निकाल ही लेंगे, ठीक है। और प्लीज कॉन्फिडेंस रखना ही रखना भाई, आ, सच मानो एज अ बड़ा भाई मान लो, एज अ मेंटर मान लो, विश्वास करो कि कॉन्फिडेंस आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। कभी भी डर के, कभी भी डर के या फिर है ना एकदम हौसला तोड़ के एग्जाम में जाना ही मत। एक खुशी से, एक चेहरे पे स्माइल होनी चाहिए, डर नहीं होना चाहिए कि हाँ अब वो दिन आ गया परफॉर्म करने का। जब भी वो आएगा ना, अभी तो बहुत टाइम है, अभी अभी महीना बीतेगा, अभी वो दिन भी आएंगे और अभी वो हफ्ता भी आएगा जिसके अगले हफ्ते आपका एग्जाम होएगा, फिर वो दिन आ जाएगा जिसका एग्जाम होगा आपका। तो आपको ये धीरे धीरे एक्साइटमेंट आपकी बढ़नी चाहिए। टेंशन सबको होती है, मगर टेंशन के कारण अपना कॉन्फिडेंस नहीं गिराना है, और कंसिस्टेंट तो आपको रहना ही रहना है। अब जो लोग पूरी वीडियो यहां से यहां तक देखकर आए हैं, डेफिनेटली वो कंसिस्टेंट थे, है ना। और कंसिस्टेंस आपको इतनी हेल्प करेगी ना भाई, कंसिस्टेंसी इज द की भाई, ये आपकी एक चाबी है। डेली चलो, कम चलो चल गया, है ना, कम चला धीरे धीरे चला, वो एक बार को ठीक है, मगर डेली चलना, डेली पढ़ना इज मोर इंपॉर्टेंट। तो बच्चे ये चीजें के साथ हम अपना lecture समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको सब समझ में आया हो, सब अच्छा लगा हो। Thank you so much. पढ़ते रहो मगर अपना ध्यान भी रखो, स्वस्थ रहो, तबियत ठीक रखो और इस माइंड को भी स्वस्थ रखो, ठीक है। ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में और बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।